Right then, so hello everyone and welcome to this session जी। स्वागत है आप सभी का आज के इस सेशन में। आई होप मेरी वॉइस क्लियर आवाज साफ आ रही है सभी बच्चों को, राइट। चलो तो यार, uh, सबसे ज्यादा क्या बोलूं मैं, most awaited chapter that is geometry, ठीक है। तो Geometry के ऊपर आज की क्लास में हम लोग अपना डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। एंड, uh, अनअकैडमी अंडरस्कोर रमन, खैर ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, इसको आप देख सकते हैं, जिसमें कि यू कैपिटल है, आर कैपिटल है। सो अनअकैडमी अंडरस्कोर रमन, शुरू करें डिस्कशन, ठीक है। ये टेलीग्राम ग्रुप है, कोई भी डाउट है, कुछ भी पूछना है वहां करके आप मेरे से पूछ सकते हैं। कल मैंने एक शॉर्ट, अ, चैनल पे अपलोड किया था जिसमें आने वाले वन शॉट किस दिन होंगे, क्या टाइम होगा, वो सब मैंने मेंशन किया था। और प्लेलिस्ट का लिंक मैंने, अ, कमेंट सेक्शन में पिन करवा दिया था। प्लेलिस्ट का लिंक आप प्लेलिस्ट पे जा सकते हो और इससे पहले जितने भी वन शॉट मैंने कराए हैं चैप्टर्स के, वो आप एक बार देख सकते हो। चलो शुरू करें। हेलो हाय सभी बच्चों को यार, अ, हाँ जी, hello hi, good afternoon, good afternoon and प्रणाम वाले बच्चों को प्रणाम भी, ठीक है। चलो शुरू करते हैं, आते हैं मुद्दे पे। देखो मेरी बात को ध्यान से सुनना, ओके। सीधा पॉइंट पर आते हैं बिना ज्यादा टाइम वेस्ट किए, क्योंकि बहुत ज्यादा टाइम है भी नहीं और चैप्टर काफी लेंदी है, ठीक है। तो थोड़ा पॉइंट टू पॉइंट बातें करना स्टार्ट करते हैं। चलो शुक्रिया अभिषेक। देखो जब हम लोग ये चैप्टर कर रहे होंगे, मतलब कि इसके ऊपर जब हम बात करेंगे Geometry के ऊपर, तो क्या-क्या टॉपिक हमें कवर करने हैं पहले वो आप देख लेना, क्या-क्या चीजें हम लोग कवर करेंगे। एंड यार एक बात मेरी समझ के चलना, स्टार्टिंग की जैसे आज पहली क्लास है, ठीक है, आ, मतलब तीन सेशन मैंने रखे हैं, आज कल और परसों, तीन दिन आपके लगातार Geometry के marathon के सेशन चलेंगे, ठीक है। अब बात को सुनना, देखो पहला सेशन में हो सकता है कि कुछ बच्चों को थोड़ी सी दिक्कत आए, फर्स्ट सेशन में थोड़ी बहुत दिक्कत आए बच्चों को, दिक्कत एज इन की क्योंकि स्टार्टिंग है Geometry की, बट मेरा ये सजेशन है कि एक बार ना थोड़ा सा भले ही आपको हेक्टिक लगे, पर पहला सेशन ना पूरा ढंग से अटेंड करना, ठीक है। अगर आप पूरा लाइव नहीं देख सकते तो बाद में रिकॉर्डिंग देख लेना, लेकिन पूरा कंप्लीट खत्म करना अपना पहला सेशन। एक बार आपको पहला सेशन समझ में आ गया ना, यानी आज वाला, मतलब कहने का थोड़ा सा इंटरेस्ट आपका डेवलप हो गया, तो आप बाकी की चीजें बड़े आराम से डील कर जाओगे, ठीक है। इस पर्टिकुलर सीक्वेंस में मैं आपको कराऊंगा, राइट, मतलब मैं एकदम वो बच्चों वाली बातें नहीं करूंगा कि देखो ट्रायंगल की तीन साइडें होती हैं, उसके तीनों एंगल का सम 180 होता है, इतने बच्चों वाली बातें करने की जरूरत है? एक बार बताएंगे चैट के थ्रू सभी, ये सब बातें तो जरूरत नहीं है ना इतना बेसिक जाने की कि ट्रायंगल की तीन साइड होती हैं, एंगल का सम 180 होता है, ये बहुत ही ज्यादा बेसिक है और ये मुझे लगता है कि सबको पता होगा, राइट, ठीक है। तो उसमें क्या होगा यार, आपका टाइम खराब होगा, ठीक है। तो थोड़ा सा अच्छी अच्छी चीजें पढ़ेंगे और बाकी ये सब बेसिक बेसिक बातें तो होती रहेंगी बीच बीच में, ठीक है। देखो तो स्टार्ट हम लोग करेंगे सबसे पहले सेंटर से, ट्रायंगल के जितने भी आ, सेंटर है उसके ऊपर बात करते हैं, जैसे कि इन सेंटर पे बात करेंगे, फिर सरकम सेंटर हो गया, ऑर्थो सेंटर हो गया और सेंट्रॉइड हो गया, राइट। अब जब मैं आपको इन सेंटर पढ़ाऊँगा तो उसी में एंगल बाइसेक्टर आ जाएगा, तो एंगल बाइसेक्टर से रिलेटेड भी बातें करेंगे, राइट। मैं आपको ऑर्थो सेंटर पढ़ाऊँगा तो वहाँ पे ऑल्टीट्यूड आ जाएगा, सेंट्रॉइड में मीडियन आ जाएगा, तो वहाँ पर इनके बारे में भी इन डेप्थ अच्छे से बात कर लेंगे। उसके बाद हम लोग साइन रूल, कोसाइन रूल और कुछ स्पेशल थ्योरम्स होती हैं उसके ऊपर भी बात करेंगे। देन हम लोग ट्रायंगल शुरू करेंगे, फिर सर्कल, फिर क्वाड्रिलेटरल एंड देन लास्ट में पॉलीगन। ठीक है जी बात, ये पूरा स्ट्रक्चर चलेगा। ओके, तो ये एक पॉइंट है सेशन का। अब हम लोग शुरू करते हैं, पॉइंट पे आते हैं, मुद्दे पे आते हैं। लेकिन एक बात ट्रस्ट मी, इस चीज की गारंटी है कि जितना भी मैं आपको Geometry कराऊँगा ना, जैसे प्लस बैच में जब मैंने Geometry बच्चों को कराया था तो रेयरली, शायद ही, बहुत ही रेयरली वो किसी भी mock test में कोई भी क्वेश्चन उनका छूटता है Geometry का, राइट। मतलब Geometry को लेकर के आप मेरी साइड से श्योर हो जाओ एंड काइंड ऑफ गारंटी समझ लो कि एक बार आप ये पूरा Geometry कवर कर लो, जो भी आजकल परसों में क्लास होने वाली है, फॉर श्योर आपको Geometry में दिक्कत नहीं आएगी। बस आप ढंग से एक बार रिवीजन कर लेना हर एक बात का, जितनी भी प्रॉपर्टीज मैं बताता हूँ वो सारी प्रॉपर्टी भी एक बार समअप कर लेना, ठीक है। चलो फिलहाल हम लोग शुरू करते हैं, राइट है। जितना मैं पढ़ाऊं और ढंग से दो तीन बार चीजों को रिवाइज कर लेना। अब हम लोग सबसे पहले शुरू करेंगे दैट इज सेंटर से। हम लोग सबसे पहले स्टार्ट करेंगे कहानी को सेंटर से एंड देन धीरे धीरे करके आगे बढ़ेंगे। चलो शुरू करें। हाँ, इसके बाद मेंसुरेशन करेंगे। देखो सबसे पहले यार आ, कुछ बेसिक सी बातें हैं। चलो अब मुद्दे पर आते हैं और फटाफट से पहले गेम के रूल देख लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इन सेंटर पे, और फिर इन सेंटर नाम की एक गेम है, पहले उसके फटाफट से रूल सुन लो क्या क्या होते हैं। इन सेंटर नाम से पता लग रहा है सेंटर ऑफ इन सर्कल। कहने का मतलब क्या है कि अगर आपके सामने मैंने एक ट्रायंगल बनाया है, ध्यान से मेरी बात को सुनना, अगर मैंने आपके सामने एक ट्रायंगल बनाया है और उस ट्रायंगल के अंदर क्या है, एक सर्कल है, उस ट्रायंगल के अंदर मैंने एक सर्कल बना रखा है, राइट। तो जो इन सर्कल है, नाम से पता लग रहा है ट्रायंगल के अंदर जो सर्कल है उसी के सेंटर को हम लोग क्या कहते हैं, दैट इज इन सेंटर कहते हैं। मतलब इन सेंटर क्या होता है, सेंटर ऑफ इन सर्कल होता है। बट देखो बहुत जल्दबाजी में मत भागना, ध्यान से मेरी बातों को सुनना। यहाँ पर ना एक तो ये हो गया, और इन सेंटर क्या होता है, हमेशा ट्रायंगल के अंदर रहता है। इसका मतलब क्या है कि अगर मैंने एक्यूट ट्रायंगल बनाया है, अगर मैंने राइट ट्रायंगल बनाया है, या अगर मैंने ऑब्ट्यूस ट्रायंगल बनाया है, या फिर मैंने ऑब्ट्यूस ट्रायंगल बनाया है, जो इन सेंटर होता है ना वो हमेशा ट्रायंगल के अंदर ही रहता है, वो हमेशा ट्रायंगल के अंदर रहेगा। कुछ सेंटर ऐसे होते हैं जैसे कि सरकम सेंटर जो है वो कुछ केसेस में ट्रायंगल के बाहर बनता है। ऑर्थो सेंटर क्या है, कुछ केसेस में ट्रायंगल के या तो हाइपोटेनस पे होगा या फिर आपके किस पे होगा? राइट एंगल पे होगा। तो ये ना पोजीशन हमें क्लियर होना जरूरी है कि जो सेंटर होते हैं, इन सेंटर की पोजीशंस क्या होती हैं, इनकी पोजीशन क्या होती है। तो पोजीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इन सेंटर इतना कोई इंपॉर्टेंट है नहीं, क्योंकि इन सेंटर तीनों ही ट्रायंगल के केस में इनसाइड रहता है। अब ये दो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये दोनों, ये जो दो पॉइंट है काफी इंपॉर्टेंट है। कई बार एग्जाम में क्या होता है कि आपको डायरेक्ट इन सेंटर बोलने की बजाय, जैसे क्या है कि मान लो एक क्वेश्चन है, अब उसमें अगर मैं डायरेक्ट आपको इन सेंटर वर्ड यूज कर दूंगा ना, तो आपके दिमाग में क्या होगा, इन सेंटर से रिलेटेड फॉर्मूले खुल जाएंगे और आप आंसर कर दोगे। लेकिन कई बार वो लोग क्या करते हैं, इन सेंटर डायरेक्ट बोलने की बजाय क्या बोलते हैं कि in centre is equidistant from all the side. In centre एक ऐसा पॉइंट होता है जो सारी साइड से इक्विडिस्टेंट होता है, इस बात का ध्यान रखना। समझ गए मैंने क्या बोला? कोई भी क्वेश्चन है उसमें डायरेक्ट इन सेंटर नहीं बोलेगा, बोलेगा there is a point inside the triangle which is equidistant from all the sides. तो इससे क्या होगा कि आपको खुद समझना है कि यार ये इन सेंटर की बात कर रहा है। और चौथा पॉइंट आता है that is in centre is the intersecting point of all the three angle bisector. जो इन सेंटर होता है वो इंटरसेक्टिंग पॉइंट किसका होता है? तो इन सेंटर आपका इंटरसेक्टिंग पॉइंट होता है सारे के सारे एंगल बाइसेक्टर्स का। मतलब क्या है कहने का मेरा, वो सुनना। अगर मैंने आपके सामने लेट से एक ट्रायंगल बनाया, एंगल बाइसेक्टर सबको पता है, एंगल बाइसेक्टर का मतलब होता है जैसे कि ये एक एंगल है, अब इसका बाइसेक्टर बनाओ, मतलब एक ऐसी लाइन बनाओ जो इस एंगल को बाइसेक्ट कर दे, जैसे कि ये लाइन हो गई। ऐसे यहां पर मैंने एक एंगल बनाया, एक ऐसी लाइन बनाओ जो इसको बाइसेक्ट कर दे। एंड सिमिलरली यहां मैंने एक एंगल बनाया, एक ऐसी लाइन बनाओ जो इसको इंटरसेक्ट बाइसेक्ट कर दे, एंगल को बाइसेक्ट कर दे। तो ये तीन मैंने एंगल बाइसेक्टर बनाए हैं, इनका जो ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट है, इन सब का जो ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट आपको दिख रहा है, दिस इज इन सेंटर। ये आपका क्या है, इन सेंटर है। क्या ये बात क्लियर है सभी बच्चों को? तो ये बात आप ध्यान रखना कि कई बार वो लोग डायरेक्ट आपको इन सेंटर नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे, there is a point inside the triangle which is equidistant from all the sides, which is the intersecting point of all the angle bisectors. ये छोटी छोटी बातें आप ध्यान रखना। दूसरा पॉइंट लगे हाथ सुनना कि अगर मैंने आपके सामने एक ट्रायंगल बनाया, जैसे मैंने एक ट्रायंगल बनाया आपके सामने, अब यहां पर आप देखना, जैसे मैंने बोला ये, ये क्या है, ये जो सेंटर है इसको आप क्या बोलते हो, दिस इज इन सेंटर। ये क्या आपका इन सेंटर है, राइट। और यहां से अगर मैं रेडियस बनाता हूं, जैसे फॉर एग्जांपल ये लाइन मैंने बनाई, ये लाइन मैंने बनाई और ये लाइन मैंने बनाई, ये जो पॉइंट, ये जो लाइन मैंने बना रखी है, ये, ये क्या है, अगर मैं बात करूं दैट इज ओ और पी मान लो, या ये क्यू है या ये आर है, तो यहां पर ओपी जो है वो इक्वल टू है OQ के and that is equal to OR। और इनको हम लोग क्या बोलते हैं, दैट इज इन रेडियस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इन रेडियस बोलते हैं। और इन रेडियस का जो फॉर्मूला, मतलब इन रेडियस का जो सिंबल होता है, इन रेडियस का सिंबल होगा स्मॉल आर। बात को ध्यान रखना, मैं सिंपल सा स्मॉल आर लिखूंगा, आप लोग समझ जाना, ठीक है जी बात। तो यहां तक बातें सभी बच्चों को क्लियर है कि सबसे पहले इन सेंटर क्या होता है वगैरह वगैरह, ये बातें समझ आ गई। अच्छा दूसरी बात सुनना, मैं क्या करूंगा कि आपको ना कुछ ऐसे प्रॉपर्टी कह लो, कुछ प्रॉपर्टी जो है, कुछ प्रॉपर्टीज होंगी जिनकी मैं आपको डेरिवेशन भी बताऊंगा, राइट। कुछ की मैं आपको डेरिवेशन बताऊंगा और कुछ की मैं आपको डेरिवेशन नहीं बताऊंगा, राइट। क्यों? किनकी डेरिवेशन मैं नहीं बताऊंगा? मैं उनकी डेरिवेशन नहीं बताऊंगा जिनकी डेरिवेशन मुझे खुद नहीं आती, ओके। मजाक कर रहा हूं मैं, मतलब उनकी डेरिवेशन कुछ खास नहीं है। देखो कुछ प्रॉपर्टीज ऐसी होती है जिनकी डेरिवेशन से ना आप बहुत कुछ सीखोगे, आप क्वेश्चंस को डील करना सीखोगे, तो उनकी डेरिवेशन आपको पता होनी चाहिए उन सब की कि भाई इनकी डेरिवेशंस क्या होती हैं। लेकिन कुछ की डेरिवेशन इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है तो उनको जानने की आपको कोई खास जरूरत है नहीं, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखना। अब यहां पर अगला पॉइंट ये निकल के आता है कि how to find the angle made at in centre. भाई इन सेंटर के ऊपर जो एंगल बनता है वो कैसे फाइंड किया जाता है। तो अगर मैंने आपके सामने एक ट्रायंगल बनाया है, अगर मैंने एबीसी नाम का आपके सामने ट्रायंगल बनाया और इसमें ये जो आई है ना, आई आपका इन सेंटर है, ठीक है। तो अगर आपको एंगल निकालना है दैट इज बी आई सी, अगर आपको बी आई सी एंगल बताना है और आई का मतलब है इन सेंटर, तो यहां पर एंगल बी आई सी का फॉर्मूला क्या होता है, that is 90 plus half of angle A, यानी ये वाला एंगल अगर आपको बताना है तो अगर ये एंगल थीटा है तो ये वाला एंगल क्या होगा, ये वाला एंगल क्या होगा, that is 90 plus theta by 2। ये बात आप सिंपल सी ध्यान रखना। इसकी जो डेरिवेशन है वो इतनी कोई खास इंपॉर्टेंट है नहीं, तो आपको जानने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है। इसी तरीके से, इसी तरह से अगर लेट से आपको निकालना है, इसी तरह से अगर मान लेते हैं आपको निकालना है दैट इज, अगर आपको निकालना है ए आई सी, ठीक है, इसी तरह से अगर आपको ए आई सी एंगल बताना है, राइट, कि भाई एंगल ए आई सी क्या होगा, तो that will be 90 plus half of angle B. And इसी तरीके से अगर आपको बताना है दैट इज कि बी आई ए एंगल क्या होगा, तो that will be 90 plus half of angle C. तो बस ये बातें ध्यान रखना, इसके एंगल कैसे निकाले जाते हैं। हालांकि इसकी डेरिवेशन इतनी कोई खास इंपॉर्टेंट है नहीं, मतलब इसकी डेरिवेशन से आप कुछ नया नहीं सीखोगे तो जानने की जरूरत नहीं है, बस ये आप फॉर्मूले ध्यान रखना कि भाई किस तरीके से ये एंगल निकाले जाते हैं, राइट। अच्छा, दूसरी बात क्या है कि जो मेरे क्वेश्चंस है ना, जो भी मैंने आज क्वेश्चन रखे वो बहुत ज्यादा डायरेक्ट क्वेश्चन मैंने नहीं रखे हैं, मतलब ऐसे क्वेश्चन मैंने नहीं रखे हैं कि ये ट्रायंगल है एबीसी, राइट, और ये आई हो गया इन सेंटर, ये इन सेंटर हो गया, अगर एंगल ए आपका लाइक 50 डिग्री है तो बताओ एंगल बी आई सी क्या होगा। तो जो बहुत ज्यादा डायरेक्ट क्वेश्चन होते हैं वो मैंने नहीं रखे हैं क्योंकि उनका कोई फायदा नहीं है, ठीक है। तो ये बात आप ध्यान रखना। अब आते हैं आज के एक क्वेश्चन के ऊपर, एक छोटा सा क्वेश्चन है, आप जरा फटाफट से कर दो और मुझे बता दो क्या आंसर आएगा। This is angle B and this is angle A I B और एंगल बी आई सी। एक बार इसका आंसर बताओ क्या आना चाहिए, ठीक है। तो एक बार आप फटाफट से मुझे बताएं कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा।
हाँ बिल्कुल प्रतीक, बेसिक से करा रहा हूं मैं, बेसिक से मतलब बहुत ज्यादा भी बेसिक नहीं, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि ट्रायंगल की तीनों साइड, तीन साइड होती हैं, तीनों एंगल का सम वो होता है, बस सुन लिया प्रतीक, मैंने बेसिक से ही करा रहा हूं मैं, ठीक है, सुनना बात को, लेकिन बहुत ज्यादा बेसिक भी नहीं। अब ये क्वेश्चन मैंने आपके सामने रखा है, मैंने इसमें छोटी सी बात ये बोली कि in a triangle ABC I is a point which is equidistant from all the side. तो यहां से क्या पता लगा, ये जो लाइन बोली है कि I is the side which is equidistant from all the side, समझ गए। तो कई बार एग्जामिनर ना डायरेक्ट आपको नहीं बोलेगा, डायरेक्ट नहीं बोलेगा कि आई का मतलब इन सेंटर है या सरकम सेंटर है या ऑर्थो सेंटर है, बल्कि इनडायरेक्ट मैनर में बोला। मुझे पता है क्या, मैंने स्टार्टिंग में लिखा था ना, in centre, in centre is equidistant from all the side of a triangle. तो यहां से क्लियरली पता लग रहा है कि ये जो आई है यहां पर, इस आई का मतलब क्या है, इस आई का मतलब है इन सेंटर, इस आई का मतलब क्या है, इन सेंटर। अब अगर मैं आपके सामने ट्रायंगल एबीसी बनाता हूं, जैसे हो गया ए, ये बी, ये सी, और यहां पर एक पॉइंट हो गया दैट इज आई। तो यहां पर इसने मुझे एंगल बी दे रखा है, एंगल बी कितना है मेरा 76 डिग्री है। अब यहां पे अगर मैं आऊं और ये इन सेंटर है, तो मुझे पता है कि यार मैं एंगल ए आई सी बड़े आराम से बता सकता हूं कि एंगल ए आई सी क्या होगा, दैट इज 90 प्लस 76 का हाफ, 76 का हाफ क्या होता है, 38 होता है, तो कितना आ जाएगा 128 डिग्री। एंगल ए आई सी 128 डिग्री है। अब इसने मेरे से क्या पूछा, लेकिन मैंने आपसे यह पूछा है कि यह बताओ एंगल ए आई बी और एंगल बी आई सी इन दोनों का सम क्या होगा। तो मुझे पता है कि ये तीनों के तीनों मिल करके पूरा 360 डिग्री का एंगल बना रहे हैं। ये पूरा 360, जब पूरा एक ऐसे रोटेशन हो जाता है ना, दिस इज 360 डिग्री। तो यहां पर मुझे पता है कि B I C plus B I C plus angle A I C plus, मतलब this angle, this angle and this angle which is 128 degree plus 128 is equal to 360। तो यहां से एंगल बी आई सी, यहां से बी आई सी और ये कितना आ जाएगा आपका, दैट इज 232 डिग्री। सिंपल सी बात है, राइट, क्लियर है बात। तो अभी जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया उस पर एक छोटा सा क्वेश्चन बस मैंने ऐसे डाल दिया ताकि थोड़ा फॉर्मूले पे हाथ सेट हो जाए, ठीक है, डन है, कोई दिक्कत तो नहीं, आगे बढ़े, ठीक है। अब आगे सुनना, अब एक काम करो, अब ना, अब मैं ऐसे नहीं करूंगा कि आपको एक प्रॉपर्टी कराई उस पर क्वेश्चन करा दिया, एक प्रॉपर्टी कराई उस पर क्वेश्चन करा दिया, ऐसे नहीं, उससे क्या होगा आपका दिमाग नहीं चलेगा। अभी एक काम करता है, बची हुई सारी प्रॉपर्टी करते हैं, ट्रस्ट मी कई प्रॉपर्टीज ऐसी होंगी जो आपने नहीं देखी है पहले, ठीक है, लेकिन सब्र के साथ आराम से सुनना। अब अगला एक पॉइंट ये आता है, अगर आप देखोगे तो मैंने क्या लिखा है, how to find the length of in radius. In radius की लेंथ कैसे निकालते हैं, इन रेडियस पता है सभी बच्चों को इन रेडियस क्या होता है, राइट। इन रेडियस किसे कहते हैं, मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था, यहां पर देखो ये मैंने बताया था ना, एक्सप्लेन किया था। इन रेडियस का मतलब क्या होता है, यहां पर मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि अगर कोई ट्रायंगल मैंने बनाया है, ठीक है, इन रेडियस मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि अगर मैंने आपके सामने एक ट्रायंगल बनाया है और उसके अंदर मैंने एक सर्कल बना रखा है, तो उस सर्कल का जो सेंटर है दैट इज इन सेंटर, और इसी की रेडियस को हम लोग इन रेडियस कहते हैं। तो पॉइंट ये आता है कि यार इन रेडियस जिसे कि हम लोग स्मॉल आर कहते हैं, इन रेडियस जिसे स्मॉल आर कहते हैं, स्केलन ट्रायंगल, राइट ट्रायंगल और इक्विलेटरल ट्रायंगल, इन ट्रायंगल्स के अंदर इन रेडियस कैसे कैलकुलेट की जाती है, यह मुद्दा है। और इनकी डेरिवेशन आप सुन लेना। अब जो मैं क्वेश्चन आपको बता रहा हूं इनकी डेरिवेशन आप जरूर सुन लेना। पहले तो मैं डायरेक्ट रिजल्ट लिख देता हूं, पहले मैं डायरेक्ट रिजल्ट लिखता हूं, लेकिन इनकी ना डेरिवेशन आप समझ लेना क्योंकि इनकी डेरिवेशन इंपॉर्टेंट है, आपके फंडे काफी हद तक क्लियर करेंगी। ध्यान से सुनना। अगर मैंने एक बनाया स्केलन ट्रायंगल, स्केलन ट्रायंगल मतलब जिसकी तीनों साइडें अनइक्वल है, एक साइड ए, एक साइड बी और एक साइड सी, तो ऐसे में स्केलन ट्रायंगल में इन रेडियस का कनेक्शन क्या होता है, दैट इज कि area of triangle is equal to R into S. यहां पर इस ट्रायंगल के सिंबल का मतलब है that is area of triangle. S का मतलब क्या है? एस का मतलब होता है सेमी पेरीमीटर। एस का मतलब क्या होता है? दैट इज सेमी पेरीमीटर, ठीक है, एस मतलब semi perimeter, which is A plus B plus C by two. तो एरिया ऑफ ट्रायंगल होता है आर इंटू एस होता है। अगर मैं बात करूं राइट एंगल ट्रायंगल की, तो अगर मैंने आपके सामने एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाया, यहां पे राइट एंगल है, अगर इसकी ये वाली साइड ए है, ये वाली साइड बी है और ये वाली साइड सी है, मतलब हाइपोटेनस सी है, क्या हाइपोटेनस अगर आपका सी है तो यहां पर इन रेडियस कैसे निकाला जाता है, that is A plus B minus C upon two, ऐसे निकाला जाता है। उसके बाद आता है इक्विलेटरल ट्रायंगल पे। इक्विलेटरल ट्रायंगल मतलब जिसकी तीनों साइडें इक्वल है, मतलब ए, ए और ए। तो यहां पर इन रेडियस कैसे निकाला जाता है, तो यहां पर हमारे, क्या यहां तक क्लियर है ना बातें सभी बच्चों को, ए प्लस और क्रॉस चेक करते रहना, और साथ ही साथ आप लोग क्रॉस चेक करते रहना कि कितनी प्रॉपर्टीज आपको ऑलरेडी पता है। जैसे इक्विलेटरल ट्रायंगल में इन रेडियस निकाला जाता है दैट इज ए अपॉन में टू रूट थ्री, ये फॉर्मूला होता है। तो स्केलन ट्रायंगल में इन रेडियस का ये फॉर्मूला है, राइट एंगल में ये फॉर्मूला है और इक्विलेटरल ट्रायंगल में ये फॉर्मूला है। लेकिन, लेकिन कुछ नहीं है अंजलि, अभी तो बस मैंने फॉर्मूला बताया कि एरिया ऑफ ट्रायंगल मतलब स्केलन ट्रायंगल में जो साइड है एबीसी, इसमें कैसे कनेक्ट कैसे होता है, इन रेडियस का क्या कनेक्शन है। अगर किसी ट्रायंगल की तीन साइड आपको गिवन है और वो आइसोसेलेस या फिर स्केलन ट्रायंगल है, तो area of triangle is equal to R into S, right. इस ट्रायंगल का मतलब है एरिया ऑफ ट्रायंगल, आर मतलब इन रेडियस और एस का मतलब सेमी पेरीमीटर होता है, एस मतलब semi perimeter, which is A plus B plus C by two. अब ये बात को समझते हैं, अब इस बात को, अब इनकी ना डेरिवेशन सुन लेना क्योंकि इनकी डेरिवेशन थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है, उस पर हमारे फंडे क्लियर होने जरूरी है।
देखो तो इसकी डेरिवेशन सुन लेना। सबसे पहले मैं बात करता हूं जो मैंने आपको स्केलन ट्रायंगल बताया, जो मैंने आपको स्केलन ट्रायंगल बताया उसका सुनना। अगर मैंने एक ट्रायंगल बनाया है आपके सामने, ध्यान से मेरी बात को सुनना, ये मेरा ट्रायंगल हो गया, ओके। अब यहां पर आप इमेजिन करो कि मैंने जैसे इसके अंदर एक सर्कल बनाया है ना, इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, एक सर्कल बनाते हैं। और देखो कुछ ना छोटी छोटी बातें होंगी जो अपने को पकड़ के चलनी है। अब यहां पर क्या है, ये हो गया इनसेंटर। आप सबको क्या ये प्रॉपर्टी पता है, मुझे चैट के थ्रू बताना। थोड़ी बहुत प्रॉपर्टी मिक्स चलेंगी यार। जैसे कि अगर मैंने एक सर्कल बनाया है, एक सर्कल को जो लाइन टच करते हुए जाती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, ऐसी लाइन जो सर्कल को टच करते हुए जाती है उसे हम लोग कहते हैं टेंजेंट। उसे हम लोग क्या कहते हैं, टेंजेंट कहते हैं। और ये क्या होता है, ये जो पॉइंट मैंने बनाया, सर्कल को टेंजेंट जहां पे टच करता है, टेंजेंट सर्कल को जहां पे टच करता है उसे हम लोग कहते हैं पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। क्या कहते हैं, that is point of contact कहते हैं। यहां पर आपका सेंटर है, तो जो सेंटर होता है वो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट पे परपेंडिकुलर होता है। क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। तो यहां से अगर मैं इन रेडियस बनाता हूं, यानी कि स्मॉल आर देखूं, तो वो इसके साथ परपेंडिकुलर होगी, क्योंकि ये जो ट्रायंगल है एबीसी उसमें जो बीसी है वो इस सर्कल का क्या है, टेंजेंट है। तो सेंटर से जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है ये वाला, यहां पर ये परपेंडिकुलर होगा। सेम विद यहां पर भी जो इन रेडियस है परपेंडिकुलर होगी, यहां पर भी आपकी इन रेडियस क्या होगी, दैट इज परपेंडिकुलर होगी। अब आप क्या करते हो, अब आप यहां पर ना इस ट्रायंगल के थोड़े से हिस्से कर देते हो, जैसे कि ये यहां पे ये, यहां पर ये और यहां पर ये, इस तरीके से, राइट। अब मान लो कि ये वाली जो साइड है, ये वाली साइड है आपकी ए, ये वाली जो साइड है, ये वाली साइड है बी, और ये वाली जो साइड है, ये साइड है आपकी सी। अब अगर आप एरिया निकालोगे, अगर आप एरिया निकालना चाहते हो ट्रायंगल एबीसी का, तो मैं कह सकता हूं पूरे के पूरे एबीसी ट्रायंगल का एरिया, इसको आई बोल दो, will be equal to area of triangle AIB plus area of triangle BIC plus area of triangle CIA। अब जो पूरे के पूरे ट्रायंगल का एरिया है, जो पूरा एबीसी ट्रायंगल का एरिया है, लेट से उसे मैं डिनोट कर देता हूं इस सिंबल से। इस सिंबल से मैंने पूरे एरिया ऑफ ट्रायंगल को डिनोट कर दिया, ओके। अब यहां पर सुनना, एरिया ऑफ ट्रायंगल AIB क्या होता है। अगर आप AIB पे ध्यान दो तो आप सबको यह बात पता होगी मेरे हिसाब से कि एक ट्रायंगल का एरिया यह भी होता है ना कि अगर किसी ट्रायंगल पर आपने एक परपेंडिकुलर डाला है, जैसे मान लो ये परपेंडिकुलर है, तो अगर तो आप इसको बेस कंसीडर करते हो, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, half into base into height. पता है सभी बच्चों को, half into base into height. तो अगर आप इस पे ध्यान दो, किस पे, that is A आई और बी, तो ए आई बी पे ध्यान दो तो जो इन रेडियस है वो ए बी के ऊपर परपेंडिकुलर है, तो क्या बनेगा? हाफ इंटू बेस यानी कि सी, और हाइट क्या होगी? आर होगी, राइट है जी, सही बात है। प्लस अगर आप बी आई सी निकालते हो तो अब की बार जो आपकी इन रेडियस है, जो ये इन रेडियस है स्मॉल आर, वो बी सी के ऊपर परपेंडिकुलर है, तो half into A into R, and इसी तरीके से half into B into R. अब यहां पर एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होगा? अगर आप यहां से आर कॉमन निकाल लो, तीनों में से आर कॉमन निकालो, तो अंदर क्या बचा? C by two plus A by two plus B by two, right, यानी कि आर, और यहां पर क्या बचा? A plus B plus C by two. और A plus B plus C by two का मतलब क्या हुआ भाई? तीनों साइडों को ऐड करते हो, तीनों साइडों को ऐड करने पे क्या आता है? पेरीमीटर। पेरीमीटर का हाफ क्या होता है? A plus B plus C मतलब क्या? पेरीमीटर मतलब तीनों साइडों को ऐड करना। तो तीनों साइडों के सम को दो से डिवाइड करोगे तो क्या आता है? सेमी पेरीमीटर, यानी आर इंटू एस आता है। तो that's why area of triangle होता है आर इंटू एस। देखो कुछ एक क्वेश्चन ऐसे हैं जिनकी डेरिवेशन आपको पता होनी चाहिए ताकि आपका थॉट प्रोसेस इंप्रूव हो। क्या इंप्रूव हो? आपका थॉट प्रोसेस, कि अच्छा किसी में अगर ऐसे सर्कल है तो वहां पे परपेंडिकुलर जाएगा, ट्रायंगल के तीन हिस्से कर सकते हैं, और ये जो परपेंडिकुलर है बेस, तो इस डेरिवेशन ना, तो मैं आपको कुछ एक डेरिवेशन कराऊंगा जो एक्चुअली आपके फंडे क्लियर करेगी। क्लियर है बात सभी को? आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट सुनना। अब इसी तरह अगर मैं बात करूं राइट ट्रायंगल पे, तो राइट ट्रायंगल जो मैंने कराया उसकी डेरिवेशन, और ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है। इस डेरिवेशन में जो एक बात मैं यूज करूंगा ना, उस पर बेस्ड cat में ऑलरेडी बहुत क्वेश्चन आ चुके हैं, अभी जो मैं बात यूज करने वाला हूं, ठीक है। देखो अगर मैंने यहां पर बनाया एक राइट ट्रायंगल बनाया मैंने आपके सामने, ठीक है, क्या बनाया? एक राइट ट्रायंगल बनाया एबीसी नाम का, राइट। अब मैंने क्या करा, ये राइट एंगल है, मैंने इसके अंदर बनाया एक सर्कल। मैंने क्या करा, मैंने इसके अंदर बना दिया एक सर्कल। ध्यान से बात को सुनना बहुत तसल्ली से, ठीक है, फंडे इंप्रूव करने पे ध्यान दो। ये मैंने बना दिया सर्कल, ये सेंटर है। अब आपको पता है कि सर जो बीसी है, जो बीसी है वो इस सर्कल का क्या है, टेंजेंट है। तो सर जो इन रेडियस है वो यहां पर क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी, यानी स्मॉल आर। इसी तरीके से सर ये भी यहां पर क्या होगी, परपेंडिकुलर, यानी कि स्मॉल आर होगी। इसको नाम दे दो, ये आई है, इसको नाम दे दो पी और इसको नाम दे दो क्यू। ये पी और ये क्यू हो गया। हाँ अनन्या, आइसोसेलेस में सेम कहानी चलती है, उसके लिए कोई सेपरेट फॉर्मूला नहीं है, ठीक है। अब ध्यान से सुनना अनन्या, अगर आपके सामने मैंने एक क्वाड्रिलेटरल बनाया, एक क्वाड्रिलेटरल बनाया है जिसके साथ देखो ये 90, ये भी 90 और बी एंगल तो था ही 90, ये बी, ये पी, ये आई, ये क्यू, ये है ही 90। अगर ये सब 90 तो ये भी 90 होगा भाई, तीन एंगल 90 है तो चौथा भी 90 होगा। अब एक बात मुझे ये बताना आप सभी बच्चे, क्या ये रेक्टेंगल है या ये स्क्वायर है, या सर कुछ भी हो सकता है? क्या ये रेक्टेंगल है, क्या ये स्क्वायर है, या ये सर कुछ भी हो सकता है? अगर किसी भी क्वाड्रिलेटरल के चारों एंगल 90 डिग्री हैं तो वो रेक्टेंगल स्क्वायर दोनों में से कुछ भी हो सकता है, राइट? दोनों में से कुछ भी हो सकता है। चलो रेक्टेंगल मान लेते हैं, रेक्टेंगल मान लेते हैं। रेक्टेंगल की ऑपोजिट साइड इक्वल होती है, रेक्टेंगल की ऑपोजिट साइड इक्वल होती है। अगर पी आई स्मॉल आर है, क्योंकि पी आई मतलब इन रेडियस, तो भैया ये भी इन रेडियस होगा। अगर ये इन रेडियस तो ये भी इन रेडियस होगा। दैट मींस ये आर तो ये भी आर, ये आर तो ये भी क्या होगा, आर होगा, होगा आर, राइट। अच्छा ये क्या है, मान लो ये परपेंडिकुलर है, ये इस राइट एंगल ट्रायंगल का परपेंडिकुलर है, ये इस राइट एंगल ट्रायंगल का क्या है, बेस है, और ये इस राइट एंगल ट्रायंगल का क्या है, दैट इज हाइपोटेनस है, दैट इज हाइपोटेनस है। अगर ये बीसी की लेंथ है, इस बीसी की लेंथ है बी, जिसमें ये हिस्सा आपका आर है, तो ये क्या होगा, that is B minus R होगा। ऐसी पीबी अगर आपका आर है तो इसका मतलब ये जो एपी है, ये जो एपी है, ये क्या होगा, पी माइनस आर होगा, पी माइनस आर होगा, राइट। आगे सुनना, अब साथ ही साथ आपको सर्कल की एक छोटी सी बात और पता होनी चाहिए। देखो इसीलिए मैं कह रहा था आज का सेशन बस ढंग से अटेंड कर लो, आगे आपको दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि कई ना सारी छोटी छोटी बातें मिक्सअप चलती हैं। कितने बच्चों को ये बात पता है मुझे चैट के थ्रू बताना कि अगर एक सर्कल के ऊपर किसी भी एक्सटर्नल पॉइंट से एक सर्कल पर आप मैक्सिमम दो टेंजेंट बना सकते हो, किसी भी सर्कल पर आप एक्सटर्नल पॉइंट से मैक्सिमम दो टेंजेंट बना सकते हो और उन दोनों टेंजेंट की लेंथ इक्वल होती है, मतलब PA is equal to PB, पता है ये बात? तो अगर ये वाली लेंथ आपकी, ध्यान से आप बात को पकड़ना, क्या बोला मैंने कि जो लेंथ होगी एपी की, यानी एपी जो है वो आपका, इसको क्या बोलो, आर बोल दो, एपी जो है वो एआर के बराबर होगा, यानी एआर की लेंथ क्या होगी, पी माइनस आर होगी। इसी तरीके से जो सीक्यू है आपका वो सीआर के बराबर होगा, यानी सीक्यू अगर बी माइनस आर है तो ये भी क्या होगा, बी माइनस आर होगा। तो दिस सिंपली मींस कि sir hypotenuse is equal to P minus R plus में बी माइनस आर, तो ये माइनस आर माइनस आर मतलब टू आर, तो इसको इधर ले आओ, ये टू आर हो गया और ये P plus B minus H हो गया, तो यहां से आर की वैल्यू क्या आएगी, P plus B minus H by two. दिक्कत ये होती है कि हम लोग हर बात को सिर्फ रट रहे होते हैं, कुछ चीजों की डेरिवेशन समझो।
इसकी डेरिवेशन में जो आपने ये वाली बात यूज करी है ना, जो आपने सर्कल बनाया, ऐसे बहुत क्वेश्चन आपने देखे होंगे, मैं गारंटी दे सकता हूं बहुत क्वेश्चन आपने देखे होंगे कि जिसमें ऐसे होते हैं, मतलब डायरेक्ट इन रेडियस के क्वेश्चन नहीं होते, पर ये जो थॉट प्रोसेस है कि भाई ये सर्कल है, ये सर्कल है तो ये यहां पर परपेंडिकुलर होगा, ये यहां पर परपेंडिकुलर होगा, क्योंकि टेंजेंट के हिसाब से ये आर है, ये आर है, तो ये भी आर होगा, ये भी आर होगा, मतलब ये स्क्वायर बन गया, P P I Q B square है। एक बार आई बात समझ में? जय समझ आ गया? अभी जो मैंने बताया आपने कहा शॉर्ट में एक्सप्लेन कर दो, आ गया समझ में? ठीक है, तो इसलिए इसकी डेरिवेशन वाली बात को पकड़ना, और आप ये देखो इसकी डेरिवेशन से आप छोटी छोटी बातें पकड़ते चल रहे हो। एक तो ये बात रिकॉल हो गई कि भाई किसी भी सर्कल पे दो टेंजेंट होते हैं, इक्वल लेंथ के होते हैं, क्लियर, डन है बात? किसी भी सर्कल पे दो टेंजेंट इक्वल लेंथ के एंड वगैरह। अच्छा एक और पॉइंट सुनना, हाँ बिल्कुल मैं रिपीट करता हूं यार। देखो यहां पर मैंने ये बोला, हाँ जी, यहां मैंने ये बोला, देखो ये वाली बात समझ आई? एक बार ये बताओ चैट के थ्रू पहले तो मुझे कि जो ए आर की लेंथ है वो पी माइनस आर होगी और जो सी आर की लेंथ है वो बी माइनस आर होगी, होगी। अब अगर आप ये पूरी लेंथ देखो ए सी, अगर आप ये पूरी लेंथ ए सी देखोगे तो आप ये कह सकते हो ना कि sir A C is equal to A R plus C R. अब ए सी क्या है? एच है। ए आर की लेंथ क्या है? P minus R. C R की लेंथ क्या है? बी माइनस आर। तो यहां से माइनस आर माइनस आर कितना होगा? टू आर हो जाएगा, है ना। ये टू आर हो गया, टू आर को इधर ले आओ तो ये टू आर इधर हो गया, ये P plus B minus H हो गया, तो आर की वैल्यू क्या आएगी? P plus B minus H by two, जिसे हम लोग डायरेक्ट रट लेते हैं, ये रीजन है इसका। टू आर, ये माइनस आर माइनस आर हो गया ना, माइनस आर और माइनस आर ऐड करोगे तो H is equal to P plus B और ये माइनस का टू आर हो जाएगा, फिर माइनस टू आर को इधर लाओ प्लस का टू आर और ये P plus B minus H हो गया, फिर इस तरह से। <coughs> डन है, बात क्लियर है? देखो यार पहले सुन लेना, मेरे सेशन थोड़े लेंथी जाते हैं। <coughs> एक मिनट देना। हाँ जी, तो मेरे सेशन थोड़े से लेंथी हो जाते हैं, बट क्योंकि यार मुझे कंप्लीट पढ़ाना होता है। अब कंप्लीट का मतलब ये नहीं है मैं बिल्कुल बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, बट Geometry को अगर मैं पूरा भी समअप करूं तो थ्री आवर्स तो जो तीन marathon है ना हमारे, आज कल और परसों, ये तीनों सेशन तीन तीन घंटे के तो होंगे। एसी है क्या? एसी हाइपोटेनस है। ये राइट एंगल ट्रायंगल बनाया ना मैंने, एबीसी राइट एंगल ट्रायंगल बनाया है, ठीक है। एबीसी मैंने राइट एंगल ट्रायंगल बनाया, ये परपेंडिकुलर है, बेस है और ये हाइपोटेनस है, ठीक है। चलो आगे बढ़े, तुम ही समझ आ गया, एसी हाइपोटेनस है आपका। अब अगले पे आते हैं, that is equilateral triangle. Equilateral ट्रायंगल। ये भी आपके बहुत से फंडे क्लियर करेगा, बात को ध्यान से सुनना, बहुत मजेदार पॉइंट है। देखो इस बात को नोट करना, ध्यान से मेरी बात को सुनना। देखो इक्विलैटरल ट्रायंगल में होता क्या है, ध्यान से बात को पकड़ेंगे, तीनों साइडें इक्वल। अगर ये मैंने बनाया that is A B C, तीनों साइड इक्वल, मतलब इक्विलैटरल ट्रायंगल की तीनों साइड इक्वल होती हैं, और ए बी जो होगा वो बेसिकली इक्वल टू होगा ए सी के, ये इक्वल टू होता है बी सी के, और ये सारी साइडें ए ए ए होती हैं, राइट। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, देखो ये ए, ये ए और ये ए। देखो क्या आपको ये बात पता है, और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है, इस बात को मुझे बताना, क्या ये बात सबको पता है क्या कि अगर किसी भी ट्रायंगल, जैसे ये एक ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल की ये दोनों साइडें इक्वल हैं, मान लो एक ट्रायंगल है जिसकी ये दो साइडें क्या है, इक्वल हैं। अगर इस ट्रायंगल से आपने मान लो ये एक लाइन ड्रॉप करी और आप कहते हो कि सर मैंने ये परपेंडिकुलर बनाया, आपने क्या बोला सर ये एबीसी नाम का ट्रायंगल है जिसमें एबी एसी के इक्वल है, और सर ये जो है ना ये एडी मैंने क्या बनाया, परपेंडिकुलर बनाया। तो क्या आप सबको ये बात पता है कि अगर दो इक्वल साइड के बीच में से आपने परपेंडिकुलर ड्रॉप किया है तो भाई साहब वो परपेंडिकुलर के साथ साथ वो परपेंडिकुलर तो आपने बनाया, पर वो परपेंडिकुलर के साथ साथ मीडियन भी होगा, वो एंगल बाइसेक्टर भी होगा, तीनों लाइनें सेम होंगी। क्या ये बात पता है? अगर दो इक्वल साइड के बीच में से आपने एक लाइन ड्रॉप करी है और आप कहते हो परपेंडिकुलर है, तो वो मीडियन भी है, वो एंगल बाइसेक्टर है, वो सब कुछ है, वो तीनों लाइनें होगा। तो अगर मैं यहां से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करता हूं, तो जैसे मैंने कहा कि ये इस बात को ना दोबारा बोल रहा हूं, अपने दिमाग में जाने दो और बैठने दो, क्या कि दो इक्वल साइड के बीच में से अगर आपने एक लाइन ड्रॉप करी है, अगर वो परपेंडिकुलर है तो वो मीडियन भी होगी, वो एंगल बाइसेक्टर भी होगी, तीनों लाइनें सेम होती हैं। तो मीडियन क्या होता है? मीडियन होता है जो बेस को इक्वली डिवाइड करता है। कई बार बच्चे कंफ्यूज रहते हैं। ऑल्टीट्यूड का मतलब होता है 90 डिग्री की लाइन, मीडियन का मतलब होता है जो बेस को इक्वली बाइसेक्ट करता है, मतलब बीडी जो है वो सीडी के इक्वल होगा। इट मींस अगर ये पूरी लेंथ ए है, ये पूरी लेंथ आपकी ए है, तो ये वाली लेंथ होगी ए बाई टू, ये वाली लेंथ होगी ए बाई टू। अब फटाफट से दो चार फॉर्मूले सुन लेना। देखो यहां पर मान लो ये हाइट है, ये क्या है, हाइट है। तो सबसे पहले आप सीधा कह सकते हो क्या कि सर आप चाहो तो सर ना ये देखो, ये ना राइट एंगल ट्रायंगल बना हुआ दिख रहा है सर आपको, जिसमें ये हाइट है, ये ए है और ये आपका ए बाई टू है, है ना। अगर आप देखो सर तो ए डी सी में ये हाइट, ये ए और ये ए बाई टू। तो अगर आप यहां पे पाइथागोरस थ्योरम लगा दो तो ए स्क्वायर, आपको पता है ना पाइथागोरस थ्योरम सभी बच्चों को, हाइपोटेनस का square is equal to H square plus A by two का स्क्वायर। आप एक काम करना, इसको सिंप्लीफाई करना, तो एक रिजल्ट, एक बात तो ये, तो एक रिजल्ट निकल के आएगा, that is height is equal to root three by two A.
Root three by two A ये रिजल्ट निकल के आएगा। और आप जरा क्रॉस चेक करना कि क्या अभी जो बातें मैं बोलने वाला हूं इक्विलेटरल ट्रायंगल की, क्या आपको वो सारी बातें पता हैं, एक बार क्रॉस चेक करना। सबसे पहला, इक्विलेटरल ट्रायंगल की तीनों साइडें इक्वल होती है, ये शायद ही आप में से किसी को पता होगा, बहुत रेयरली पता होता है, एक बहुत ही इनोवेटिव सी बात है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल की तीनों साइडें इक्वल होती है, ठीक है। खैर हाइट की अगर मैं बात करूं, आप यहां से मैंने रीजन बता दिया कैसे हाइट निकलती है, पाइथागोरस थ्योरम लगेगी। हाइट क्या होती है, root three by two A होती है। उसके बाद एरिया क्या होता है, तो एरिया होता है जी root three by four A square होता है। इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया होता है root three by four A square. और अब आता है एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है, ध्यान से देखें होता क्या है, ध्यान से मेरी बात को सुनना कि अगर ना आपने, क्योंकि मैं सरकम रेडियस भी यहीं पर ही बता दूंगा, ठीक है। देखो ये जो पॉइंट है ना, ये जो पॉइंट है, मान लो ये जो पॉइंट मैंने बनाया है ये, जिसको मैं बोल देता हूं जी, यहां पर जी का मतलब है सेंट्रॉइड। क्या मतलब है, सेंट्रॉइड। ये बात आप में से पता है बच्चों को कि जो सेंट्रॉइड होता है, सेंट्रॉइड मीडियन को टू रेशो वन में डिवाइड करता है। पता है सबको कि सर ये जो लाइन है दैट इज ए डी और आपने उस पर एक पॉइंट ले लिया जी, तो सर जो सेंट्रॉइड होता है ना, यानी कि ए जी, तो सर यहां पर ए जी से जी डी का जो रेशो होगा सर वो टू रेशो वन होता है, वो टू रेशो वन होता है। सेंट्रॉइड मीडियन को टू रेशो वन में डिवाइड करता है। एंड खास बात पता है क्या है, अगर आप यहां पर बनाते हो इन सर्कल, इन सर्कल मतलब एक ऐसा सर्कल जो इसके अंदर है, ठीक है, और एक सर्कल बनाते हो सरकम सर्कल, सरकम सर्कल मतलब जो बाहर की तरफ है, इन वर्टिसेस को टच करते हुए जा रहा है। एक आपने बनाया दैट इज सरकम सर्कल बनाया, ठीक है, तो दोनों का सेंटर सेम होगा, that is centroid. In circle और सरकम सर्कल दोनों का सेंटर क्या होगा, दैट इज जी, यानी कि सेंट्रॉइड। और यहां पर यह ध्यान रखना, क्योंकि जी ये जो इन सर्कल है, इन सर्कल का सेंटर है, इसका मतलब जो जीडी है ना, जो जीडी है आपका वो क्या है, स्मॉल आर। स्मॉल आर का मतलब इन रेडियस, स्मॉल आर का मतलब इन रेडियस, और एक लाइन है दैट इज एजी, एजी का मतलब होता है कैपिटल आर, कैपिटल आर का मतलब होता है सरकम रेडियस, कैपिटल आर मतलब क्या, सरकम रेडियस, सरकम रेडियस, ठीक है। तो अगर आपको, आप देखो पूरा का पूरा एजी क्या है, पूरा का पूरा जो ए से लेकर के डी है that is height, that is height, और जी ने क्या करा, हाइट को टू वन के रेशो में डिवाइड कर दिया। तो अगर आपको इन रेडियस निकालनी है, इन रेडियस, तो आप क्या करोगे, वन बाय थ्री कर दोगे हाइट का, ये हाइट दिख रही है रूट थ्री बाय टू है, इसका वन बाय थ्री कर दोगे, यानी वन बाय थ्री आप कर दोगे किसका, root three by two A का, जिसको सॉल्व करोगे तो स्मॉल आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, ए अपॉन में टू रूट थ्री, ये आ जाएगी स्मॉल आर की वैल्यू। ऐसी अगर आपको कैपिटल आर निकालना है यानी कि सरकम रेडियस, तो जो पूरी की पूरी हाइट है, क्योंकि ये सरकम रेडियस है एजी, पूरी हाइट एजी जो है, जी जो है, इसे टू वन के रेशो में डिवाइड कर रहा है, तो सरकम रेडियस क्या होगा, टू बाय थ्री होगा हाइट का, यानी कि टू बाय थ्री किसका, root three by two A का, क्योंकि height is root three by two A. जब थोड़ा बहुत काटोगे, जैसे टू से टू कट जाएगा, जैसे यहां पर किया ना, रूट थ्री ने थ्री, रूट थ्री ने थ्री को रूट थ्री पे कैंसिल आउट किया, ऐसे टू से टू कैंसिल आउट होगा और सरकम रेडियस क्या निकल के आएगी, दैट इज ए अपॉन में रूट थ्री। खैर खैर तो यहां पर मैंने आपको इन तीनों की डेरिवेशन बता दी, ये ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों। आई होप ये बात क्लियर है सबको, राइट? यहां तक समझ आ गया। तो स्टार्टिंग में मैंने जैसे आपको बताया भाई आ, कि पहले तो इन सेंटर होता क्या है, फिर in centre calculate, in centre वाला एंगल कैसे कैलकुलेट करते हैं, फिर मैंने आपको बताया कि इन रेडियस तीनों केसेस में कैसे कैलकुलेट की जाती है विद डेरिवेशन, क्योंकि डेरिवेशन इंपॉर्टेंट थी तीनों की, क्योंकि इनकी डेरिवेशन के थ्रू आपने बहुत कुछ सीखा, राइट। उसके बाद अभी तो बस मैंने डेरिवेशन बताई है, आगे की बात सुनना। अब एक बहुत ही ज्यादा मजेदार क्वेश्चन है, क्योंकि अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आया तो बच्चे नहीं कर पाएंगे। जैसे मैंने बताया ना, कुछ एक चीजें आप अलग सीख के जाओगे, दैट इज कि relation between height and in radius. Height और इन रेडियस का रिलेशन क्या होता है? अगर एक ट्रायंगल पे आपने तीन हाइट बना दी, ठीक है, अगर एक ट्रायंगल पे आपने क्या करा, तीन हाइट बना दी है, उसका इन रेडियस से क्या कनेक्शन है, उसका इन रेडियस से क्या कनेक्शन है? हाइट मतलब ऑल्टीट्यूड, हाइट मतलब ऑल्टीट्यूड, ठीक है। देखो क्या कनेक्शन है, पहले तो मैं आपको सीधा बता देता हूं। कनेक्शन यह है कि one upon R is equal to one upon, देखो अभी क्या है ना, मैं आपको तीन चार पांच प्रॉपर्टी लगातार बता रहा हूं, फिर क्वेश्चन कराऊंगा, क्योंकि फिर क्वेश्चन आपको मिक्स लगेंगे तो आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। जो इन रेडियस है उसका किसी भी ट्रायंगल की तीनों हाइट से कनेक्शन ही होता है, one upon R is equal to one upon H one plus one upon H two plus one upon H three. But the मुद्दा इज कि सर क्यों? अब देखो ये बात पता होनी चाहिए, ये सब रिजल्ट आपको डायरेक्ट पता होने चाहिए। आर क्या था? आर का मतलब था सरकम रेडियस। अगर किसी भी ट्रायंगल के चारों तरफ आपने एक सर्कल बना रखा है चारों तरफ, तो उसका जो फिर एक सेंटर होगा, तो उसकी जो रेडियस होगी उसे हम लोग कैपिटल आर कहते हैं, ठीक है, उसी को कैपिटल आर कहते हैं। डन है? तो one by R is equal to one by H one plus one by H two plus one by H three. अब बात को सुनना, क्या पॉइंट है मेरा कहने का वो सुनना। देखो यहां पर थोड़ा सा इसका लेकिन लॉजिक समझ लेते हैं, इसका रीजन समझ लेते हैं कि सर ऐसा होता क्यों है। देखो अगर अगेन मैंने आपके सामने बनाया एक ट्रायंगल, ठीक है, दैट इज एबीसी नाम का मैंने एक ट्रायंगल बनाया। अब यहां पर मैंने एक हाइट बनाई, सपोज ये मैंने एक हाइट बनाई, यहां से मैंने एक हाइट ड्रॉप करी और यहां से मैंने एक हाइट ड्रॉप करी, मैंने तीन हाइट ड्रॉप कर दी, ठीक है। ये वाली हाइट है एच वन, ये वाली हाइट है एच टू और ये वाली हाइट है एच थ्री। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है? अगर ये ए है, ये वाली साइड ए है, और ये वाली साइड आपकी बी है और ये वाली साइड आपकी सी है। तो आपको पता है एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है सर, हाफ इंटू, जैसे बेस में ए ले लो सर, बेस ए ले लो, ए के ऊपर हाइट क्या है एच वन, तो sir half into A into H one, ये एरिया ऑफ ट्रायंगल है। Sir half into B into H two, sir ये भी एरिया ऑफ ट्रायंगल है। ऐसी sir half into C into H three, sir ये भी एरिया ऑफ ट्रायंगल है। ये तीनों ही क्या है, एरिया ऑफ ट्रायंगल है। तो मैं ये कह सकता हूं क्या, मैं यहां पर ये बोल सकता हूं कि एरिया ऑफ ट्रायंगल एच वन को अगर अपॉन में ले आऊं तो area of triangle upon H one is what, A by two. इसी तरीके से एरिया ऑफ ट्रायंगल अपॉन में H two is equal to what, B by two. And ऐसी एरिया ऑफ ट्रायंगल अपॉन में एच थ्री यानी कि तीसरी height is equal to C by two. ये तीन बातें मैं बोल सकता हूं, कह सकता हूं मैं तीनों बातें। अगर मैं इन तीनों बातों को ऐड कर दूं, मान लो ये तीन इक्वेशन है, अगर मैं तीनों इक्वेशन को ऐड कर दूं तो area of triangle upon H one plus area of triangle upon H two plus area of triangle upon H three is equal to A by two plus B by two plus C by two होगा। आप एरिया ऑफ ट्रायंगल अगर कॉमन निकाल लो तो क्या हो जाएगा, one upon H one plus one upon H two plus one upon H three, right. और ये A plus B plus C by two है यानी सेमी पेरीमीटर, राइट है जी बात। A upon two, B upon two, C upon two मतलब क्या, A plus B plus C upon two, perimeter का हाफ मतलब सेमी पेरीमीटर, मतलब सेमी पेरीमीटर। तो ये क्या आपका सेमी पेरीमीटर है। अगर एरिया ऑफ ट्रायंगल को यहां आप डिवाइड में ले आओ, आपने अभी अभी एक फॉर्मूला करा था, क्या फॉर्मूला था वो, दैट इज कि area of triangle is equal to in radius into में सेमी पेरीमीटर। तो इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं क्या, अगर मैं इसका मतलब ये कह सकता हूं, अगर मैं आर को यहां भेज दूं तो one upon R is equal to semi perimeter upon में एरिया ऑफ ट्रायंगल। तो अगर इस एरिया ऑफ ट्रायंगल को आप डिवाइड में ले आओ तो one upon H one plus one upon H two plus one upon H three is equal to semi perimeter divided by area of triangle, यानी कि, यानी कि क्या वन अपॉन आर। तो that's why one upon H one plus one upon H two plus one upon H three is equal to one upon R. इसको ध्यान रखना, अगर ये क्वेश्चन आया तो बच्चे अटकेंगे। हो सकता, मैं ये नहीं कह रहा आप में से किसी को भी ये नहीं पता होगा, पर थोड़ा कम बच्चों को पता होता है, इसलिए ध्यान रखना। डन है बात क्लियर सभी को? ठीक है, ये बात ध्यान रखें। दो तीन बातें और हैं, दो तीन बातें और हैं, वो और सुन लो, फिर हम लोग आते हैं क्वेश्चंस के ऊपर। बस दो तीन बात और है, फिर उनको और सुन लो, फिर अपन क्वेश्चन पे आएँगे। आ, रिपीट कर दूं मैं, नहीं नहीं नहीं, कोई भी ट्रायंगल, कोई सा भी triangle, any triangle, any, any triangle, कोई सा भी ट्रायंगल, ठीक है।
डन है? देखो मैंने क्या बोला, अगर एक ट्रायंगल है और एक ट्रायंगल के अंदर मैंने तीन हाइट बनाई है, जैसे ये एक हाइट है, ये एक हाइट है, ये एक हाइट है, ठीक है। एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, half into base into height. तो जैसे मान लो आप इसको बेस कंसीडर कर लेते हो, अगर आप फॉर एग्जाम्पल आप इसको बेस कंसीडर कर लो, ये बेस और जिसके ऊपर ये हाइट है, ये हाइट है, तो आप ये बोलोगे ना half into A into H one, फिर इसी तरीके से half into B into S two, half into C into S three. तो यहां पर अगर मान लो area of triangle is equal to मैंने लिखा half into A into H one, तो ए डिवाइड एच वन को अगर आप डिवाइड में ले आओ तो area of triangle upon H one is equal to A by two हो जाएगा, है ना। इसी तरीके से area of triangle upon S two equal to B by two, area of triangle upon S three equal to C by two. अब अगर आप इन तीनों को ऐड कर देते हो, इन तीनों इक्वेशन को मान लो ऐड कर दो, तो यहाँ पे सारे लेफ्ट हैंड साइड ऐड हो जाएंगे, यानी area of triangle upon H one, area of triangle upon S two, area of triangle upon S three, ये तीनों ऐड हो गए। और यहाँ पर A by two plus B by two plus C by two, ये तीनों ऐड हो गए। फिर आप क्या करो, एरिया ऑफ ट्रायंगल कॉमन निकालो, one by H one, one by S two, one by S three. इस ट्रायंगल को मैं यहां लाके डिवाइड में ले आया, ये आ गया यहाँ पे मैं। अब मुझे पता है क्या कि यार area of triangle is equal to R into S होता है। आपको क्या है ये S upon area of triangle, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल को अगर डिवाइड में लाओगे तो ये क्या बन जाएगा, S upon area of triangle, और ये आर उधर चला जाएगा तो one upon R. That's why मैंने ऐसे लिखा था। आऊंगा उस पर आऊंगा मैं, सारी बातें बताऊंगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब एक और पॉइंट, अगेन ये बात भी काफी कम बच्चों को पता होती है, दैट इज की रेशियो एट विच, जैसे मैंने कहा ये बात भी थोड़े कम बच्चों को पता होती है कि ratio at which in centre divide the angle bisector, in centre divide the angle bisector, क्या मतलब है मेरा? एंड ट्रस्ट मी ये भी कई, मैं नहीं कह रहा आप में से किसी को पता नहीं होगी, लेकिन कम बच्चों को पता होती है बात। क्या कि अगर मैंने आपके सामने एक ट्रायंगल बनाया है, ठीक है, दैट इज एबीसी नाम का मैंने आपके सामने एक ट्रायंगल बनाया। अब मैंने यहां पर क्या करे, मैंने एंगल बाइसेक्टर बनाया। ध्यान देना थोड़ा, तो यार मैं एंगल थोड़ा ना डिफरेंट तरीके से बनाता हूं, वरना बच्चों को ना हाइट वाइट सब एक जैसी लगती है, ठीक है। मैं बात कर रहा हूं एंगल बाइसेक्टर की, मैं बात कर रहा हूं एंगल बाइसेक्टर की। जैसे मैंने मान लो ये एक एंगल बनाया और यहां से एक एंगल बाइसेक्टर बनाया, जैसे ये एक एंगल बाइसेक्टर बनाया, ये एंगल को इक्वली डिवाइड करेगा। फिर यहां से मैंने एक एंगल बाइसेक्टर बनाया और एक एंगल बाइसेक्टर मैंने यहां से बनाया, ठीक है। ये मैंने तीन एंगल बाइसेक्टर बना दिए। ये है आपका ए बी सी और ये पॉइंट है आपका, मान लेते हैं that is A B C बन गया ना हमारा, हाँ ए बी सी, कुछ भी ले लो यार, इसको डी ले लो, ठीक है, ए बी सी डी, इसको ई ले लो, इसको एफ ले लो, राइट। मुद्दा ये है, मुद्दा ये है कि ए की जो ऑपोजिट साइड है ना, ध्यान से सुनना मेरी बात को, मान लो ये जो पॉइंट है ये आई पॉइंट है, ये वाली जो लेंथ है, ये वाली लेंथ है ए, और ये वाली लेंथ है बी, और ये वाली लेंथ आपकी है दैट इज सी। तो यहां पे A I upon I D क्या होगा? A I upon I D, मतलब जो ये इन सेंटर है इसने एंगल बाइसेक्टर को किस रेशो में काटा, कैसे पता लगेगा? तो देखो आप एडी निकालना चाहते हो ना, एडी, तो क्या करो, ए से जाने वाली दोनों साइडें, एडी एंगल बाइसेक्टर है तो ए से जाने वाली जो दोनों साइडें हैं उनको ऐड कर दो, यानी कि B plus C divided by the base. जैसे ये एडी आपका एंगल बाइसेक्टर है तो एडी का बेस क्या है, मतलब किसके ऊपर एंगल बाइसेक्टर है, ए साइड के ऊपर। तो ए से जाने वाली दोनों साइडों को ऐड करो और जो बेस है अपॉन में दैट यानी कि आई। इसी तरह से अगर आप निकालते हो that is B I upon I E, क्या निकालते हो, that is B I upon I E. तो बी से जाने वाली दोनों साइडें, बी से जाने वाली दोनों साइडों को ऐड कर दो, यानी कि सी प्लस ए और डिवाइड में आ जाएगा बी, एंड लास्ट में C I upon I F अगर आपको निकालना है तो सी से जाने वाली दोनों साइडों को ऐड कर दो, यानी कि ए प्लस बी और डिवाइड में क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा। आगे बात समझ में, इसको याद रखेंगे सभी बच्चे, क्योंकि ट्रस्ट मी अगर इस पर बेस्ड क्वेश्चन एग्जाम में आया तो नहीं कर पाएंगे बच्चे एग्जाम में डील, ठीक है। ओके, तो यहां पर मैंने आपको इन सेंटर से रिलेटेड सारी कहानी खत्म करी है, जो भी कुछ प्रॉपर्टी हो सकती थी वो सारी प्रॉपर्टी मैंने बताई है, लेकिन एंगल बाइसेक्टर की प्रॉपर्टी अभी बताना बाकी है, उस पर थोड़ी देर बाद बात करेंगे, कुछ क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है, कुछ क्वेश्चंस पे आते हैं, ठीक है। सर रिपीट, हाँ रिपीट में यार बस मैंने ये बोला, आप बस ऑब्जर्व कर लो कि जैसे ये एडी नाम का, देखो एडी एंगल बाइसेक्टर है, आई क्या है, इन सेंटर, तो इन सेंटर एंगल बाइसेक्टर्स को किस रेशो में काटता है, जैसे ये वाला है ए आई, जैसे ये वाला था कि भाई ए आई, जैसे आपको ये निकालना है कि ये इन सेंटर हो गया और ये एंगल बाइसेक्टर है एडी, तो आई ने इसको किस रेशो में काटा, आई ने इसको किस रेशो में काटा, तो कैसे पता लगता है, ध्यान से सुनना। ए से जाने वाली दोनों साइड, जैसे आप एडी पे बात करो ना, ऐसे याद रखा करो, जैसे एडी पे बात कर रहे हो आप, ये ट्रायंगल था ना, ट्रायंगल कुछ ऐसे बनाया था मैंने, तो आप बात किस पे कर रहे हो, एडी पे बात कर रहे हो, तो ए से जाने वाली दोनों साइडें, ए से जाने वाली दोनों साइडें कौन कौन सी हैं, सी और बी, इनको ऐड कर दो, यानी बी प्लस सी, और अपॉन में क्या आएगा, बेस, अपॉन में क्या आएगा, ये वाला बेस आ जाएगा, तो अपॉन में ए लिख दिया, ऐसे करके याद रखना, अरे सब पे आऊँगा कौशल मैं, थोड़ा सिस्टमैटिक तरीके से चलेंगे ना। चलो अब क्वेश्चंस पे आते हैं, अब कुछ क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन यार आपके सामने, एक बार आप फटाफट से इसका आंसर बताओ। Find the in radius of right triangle, right angle ABC right angle at B, AB की लेंथ है 27, एसी की लेंथ है 45। बताओ कि इसका इन रेडियस क्या होगा। काफी, अ, ये क्वेश्चन मैंने क्यों दिया है मैं उसका रीजन आपको बताता हूं। इस क्वेश्चन को देने का रीजन क्या है वो मैं आपको बताता हूं। B I upon I F, नहीं ऐसे क्यों पूछेगा तानी, ये सब नहीं पूछेगा, ठीक है ओके। अगर यहां पे मैं बात करूं, ये क्वेश्चन देने का पर्पस क्या है वो आप सुन लेना, ठीक है। देखो एक राइट ट्रायंगल है, क्लियरली पता लग रहा है सर राइट ट्रायंगल है, ठीक है। ये राइट एंगल ट्रायंगल हो गया, राइट एंगल एट बी यानी ये बी, ये हो गया A B C. A B की लेंथ कितनी है 27, ए सी की लेंथ कितनी है 45। ये दोनों नंबर किससे कैंसिल आउट हो रहे हैं? क्या आप यहां पर पाइथागोरस थ्योरम लगा के टाइम वेस्ट करोगे? क्या आप इस क्वेश्चन में बीसी को निकालने के लिए ये टाइम पास करोगे कि 45 का स्क्वायर इज इक्वल टू 27 का स्क्वायर प्लस में बीसी का स्क्वायर? क्या मैं ये टाइम पास करूंगा? जवाब है सर नहीं, जवाब है नहीं। क्यों? क्योंकि सर अगर आपको ट्रिपलेट्स पता है, अगर आपको पता है ट्रिपलेट्स, ट्रिपलेट्स क्या होते हैं? ट्रिपलेट बेसिकली ऐसे तीन नंबर होते हैं जो पाइथागोरस थ्योरम को फॉलो करते हैं, जो पाइथागोरस थ्योरम को फॉलो करते हैं। एग्जाम्पल के लिए, एग्जाम्पल के लिए अगर ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है तो इसके मान लो मैंने परपेंडिकुलर को तीन लिया, बेस को चार लिया और हाइपोटेनस को पांच लिया, तो ये तीन नंबर, कौन से तीन नंबर? दैट इज थ्री फोर फाइव। ये एक ट्रिपलेट है क्योंकि ये पाइथागोरस थ्योरम को फॉलो कर रहे हैं। चेक करो, तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर इज इक्वल टू पांच का स्क्वायर, क्या आएगा? तीन का स्क्वायर नौ होता है, चार का स्क्वायर सोलह होता है, पांच का स्क्वायर पच्चीस, सोलह और नौ पच्चीस इक्वल टू पच्चीस। तो इसे हम लोग कहते हैं ट्रिपलेट कहते हैं। इसे हम लोग क्या कहते हैं? ट्रिपलेट कहते हैं। तो कभी भी आपके सामने ऐसे कोई कुछ ऐसा कोई डेटा है जिसमें कि राइट एंगल ट्रायंगल की दो साइड गिवन है, तीसरी साइड आपको निकालनी है, तो कभी भी टाइम वेस्ट मत करना पाइथागोरस थ्योरम लगा के, ठीक है। आप सिंपल सा क्या करो, आप इन दोनों नंबर को कैंसिल आउट करो, पर ध्यान रखना किससे कैंसिल आउट कर रहे हो। ये जाएगा नाइन के टेबल में तीन पे, ये नाइन के टेबल में जाएगा पांच पे। आपने इनको डिवाइड किया, ध्यान रखना नाइन से डिवाइड किया। अब क्योंकि थ्री फोर फाइव एक ट्रिपलेट है, तो अगर ये तीन है, ये पांच है, तो ये चार होगा। अब क्योंकि आपने नौ से डिवाइड किया था तो वापस इसमें नौ मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि थर्टी सिक्स आ जाएगा। तो बीसी की लेंथ क्या है? थर्टी सिक्स है। अब मैंने आपसे ये पूछा, बताओ इन रेडियस क्या होता है, तो इन रेडियस का फॉर्मूला आपको पता है कि सर परपेंडिकुलर साइड्स को ऐड कर दो, ये साइड एक्चुअल, एक्चुअल वैल्यू देखनी है वो तो ठीक है, शॉर्ट में निकालने के लिए आपने करा, तो एक्चुअल वैल्यूज जो है जैसे twenty seven thirty six इनको ऐड करो, twenty seven plus thirty six में से हाइपोटेनियस यानी फोर्टी फाइव को माइनस करके दो से डिवाइड कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। समझ गए सभी बच्चे?
कितना आंसर आएगा? आंसर कितना आ जाएगा? दोनों को ऐड कर लेना तो ये हो जाएगा twenty, thirty six, twenty seven, कितना हो गया मेरा, फोर्टी थ्री हो गया, forty three, fifty three, sixty three हो गया, सिक्सटी थ्री, अट्ठारह, नौ हो जाएगा आंसर, नाइन। क्या ये बात क्लियर सभी बच्चों को? तो कभी भी पाइथागोरस थ्योरम पूरी नहीं लगानी है यार, इस तरीके से ध्यान रखना कि अगर आपको दो साइड पता है उनको कैंसिल आउट करो, ठीक है, पहले देखो भाई क्या है, पहले अपने हिसाब से कैलकुलेट करो, देन कनेक्ट कर देना, ठीक है। इमरान थ्री आवर्स की चलती है, अगर आप पूरा सेशन इमरान या कोई भी बच्चा अगर पूरा लाइव नहीं, देखो मैं एक्चुअली इसे बहुत ज्यादा रिकमेंड करूंगा कि ये तीन दिन Geometry को डेडिकेट कर दो, वो मेरी गारंटी है, वो मेरी हेडक है कि क्या उन तीन सेशन में ना आप फोर बड़े आराम से यार एग्जाम में डील कर लोगे क्वेश्चन, उसको लेके आप परेशान मत होना। बस एक काम करना, जब ये तीन सेशन, ये तीन दिन मैं Geometry का marathon करा दूं, उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लेना। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की मैंने एक वीडियो है उसमें सारे पीवाईक्यूज करा रखे हैं Geometry के, उसका लिंक आपको मिल जाएगा टेलीग्राम पे, आप सॉरी इसी चैनल की प्लेलिस्ट पे जाना, पीवाईक्यूज पे जाना, chapter wise PYQs by Raman Tiwari, वहां पर आपको Geometry के सारे पीवाईक्यू दिख जाएंगे। तो ये तीन दिन Geometry करने के बाद आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लेना। और, और जैसे मैंने कहा अगर आप पूरा तीन घंटा लाइव नहीं देख पाते हो, एक दो घंटा, एक घंटा लाइव कर पाते हो, लाइव कर लो, बाद में रिकॉर्डिंग कर लेना, ठीक है। आ, सर नहीं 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 सौम्या, ऐसे नहीं कर सकते। थ्री, वो तो आपने कैलकुलेशन को आसान करने के लिए सौम्या थ्री फोर फाइव में इसको ब्रेक कर दिया था, कैलकुलेशन को आसान करने के लिए, ठीक है सौम्या, सिर्फ कैलकुलेशन को आसान करने के लिए। एग्जैक्टली। और ट्रस्ट मी, देखो Geometry ना, Geometry एक्चुअली बहुत स्कोरिंग होती है एग्जाम में। कई बच्चों का रहता है ना कि सर मेरे को Geometry नहीं आती, देखो यही तो प्रॉब्लम है कि बच्चे Geometry पढ़कर ही नहीं जाते हैं। आप इस बात को समझो, अगर आप देखोगे Geometry के क्वेश्चन उतने डिफिकल्ट नहीं आते हैं cat में जितने की दिए जा सकते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर हम एक एवरेज लेवल का क्वेश्चन भी देंगे ना, वो भी बच्चों से नहीं होने वाला। उसका सबसे बड़ा रीजन है कि बच्चे एग्जाम में मैक्सिमम बच्चे Geometry छोड़ के जाते हैं, कि Geometry पढ़कर ही नहीं जाते। इसी वजह से आपको समझना है कि आप Geometry जरूर पढ़ के जाओ, क्योंकि आपको अपनी रैंक इंप्रूव करनी है ना, तो आपको Geometry और अलजेब्रा ये दो चीजों पे कमांड होनी चाहिए, क्योंकि भैया अरिथमेटिक ना सबका स्ट्रांग है, अरिथमेटिक सबको आता है, सबको आता है अरिथमेटिक, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं, इसका आंसर बताना फटाफट से कि if all the three altitude of a triangle are बारह अठारह बीस then find the in radius. अगर किसी भी ट्रायंगल के तीन ऑल्टीट्यूड हैं बारह अठारह बीस, तो उसका इन रेडियस क्या होगा? मुझे लगता है आपको फॉर्मूला पता है, बड़े आराम से बड़े डायरेक्टली बता सकते हो कि सर देखो अभी ना फॉर्मूलाज पता है तो आपको लगेगा सर ये तो बड़े जल्दी हो रहे हैं, क्योंकि आपको फॉर्मूलाज पता है, ये बात ध्यान रखना। किसी भी ट्रायंगल के तीन ऑल्टीट्यूड है बारह अठारह बीस, हमने क्या फॉर्मूला पढ़ा है, one upon R is equal to one upon H one plus one upon H two plus one upon H three. इसको उठा के सॉल्व कर लेना। देखो सॉल्व वॉल्व आप लोग कर लेना, मैं डायरेक्ट आंसर लिख देता हूं यहां से। एलसीएम वगैरह तो कर लोगे ना आप लोग, एलसीएम वगैरह कैलकुलेशन कर लोगे, आर की वैल्यू नाइनटी बाय सेवनटीन आएगी, ठीक है।
एलसीएम वगैरह तो आप लोग खुद ही कर लेना यार, ठीक है, वो सब आप बेसिक बेसिक कैलकुलेशन है। मेन है ये कि अगर किसी ट्रायंगल के तीन ऑल्टीट्यूड गिवन है, ये कहानी होगी। अगले क्वेश्चन पर आता हूं मैं। ये क्वेश्चन मैं चाहूंगा पहले आप लोग ट्राई करो, इस क्वेश्चन को पहले आप लोग ट्राई करो। आर का कौन सा फॉर्मूला यूज किया, कहां पर यूज किया मैंने? अरे वो कराया नहीं था राइट एंगल ट्रायंगल में आर कैसे निकालते हैं, सुमी वो कराया था ना कि राइट एंगल ट्रायंगल जो होता है, अभी बताया था ना पीछे, अगर एक राइट एंगल ट्रायंगल की ये साइड ए है, ये बी है, ये सी है, तो इन रेडियस कैसे निकालते हैं, A plus B minus C by two, बस वही फॉर्मूला लगाया। एक बार आ, तुमी घोष, हाँ एक बार ना आप आराम से ढंग से एक बार रिवाइज कर लेना। अभिषेक वो भी करा दूंगा, आगे क्वेश्चन है रूट रूट वाले भी, ठीक है। एक बार इसका आंसर बताओ क्या होना चाहिए आप सब बच्चों के हिसाब से, ठीक है। चलो अब जरा मैं भी बात करता हूं, ध्यान से सुनना। देखो अगर मैंने आपके सामने बनाया एक ट्रायंगल, ठीक है, दैट इज ए बी और ये सी हो गया, ठीक। अब यहां पर मैंने बनाया एक ओ पॉइंट मैंने बनाया, ठीक है, ये ओ पॉइंट है, और ओ क्या है, ओ इज द, देखो यहां पर क्या, O is the point of intersection of all the angle bisector. तो मैंने डायरेक्ट नहीं बोला, आपको खुद समझ जाना है कि ओ क्या है, एंगल बाइसेक्टर्स का इंटरसेक्टिंग पॉइंट है, इसका मतलब ओ क्या है आपका, इन सेंटर है। समझ गए? तो एग्जामिनर डायरेक्ट नहीं बोलता, आपको खुद समझ जाना है। तो ओ क्या है आपका, दैट इज इन सेंटर है, ठीक है। अब यहां पर यह कहता है, अब जरा इसको मिला दो, ये ओ हो गया, ठीक है, इसको यहां मिला दो, इसको यहां मिला दो और इसको यहां मिला दो, ठीक है। ये पॉइंट आपका ओ है और क्या क्या है, A E B F C D. अब क्वेश्चन में ये कहता है, वो क्या कहता है, ध्यान से सुनना, कहता है कि A O upon O D, A O upon O D, ध्यान से देखो हम लोग क्या करते हैं ऐसे में, क्या बोलते हैं, ये वाली साइड ए है, राइट, मान लो ये वाली साइड बी है और ये वाली साइड क्या आपकी सी है। तो ये कहता है ए ओ अपॉन ओ ई। अभी अभी मैंने क्या बताया था कि एंगल, तो in centre, in centre angle bisector को किस रेशो में डिवाइड करता है, तो ए ओ अपॉन ओ ई क्या होगा, ए से जाने वाली दोनों साइडें that is B and C, इसको ऐड कर दो, यानी कि बी प्लस सी अपॉन जो ए ई एंगल बाइसेक्टर उसका बेस क्या है, ए, यानी ए, इसकी वैल्यू क्या गिवन है क्वेश्चन में, सेवन अपॉन सिक्स। अच्छा आगे CO upon OD, CO upon OD, तो इसकी बात कर रहा है सीओ अपॉन ओडी, तो सी से जाने वाली जो दोनों साइडें हैं, सी से जाने वाली दोनों साइडें क्या है, ए और बी, यानी कि A plus B upon C and that is equal to question में गिवन है five upon three, five upon three given है।
अब यहां पर एक बात समझो, आप एक बात को सुनो ध्यान से। ऊपर वाला रेशो क्या बोल रहा है, ध्यान से सुनना मेरी बात को। ऊपर वाला रेशो ये कह रहा है कि अगर ए की वैल्यू सिक्स है तो बी प्लस सी की वैल्यू सेवन है, यानी इस रेशो के हिसाब से मेरे ट्रायंगल की तीनों साइडों का सम कितना है, मेरे ट्रायंगल की तीनों साइडों का सम कितना आ रहा है, दैट इज सात और छह तेरह, यानी कि थर्टीन। और इस वाले रेशो के हिसाब से, यानी ये वाला जो नीचे रेशो है उसमें क्या लिखा है, ए प्लस बी की वैल्यू अगर पांच, अगर मैं कंपेयर करूं, अगर मैं रेशो वाइज कंपेयर करूं तो ए प्लस बी की वैल्यू पांच है तो सी की वैल्यू तीन है, यानी इस वाले रेशो के हिसाब से तीनों साइडों का सम कितना आ रहा है, आठ आ रहा है। कितना आ रहा है, आठ आ रहा है। पर भाई ये बात तो गलत है, ratio wise, ratio wise data अलग हो सकता है, बट एक्चुअल में भाई तीनों साइडों का सम तो सेम होना चाहिए ना, ट्रायंगल की तीनों साइडों का सम सेम होना चाहिए। इस वाले रेशो के हिसाब से एबीसी कितना है तेरह, इसके हिसाब से एबीसी कितना है आठ है, जबकि सम इनका सेम होना चाहिए। तो आप क्या करोगे, आप ये वाला जो फ्रैक्शन है ना थर्टीन और एट को सेम बनाना है, तो इस वाले फ्रैक्शन को ऊपर नीचे कितने से मल्टीप्लाई कर दो, आठ से। कितने से मल्टीप्लाई किया, आठ से, राइट। इस चीज को समझना। तो मैंने क्या बोला भाई, इस वाले फ्रैक्शन के हिसाब से ट्रायंगल की तीनों साइडों का सम कितना आ रहा है, सात और छह कितना आ रहा है, दैट इज तेरह, और इसके हिसाब से पांच और तीन कितना, आठ आ रहा है, जबकि सम सेम होना चाहिए। तो सम सेम करने के लिए क्या करोगे, इसमें ऊपर नीचे आठ आठ इंटू कर दो, है ना, क्योंकि थर्टीन में एट इंटू करोगे ना सम में, तब बनेगी बात। तो ये कितना हो गया देखो, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स और ये हो जाएगा सिक्स एट जा फोर्टी एट हो जाएगा। और ये वाला जो फ्रैक्शन है इसमें ऊपर नीचे थर्टीन थर्टीन इंटू कर दो, तो ये कितना हो जाएगा थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव और ये हो जाएगा थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन। अब देखो सम फिफ्टी सिक्स और फोर्टी एट को ऐड करो, फिफ्टी सिक्स फोर्टी एट को ऐड करोगे आपका आंसर आएगा एक सौ चार, और अगर आप सिक्सटी फाइव और थर्टी नाइन को ऐड करोगे आपका आंसर आएगा एक सौ चार। यानी अब जो फ्रैक्शन है इसके हिसाब से एबीसी का सम एक सौ चार, एक सौ चार, मतलब अब फ्रैक्शन सही है, अब फ्रैक्शन बिल्कुल ठीक है। तो अब आप डायरेक्ट कंपेयर कर दो, कैसे डायरेक्ट कंपैरिजन करूं तो ए की वैल्यू कितनी है फोर्टी एट, यानी ए की वैल्यू क्या है दैट इज फोर्टी एट। यहां से सी की वैल्यू कितनी है, सी की वैल्यू कितनी है थर्टी नाइन। अच्छा तीनों का सम एक सौ चार है, तीनों का सम एक सौ चार है, राइट, तीनों का सम क्या है एक सौ चार है। कहीं से भी कर सकते हो या यहां से कर लो कि बी प्लस सी कितना था फिफ्टी सिक्स था, अब फिफ्टी सिक्स में से सी है थर्टी नाइन, तो बी कितना होगा, तो बी जाहिर सी बात है सेवनटीन होगा। या सिंपल सा बोल दो तीनों साइडों का सम एक सौ चार है, अगर ये फोर्टी एट है थर्टी नाइन है, तो एक सौ चार में से फोर्टी एट और थर्टी नाइन को माइनस करो सत्रह आएगा। मतलब आपकी तीनों साइडें इस रेशो में, इस रेशो में। अब मैंने आपसे क्या पूछा था, मैंने आपसे पूछा बताओ बी ओ अपॉन में ओ एफ क्या होगा, है ना। तो बी से जाने वाली दोनों साइडें, विच इज बी से जाने वाली दोनों साइडें कौन है, ए और सी। तो ए और सी को ऐड कर दो, मतलब कि फोर्टी एट प्लस थर्टी नाइन और डिवाइडेड बाय, डिवाइडेड बाय ये, क्योंकि जो आपका बी ओ ओ एफ है यानी जो बी एफ एंगल बाइसेक्टर है वो ए सी के ऊपर है, तो अपॉन में आएगा क्या, that is B which is 17। दोनों को ऐड करो कितना आएगा, 48 में 9 ऐड करोगे कितना हो जाएगा आपका, दैट इज, uh, 57, 57, 30, 87 बाय 17 आंसर आएगा इसका। समझे बात सभी बच्चे, आई बात समझ में? डन है, डन है, डन है। आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। एक और बढ़िया सा क्वेश्चन देखते हैं यार, एक और बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन देखते हैं, ये वाला। A circle, a circle is inscribed in a triangle. Sir LOD कह सकते हो, एलओडी 2 में ले जा सकते हो आप लास्ट क्वेश्चन को। देखो मेन है कि सारे क्वेश्चन एग्जाम ओरिएंटेड है यार, ठीक है, आप ऐसा समझ के चलो सारे के सारे क्वेश्चन एग्जाम के पॉइंट से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन है मेरा, a circle is inscribed in a triangle ABC, it touches the side AB BC C A at point P Q R respectively. BC की लेंथ 15 है, ये 11 है, ये 4.5 है, तो बताओ इन रेडियस क्या होगी। अब, अब आप मेरी बात को सुनना, एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट सा रिजल्ट है वो सुन लो। जगह खाली है कहीं पर, एक ना बड़ा ही इंपॉर्टेंट सा रिजल्ट है वो आप सुनना। देखो एक रिजल्ट है बहुत ही प्यारा सा, वो आप सुनना। यही मेरा कहना है, कुछ ना आपको रिजल्ट डायरेक्ट पता होने चाहिए, कुछ रिजल्ट आपको डायरेक्ट पता होने चाहिए, क्योंकि एग्जाम में ना इतना टाइम पास नहीं होता कि आप बैठ करके पूरा स्ट्रक्चर बना रहे हो फिर सॉल्व कर रहे हो। ये सब क्वेश्चन बड़े सेलेक्टेड क्वेश्चन एग्जाम के, राइट। जो मैं कह रहा हूँ ना, ये जो मैं कह रहा हूँ कि कुछ बच्चे हैं जिन्होंने प्लस बैच में मेरे से Geometry पढ़ी और वो mock test में शायद ही कोई क्वेश्चन छोड़ते हैं, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे डायरेक्ट रिजल्ट उन्हें टिप्स पे याद है। तो एग्जाम में ऐसे मतलब mock test में ऐसे देख के, बस देख करके टिक लगा देते हैं वो लोग आंसर्स पे, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। चलो अब करें, बात करें, ध्यान से सुनना मेरी बात को। देखो अगर मैंने आपके सामने बनाया एक ट्रायंगल, ठीक है, अगर मैंने आपके सामने, और ये ट्रायंगल कैसा भी, देखो अगर कोई ट्रायंगल स्पेशल होगा, इक्विलैटरल, आइसोसेलेस, तो मैं बोलूँगा। अगर मैं एक ट्रायंगल बोल रहा हूँ तो दैट मींस कोई भी रैंडम सा एक ट्रायंगल है। देखो इसके अंदर मैंने क्या करा, एक सर्कल बनाया, इसके अंदर मैंने क्या करा, एक बना दिया सर्कल, ठीक है। अब आपको ये बात पता है क्या, जैसे मान लो सर्कल का ये तो हो गया आपका सेंटर हो गया, ठीक है। अब आपको पता है जैसे मान लो सर ये एबीसी नाम का सर्कल है, ठीक है, ये पॉइंट क्या है सर पी, ये पॉइंट क्या है क्यू, और ये पॉइंट क्या है आपका आर है, ये पॉइंट पी क्यू आर है।
अब सर होता क्या है ऐसे में, हमें पता है कि सर अपने को एक बात पता है क्या, कि सर किसी भी पॉइंट से, किसी भी पॉइंट से जो दो टेंजेंट बनाए जाते हैं वो इक्वल लेंथ के होते हैं, इक्वल लेंथ के होते हैं। मतलब सर अगर ये एक्स है तो ये भी एक्स होगा। सिमिलरली सर ये अगर वाई है तो ये वाली लेंथ भी क्या होगी, वाई होगी। एंड सर ये वाली लेंथ अगर आपकी जेड है तो ये वाली लेंथ भी क्या होगी आपकी, जेड होगी। और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, इसको आप ध्यान रखना सीधा सीधा, ठीक है, कि सर ये वाली लेंथ अगर, अगर ये एक्स है तो ये एक्स, ये वाई है तो ये वाई, ये जेड है तो ये जेड होगा, ठीक है। अच्छा, तो इस ट्रायंगल का, इस ट्रायंगल का सेमी पेरीमीटर क्या आएगा? सेमी पेरीमीटर होगा कि सर तीनों साइडों को ऐड करके दो से डिवाइड करो। जैसे सर ये वाली साइड क्या है, पहली साइड है एक्स प्लस वाई, है ना, ए बी साइड क्या है एक्स प्लस वाई, दूसरी साइड क्या है सर वाई प्लस जेड, तीसरी साइड क्या है सर जेड प्लस एक्स। अगर आप इसको डिवाइड करोगे सर दो से तो आपका आंसर क्या आएगा, दो एक्स है, दो वाई है, दो जेड है, तो सीधी बात है sir X plus Y plus Z आएगा। राइट है जी बात, सही बात है। अब आगे सुनो, एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होगा? कितने बच्चों को हीरोन्स फॉर्मूला पता है फटाफट से चैट में बता दो, कितने बच्चों को हीरोन्स फॉर्मूला पता है? हीरोन्स फॉर्मूला पता है सभी बच्चों को? हीरोन्स फॉर्मूला होता है कि अगर किसी ट्रायंगल की तीन साइड है ए बी सी, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, that is under root S, फिर उसके बाद S minus A, S minus B, S minus C. तो यहां पर पहले आप एस लिखोगे, that is X plus Y plus Z. फिर आप खुद देखो, जब आप एस यानी कि X plus Y plus Z में से पहली साइड, मान लो ये पहली साइड है, है ना, अब सेमी पेरीमीटर में से आप क्या करते हो, साइड्स को माइनस करते हो। अब जैसे साइड है, अगर आप x plus Y plus Z which is semi perimeter, इसमें से माइनस करोगे एक्स प्लस वाई को, तो एक्स वाई से एक्स वाई कट जाएगा, क्या बचेगा, जेड बचेगा, है ना। सिमिलरली वाई प्लस जेड को X plus Y plus Z में से माइनस करोगे, एक्स बचेगा, यहां से क्या बचेगा, वाई बचेगा, तो इन शॉर्ट क्या बचेगा, एक्स वाई जेड बचेगा। तो ये होगा एरिया ऑफ ट्रायंगल। क्या होगा एरिया ऑफ ट्रायंगल, तीनों साइडों को ऐड किया एंड देन मतलब जो एक्स वाई जेड थे इनको ऐड करके सीधा से यहां पे लिख दिया एक्स वाई जेड लिख दिया। अच्छा, कई बच्चों ने फॉर्मूला बुक कर रखी है क्या? जो मैंने फॉर्मूला बुक शेयर करी थी वो कर रखी है क्या कई बच्चों ने? अब सेकंड मुझे पता है area of triangle is equal to होता है आर इंटू एस होता है, ठीक है। Area of triangle is basically what, sorry, area of triangle is R into S होता है। अच्छा, लग रहा है मुझे कई बच्चे जो आंसर कर रहे हैं ना कई चीजों के, तो फीलिंग आ रही है मुझे, अच्छी बात है। Area of triangle is R is area of triangle upon this, तो आर क्या हो जाएगा, area of triangle which is X plus Y plus Z, और यहां पर क्या आ जाएगा एक्स वाई जेड, और अपॉन में क्या आएगा, that is S for semi perimeter which is X plus Y plus Z. अब आप खुद देखो, मेरी बात को सुनना, जैसे कि अगर आपके सामने अंडर रूट वाई है और अपॉन में वाई है, तो आपको पता है ना कैंसिल आउट करके वन अपॉन रूट वाई हो जाएगा, है ना, under root y upon y मतलब वन अपॉन रूट वाई हो जाएगा। तो भाई अगर आप इस चीज पे ध्यान दें कि ये जो लिखा ना अंडर, इस पे ध्यान दो बस, x plus y plus z root में है, ये बिना रूट के है, तो ये इसको काटेगा तो आर की वैल्यू क्या आएगी, देखो एक्स वाई जेड तो रूट में ही रहेगा, एक्स वाई जेड आपका रूट में ही रहेगा और अपॉन में भी रूट में आ जाएगा, x plus y plus z आ जाएगा। तो इन शॉर्ट इन रेडियस क्या होगी आपकी कि भाई तीनों को मल्टीप्लाई करो एक्स वाई जेड को और अपॉन में तीनों को उठा के ऐड कर दो। इसको आप डायरेक्ट ध्यान रखना, मैं शेयर कर दूं, कोई नहीं, टेलीग्राम ग्रुप पे मैं शेयर कर दूंगा। क्या ये बात क्लियर है सभी बच्चों को? क्या ये बात क्लियर है? मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, परेशान मत हो कोई भी बच्चा, यही सब बातें उसमें लिखी होंगी, लेकिन पहले सुन लेना, ठीक है। अब आप देखो, अब जो क्वेश्चन मैंने आपको दिया, ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत हल्का सा क्वेश्चन है। कैसे सर? देखो ये एरिया ऑफ ट्रायंगल, ये ट्रायंगल बनाया मैंने एबीसी नाम का, ए बी सी, ठीक है, एक सर्कल बना दिया, बना दिया जी। उसके बाद A B B C C है। अब जो आपका ए बी है, ए बी इसको पी पे टच कर रहा है और बी सी क्यू पे टच कर रहा है और ये आर पे टच कर रहा है, ठीक है। बी सी की लेंथ कितनी है, तो आप कहोगे कि सर ये जो बी सी है इसकी लेंथ दे रखी है क्वेश्चन में पंद्रह, और सी ए की लेंथ कितनी है, तो सर ये वाली लेंथ है ग्यारह, और सर यहां पर ए आर की लेंथ फोर पॉइंट फाइव है। ए आर नहीं, ये गलत लिख दिया मैंने, ए आर क्यों लिखा फिर मैंने, हम्म, वैसे चलो ठीक है, गलत नहीं है, वैसे मुझे ए पी लिखना था उस टाइम पे, शायद मैं ए पी लिखना चाह रहा हूं। तो ए पी की लेंथ फोर पॉइंट फाइव है। अब आपको पता है कि सर जो एपी की लेंथ होगी वही ए आर की लेंथ होगी, यानी ये फोर पॉइंट फाइव है तो सर ये भी फोर पॉइंट फाइव है। अब ये पूरी लेंथ कितनी है, ग्यारह, ग्यारह में से ये अगर फोर पॉइंट फाइव है तो आरसी क्या होगा आपका, आरसी ग्यारह में से फोर पॉइंट फाइव माइनस कर दो, यानी कि सिक्स पॉइंट फाइव होगा सर, राइट, सिक्स पॉइंट फाइव होगा ये, ठीक है। अगर सर ये सिक्स पॉइंट फाइव है तो सर किसी भी पॉइंट से दो टेंजेंट इक्वल लेंथ के होते हैं, तो सर ये सिक्स पॉइंट फाइव तो ये भी सिक्स पॉइंट फाइव। अब सर पंद्रह में से अगर आप सिक्स पॉइंट फाइव माइनस करोगे तो सर एट पॉइंट फाइव आएगा, कितना आएगा, एट पॉइंट फाइव आएगा, तो ये भी एट पॉइंट फाइव। अब कहने का मतलब ये है आपको बेसिकली जो आपको फॉर्मूला पता है, जो अभी मैंने आपको बताया था, उसमें वो एक्स वाई जेड क्या होता था, जैसे एक सर्कल मैंने बनाया तो ये होता था ना, जैसे ये एक्स है, ये वाई है, है ना, और जैसे, अ, ये आपका जेड है, तो यहां पर एक्स वाई जेड क्या है, अगर मैं उस फॉर्मूले के हिसाब से आऊं four point five, six point five, eight point five. तो अगर आपको यहां पर इन रेडियस निकालनी है तो सीधा सा फंडा क्या होगा, under root four point five into six point five into eight point five, right, और अपॉन में तीनों को ऐड कर देना, यानी four point five plus eight point five plus six point five आपका आंसर आ जाएगा। मैं यहीं पर ही छोड़ रहा हूं यार, मैं बात को यहीं पर छोड़ रहा हूं, ठीक है, आप लोग कर लेना ये सब। तीनों को ऐड करोगे तो आठ हो छह चौदह, चौदह और पांच उन्नीस, बीस, ट्वेंटी पॉइंट फाइव हो जाएगा। बाकी की यार कैलकुलेशन आप लोग कर लेना, ठीक है।
तीनों ऐड हो जाएंगे तो यहां पर कितना आ जाएगा, 20.5 हो जाएगा, ठीक है। ये कैलकुलेशन वगैरह बात करना, वो एग्जाम में जैसा क्वेश्चन आएगा वो तब का तब देख लेंगे, ठीक है। तो बेसिकली तीनों को ऐड करना है, 4.5 प्लस 8.5 प्लस 6.5, ठीक है जी। बात के लिए चलेगा ना यार, एग्जाम में जब आएगा तो वो क्या नंबर देंगे उस टाइम कैलकुलेट आप कर लेना, अभी अपन टाइम वेस्ट नहीं करेंगे इस चीज में, ठीक है। नहीं ये मैंने ऐसे रैंडम से नंबर लिखे थे, मुझे भी नहीं पता अभी तो कैलकुलेट करके क्या आएगा, ठीक है। प्रिया का कहना है 3.57 आ रहा है, चलेगा। आ, किसी बच्चे ने बोला, जैसे आ, कविता आपने बोला सर रिपीट करने के लिए, आ, तो कविता आप इस बात को समझना कविता कि आपको ये बात ध्यान रखनी है, जो भी मैंने आपको डेरिवेशन बताई थी ना कविता, उसको देखो, उसमें जो मैंने कहाँ गई वो डेरिवेशन, हाँ इसमें मैंने कविता ये बोला था कि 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 ये दो चीजें, कि ये दोनों लेंथ आपस में इक्वल होते हैं क्योंकि किसी भी पॉइंट से दो टेंजेंट इक्वल होते हैं, एक्स एक्स होंगे, तो एक एक्स पे सर्कल मार दो। किसी भी एक पॉइंट से दो टेंजेंट इक्वल होते हैं यानी कि ये दोनों जेड जेड होंगे, किसी भी एक जेड पे सर्कल मार दो। एंड इसी तरीके से किसी भी एक पॉइंट से अगेन किसी भी एक पॉइंट से दो टेंजेंट इक्वल होते हैं, इस पे एक वाई मार दो। तो ये एक्स वाई जेड ये वैल्यूज होती हैं जो भी मैंने ऐसे ना सर्कल मार दी, ये एक्स वाई जेड होते हैं आपके। तो ऐसे में इन रेडियस कैसे निकालते हैं, that is under root X Y Z upon में under root X plus Y plus Z, ठीक है। कविता फॉर्मूले को याद रखेंगे कैसे? कुछ नहीं है, फॉर्मूला पढ़ना है और फॉर्मूला पढ़ने के जस्ट चार मिनट बाद ना आपको दो गिलास पानी पीना है। तो ये एक बहुत बेहतरीन शॉर्टकट होता है, इससे आपको फॉर्मूले याद हो जाते हैं, ठीक है। तो ये काम पे आपको ध्यान देना है। ऑब्वियसली मजाक कर रहा हूं मैं, कहीं सच में पानी पी रहे हो बैठ बैठ के, ठीक है। आ, मुद्दे पे आते हैं। प्रैक्टिस करनी है मेरे भाई, प्रैक्टिस करते रहो करते रहो, चीजों को देखते रहो, अपने आप याद हो जाता है, ठीक है। हाँ लेकिन वो चार मिनट ही होने चाहिए, अगर चार के चार मिनट पंद्रह सेकंड हो गए ना तो वो काम नहीं करेगा, ठीक है। एग्जैक्ट चार मिनट में, और एक भी बार मिस नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलो, in the given figure P Q R S is a rectangle, P Q की वैल्यू है 11, पी एस की वैल्यू है 60, तो इसके लिए आपको फिगर बनानी पड़ेगी। मैं ऑब्वियसली मुझे पहले आपको फिगर बना के देनी होगी। तो कहता है एक ट्रायंगल है पी क्यू आर एस नाम का, तो पहले तो भैया ये एक ट्रायंगल हो गया पी क्यू आर एस नाम का, ठीक है। ये एक ट्रायंगल है आपका पी क्यू आर एस नाम का, ये पी क्यू आर एस, तो ये है पी, ये है क्यू, ये है आर, ये है एस। इसमें मैंने बोला पी क्यू इज ग्यारह, ठीक है, P S is sixty, find the length of A B, right. A B क्या है पहले वो सुन लेते हैं। यहां पर एक्चुअली एक है आपका ये हाइपोटेनस, ये 90 डिग्री है, 90 डिग्री, ठीक है। तो यहां पर एक सर्कल है, ठीक है, यहां पर एक सर्कल आपको देखने को मिल रहा है और यहां पर आपको एक सर्कल यहां पर देखने को मिल रहा है, ठीक है, ये है। अब आपको बताना है कि भाई ये वैल्यूज क्या होंगी। ठीक है, देखो तो देखो तो अगर ये रेक्टेंगल है, सबसे पहली बात सर, अगर ये रेक्टेंगल है तो सर अगर पी क्यू ग्यारह है तो सर ये भी ग्यारह होगा क्योंकि ऑपोजिट साइड इक्वल होती है। सर ये सिक्सटी है तो सर ये भी सिक्सटी होगा, सर ये सिक्सटी तो ये सिक्सटी होगा। ठीक है, अच्छा ए बी का ये भी तो मुद्दा है, ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है। ठीक है, ये पॉइंट ए ये पॉइंट बी। तो यहाँ पे आ, नहीं ये ए बी है जो जहाँ पे टच कर रहे हैं। ठीक है, तो आपने बोला सर देखो पहले तो ना एक, एक तो यार ये ट्रिपलेट ना जरा नो स्क्रीनशॉट ले लेना आप लोग अगर लेना है। ये मैंने सारे ट्रिपलेट लिख रखे हैं, ये सारे ट्रिपलेट है, थ्री फोर फाइव एक ट्रिपलेट है, पांच बारह तेरह, सात चौबीस पच्चीस, आठ पंद्रह सत्रह, nine forty forty one, eleven sixty sixty one, ये सारे के सारे ट्रिपलेट्स हैं जो आपको टिप्स पे याद करने हैं। ठीक है, ये सारे ट्रिपलेट्स हैं, इनको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। अब अगर आपको ट्रिपलेट पता है तो आप पाइथागोरस थ्योरम नहीं लगाते, आपको सीधा पता है सर ये इलेवन है, ये सिक्सटी है, तो जो ये अपनी लेंथ होगी यहां पर मैं बना देता हूं हम्म, कि सर ये इलेवन है, ये सिक्सटी है, तो ये कितना होगा, सिक्सटी वन होगा। तो सर अगर आपने इसके अंदर एक सर्कल बनाया है, ठीक है, तो सर इस सर्कल की जो रेडियस होगी वो क्या होगी, क्योंकि सर ये राइट एंगल ट्रायंगल है, तो सर रेडियस हो जाएगी आपकी eleven plus sixty minus sixty one divided by two, यानी कि सर रेडियस कितनी आ जाएगी आपकी, पांच आ जाएगी। रेडियस कितनी आ गई, पांच। अब देखो, अब वो डेरिवेशन वाला पार्ट यहां पर यूज होगा, अब वो डेरिवेशन वाला पार्ट यूज होगा जो मैंने राइट एंगल ट्रायंगल में बताया था। देखो ये सेंटर इन रेडियस पांच है, तो सेंटर से ये यहां पर, क्योंकि सर्कल पे जो लाइन जाती है टेंजेंट, तो सर ये टेंजेंट हो गया, इसको यहां ले आओ, ठीक है सर ये टेंजेंट हो गया। तो सर अगर ये पांच है, क्योंकि रेडियस पांच है, ये पांच है, तो सर ये वाली लेंथ कितनी होगी, ये वाली लेंथ पांच होगी सर। इसी तरीके से सर ये वाली लेंथ भी कितनी होगी, पांच। देख रहे हो डेरिवेशन वाली बात यूज हुई ना, जो मैंने आपको डेरिवेशन में बताया था राइट ट्रायंगल में। सिमिलरली, सिमिलरली कि सर यहां पर अगर बात करें, सर ये सेंटर है, सर ये लेंथ कितनी होगी, पांच होगी। सर ये लेंथ क्या होगी, पांच होगी, क्योंकि इन रेडियस पांच है, तो सर ये भी पांच, ये भी पांच, है ना, ये पांच और ये पांच। ओके जी, बात क्लियर सभी को, राइट। अब ये पूरी लेंथ कितनी है, सिक्सटी, तो भाई अगर ये पांच है तो ये कितना होगा, सिक्सटी में से पांच माइनस करना है, है ना, सिक्सटी में से पांच माइनस करना है। पता रखिए ना, मैंने आप सबको शॉर्ट ट्रिक बताई है सिक्सटी में से पांच माइनस करने की, कि सबसे पहले हमें ऐसे सिक्सटी लाइनें बनानी है और फिर उन सिक्सटी लाइनों में से पांच लाइनें काटनी है, फिर बची हुई लाइनें काउंट करो, बहुत जल्दी आंसर आता है इससे। लेकिन ये शॉर्ट ट्रिक सिर्फ आपके और मेरे बीच में रहनी चाहिए, किसी को बताना मत, ओके। तो खैर यहां पर ये कितना है मेरा, दैट इज ए सिक्सटी था, ठीक है, और ए बी की लेंथ आपको बतानी है। तो ये पूरी लेंथ कितनी है? 60, तो ये वाली लेंथ कितनी हो जाएगी आपकी? 55 हो जाएगी। ओके, ये लेंथ कितनी होगी आपकी? 55 हो गई। तो एक बार इस पे ध्यान देना, थोड़ा सा गौर फरमाना इस चीज पे कि 60 को पहले थोड़ा मैं नीचे लिख देता हूँ, ठीक है। 60 को पहले मैं यहाँ लिखता हूँ, ये पूरी लेंथ आपकी 60 है। ओके, तो 60 में से 5 है, तो ये ब्लू कलर से जो मैं शेड कर रहा हूँ ये कितना हो जाएगा आपका? 55 हो जाएगा। कितना हो गया? 55 हो गया, राइट। और ये लेंथ पूरी क्या थी? अच्छा, ये पूरी लेंथ कितनी है? 11 है। ये वाली पूरी लेंथ कितनी है? दैट इज 11। अगर ये 5 है तो ये वाली लेंथ कितनी हो जाएगी आपकी? दैट इज 6 हो गई, ये वाली लेंथ 6। अब एक बात बताओ, अगर ये वाली लेंथ आपकी 6 है, ठीक है, वैसे तो 11 11 से काम बन जाएगा, मेरे को 55 पे जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये 6 है तो ये वाली लेंथ भी क्या होगी, क्योंकि किसी भी एक पॉइंट से, किसी भी एक पॉइंट से दो टेंजेंट इक्वल लेंथ के होते हैं, तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये वाली लेंथ 6 है तो ये भी क्या होगी, 6 होगी। इसी तरीके से 5 है, अगर ये 6 है, अगर ये 6 है, ठीक है, अगर ये लेंथ 6 हो गई आपकी, ये वाली लेंथ अगर 6 है, क्योंकि पूरी लेंथ तो 11 है ना, ये पूरी लेंथ कितनी है, 11 है, अगर ये 6 है तो ये वाली लेंथ भी क्या होगी, 6 होगी। तो अब आप एक सीधी सी बात अगर ध्यान दो तो ये जो लाइन आपको दिख रही है दैट इज पी, फिर यहां पर एक पॉइंट है ए, यहां पर एक पॉइंट है बी और यहां पर एक पॉइंट है आर। तो बी आर 6 है, पी ए 6 है और पूरी की पूरी पी आर लेंथ कितनी आई थी आपकी, 61 आई थी। तो ए बी की लेंथ कितनी हो जाएगी, दैट इज 61 माइनस 6 माइनस 6, यानी कि 49 होगी। क्या ये बात समझ आई सभी बच्चों को? क्या ये बात क्लियर है? उम्मीद कर सकता हूं मैं, फटाफट से बता देना। ये 55 की जरूरत नहीं थी, 55 निकालने की जरूरत नहीं थी, है ना, 55 की जरूरत नहीं है निकालने की, 55 निकालने की आपको बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ठीक है, आपको 55 निकालने की जरूरत नहीं थी, बल्कि आप सीधा सीधा यहां पर बोल सकते थे कि सर ये वाली लेंथ, ठीक है, कि सर देखो ये पूरी लेंथ कितनी है, 11 है, पूरी लेंथ कितनी है, 11 है, तो सर ये 5 तो ये 6, तो सर ये भी कितना होगा, 6, सर ये 5 तो ये 6, और सर ये भी कितना होगा, 6 होगा। अब देखो पूरी की पूरी पी आर लेंथ कितनी है, क्योंकि पी क्यू आर के हिसाब से पी आर लेंथ कितनी है, 61 है। अब 61 में से अगर आप ये 6 6 माइनस कर दो, यानी पी ए और, अ, पी ए और आर बी हटा दो, तो ए बी की लेंथ आएगी विच इज 49। डन है, बात क्लियर? हाँ, 55 माइनस 6 भी कर सकते थे, कर सकते थे, 55 माइनस 6 भी आप कर सकते थे। सही है थॉट कि सर यहां पर ये एक काम ये भी तो कर सकते हो सर कि पूरी की पूरी ए आर की लेंथ 55 हो जाएगी और सर ये वाली लेंथ 6 है तो 49 आ जाएगा। सर 69 कहां से है? पाइथागोरस थ्योरम लगाई थी यार, क्वेश्चन में गिवन था ना, क्वेश्चन में गिवन तो था क्या कि ये था ना पी क्यू आर एस, इसमें ये कितना था 11 और ये था 60, तो ये पाइथागोरस थ्योरम के हिसाब से ट्रिपलेट याद होने चाहिए ना, 11 60 और 61 एक ट्रिपलेट होता है, 11 60 61 एक ट्रिपलेट है, तो उसके बेसिस पे पी आर की लेंथ 61 है।
कराऊंगा मैं रंजन, कराऊंगा। बात क्लियर है सभी बच्चों को? राइट, आगे बढ़ते हैं। चलो काफी हो गया इस पर डिस्कशन, है ना सर? सिक्स पॉइंट ए, हाँ जी हाँ जी, ए पॉइंट तक यार। देखो ना ये सर्कल है ना, आप देखो ये सर्कल है। अब इस सर्कल पे अगर आप देखो, ये सर्कल पे इस पॉइंट से यहीं तो दो टेंजेंट होंगे, यहीं तो दो टेंजेंट होंगे, यानी ये क्या बोलूं इसको मैं, कुछ नाम दे दूं, के नाम दे देता हूं, यानी पी के और पी ए, ये दोनों सिक्स सिक्स होंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन है यार बड़ा अच्छा सा, एक बार इसका आंसर बताना, और ये भी अनडाउटेडली बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है। तो एक बार आप बताएं इसका आंसर क्या होना चाहिए। A circle is inscribed inside the triangle, और ठीक है, हालांकि इसको डायरेक्ट ध्यान रखना, अभी मैं बताऊंगा, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। और इस पे एक, एक बात आएगी जो कि direct as a direct result आप उसको बोल सकते हो, ठीक है, वो अभी अपन देखेंगे। देखो क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, क्वेश्चन ये कह रहा है a circle is inscribed inside the triangle ABC, ठीक है जी। पहले एक ट्रायंगल बना लो यार एबीसी, और उसके अंदर एक सर्कल को डाल दो, A B B C C A are of length this this this, a line is drawn, ठीक है। देखो ये यहां पर मैंने बना दिया एक ट्रायंगल एबीसी और उसके अंदर मैंने डाल दिया एक सर्कल, ठीक है। उसके अंदर मैंने क्या करा, इसके अंदर मैंने डाल दिया एक सर्कल, ओके। आ, ये हो गया आपका ट्रायंगल एबीसी, और जिसमें ए बी की लेंथ कितनी आपकी, बारह, छः और सत्रह, ठीक है। तो हो गया ए, ये बी और ये सी। आगे क्या कहता है, बारह छः सत्रह, चलो वो तो देख लेंगे। फिर कहता है a line is drawn such that it intersect the side A B and A C at P Q. अब एक लाइन आपको बनानी है और वो लाइन इस तरह की लाइन है, एक लाइन आपको बनानी है जो कि ए बी और ए सी को पी क्यू पे टच करे और साथ कट करे और साथ ही साथ वो सर्कल को टच कर रही है। तो एक ऐसी लाइन बनानी है, जैसे कि मैंने एक लाइन बनाई, ये लाइन सर्कल को टच करनी चाहिए। जैसे यहां पर देखो सर्कल को टच किया इस लाइन ने, तो इस लाइन ने यहां पर क्या किया, सर्कल को किया टच और इनको काटते हुए निकल गई, ठीक है। इसको इन दो पॉइंट पे काटा और ये दो पॉइंट क्या आपके, दैट इज पी और ये पॉइंट क्यू है। तो मैंने आपसे पूछा पेरीमीटर बताओ ए पी क्यू का क्या होगा, ए पी क्यू का पेरीमीटर क्या होगा। अब मेरी बात को सुनना ध्यान से, देखो हालांकि या चलो पहले बात करते हैं, इसमें क्या गिवन है, that is A B, A B, A B, A B. A B की लेंथ बारह है, ठीक है। ए बी की लेंथ मैंने आपको ये जो पूरी की पूरी ए बी की लेंथ है ये बारह है, और बी सी, बी सी की लेंथ कितनी है, बी सी की लेंथ है दैट इज सिक्स, और ए सी की लेंथ क्या है, ए सी की लेंथ है आपकी दैट इज सेवनटीन है। ये लेंथ क्या आपकी सेवनटीन है, राइट पलक। तो यहां पे अगर मैं बात करूं, अगर मुझे इसकी पेरीमीटर बताना है, बेसिकली ए पी क्यू, भाई ए पी क्यू का पेरीमीटर क्या होगा ये मुझे बताना है। आप एक छोटी सी बात सुनना, ध्यान से मेरी बात को समझना और सुनने की कोशिश करना। देखो सबसे पहली बात तो सर्कल जिन पॉइंट पे इनको टच कर रहा है ना, इस पॉइंट को कुछ नाम दो, जैसे कि एस हो गया, ये पॉइंट आपका मान लेते हैं एस हो गया और ये पॉइंट आपका टी हो गया। अब आपको पता है कि सर किसी भी एक पॉइंट से जब दो टेंजेंट बनाए जाते हैं तो वो इक्वल लेंथ के होते हैं। मतलब कि सर देखो पी पॉइंट से ना एक ये टेंजेंट है पी एस और सर एक ये टेंजेंट है, इसको भी कुछ नाम दे ही दो सर, इसको आर नाम दे दो। तो सर यहां पर ये जो है ना पी एस, ये पी आर के इक्वल है। एंड सर अगर आप देखोगे क्यू टी, ऐसी क्यू टी वाली जो लेंथ है, ऐसी सर ये जो क्यू टी वाली लेंथ है ये इस वाली लेंथ के इक्वल है, ये दोनों लेंथ इक्वल है, राइट है जी बात, ये दोनों लेंथ आपस में क्या है, इक्वल है। तो एक बात समझना, बहुत ही अच्छा सा, हालांकि आंसर बहुत सिंपल सा है, ठीक है ना, बहुत सिंपल सा आंसर है इसका, लेकिन थोड़ा सा समझने का खेल है, इसलिए थोड़ा समझने पे ध्यान देना, ठीक है। तो आप एक बात सोचो, अगर आपको जैसे बताना है पेरीमीटर बताना है ना आपको ट्रायंगल ए पी क्यू का, तो आप यही तो बोलोगे, आप क्या करोगे, A P plus P Q plus A P plus P Q plus A Q, यही आपको बताना है। आपको तीनों साइडों का सम बताना है, ए पी, पी क्यू और ए क्यू। अब आप एक बात देखो, ये जो लाइन है स्पेशली ये वाली लाइन जो पी क्यू है, अब जो आपका I would say P Q है, इसे आप ऐसे बोल सकते हो कि पी क्यू को ऐसे ब्रेक कर दो, पी क्यू को ऐसे आप ब्रेक कर लो जैसे कि P R plus Q R, ऐसे ब्रेक करके रीड कर लो अपने मन में, राइट, और ये ए क्यू हो गया। अब आपको पता है, समझ गए ना मैं क्या कर रहा हूं, जैसे पूरी लेंथ पी क्यू है इसको ब्रेक कर दो कि दिस एंड दिस, ऐसे दो हिस्सों में ब्रेक कर दो आर पॉइंट के हिसाब से। अब आपको पता है कि सर जो पी आर है, जो पी आर की लेंथ है वो पी एस के बराबर है, तो सर ये वैसे ये क्या है, पी एस है, है ना, this can be written as P S. और सर जो क्यू आर है उसको आप क्यू टी लिख सकते हो, और साथ में क्या चल रहा है सर, ए क्यू चल रहा है। अब सर ये जो ए पी और पी एस, ए पी और पी एस मिलके क्या बने सर, ए एस हो गए। और सर यहां पर क्या हुआ, ये क्यू टी और ए क्यू मिलके क्या हो गए, क्यू टी और ए क्यू मिलके ए टी लाइन होगी सीधा सीधा कि सर ये ए टी लाइन है, राइट है जी बात, दिस इज ए टी। अब आपने इन शॉर्ट करना क्या है, तो सीधी सी बात है, अगर आपको इसका पेरीमीटर बताना है तो पेरीमीटर का मतलब है कि आपको क्या बताना है, that is A S plus A T बताना है। क्या बताना है, ए एस प्लस ए टी बताना है। अब एक और मजेदार बात सुनना, ए एस प्लस ए टी आप सीधा सीधा कैसे बता सकते हो, उसके ऊपर मैं आपसे बात करता हूं, ठीक है, कि अगर आपको ए एस प्लस ए टी बताना, आप सीधा सीधा कैसे बता सकते हो। एक बात छोटी सी मेरी सुनना आप, एक बात छोटी सी सुनना, आगे का एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको, कहीं खाली शीट है तो जैसे मान लो ये जो आपको ट्रायंगल दिख रहा है ये वाला, ठीक है, यहाँ मैंने एक सर्कल बनाया, आप इस बात को समझना और ध्यान देना, और ये है एबीसी है, लाइक ये मान लो ये एबीसी है, ठीक है। अब ये वाली जो लेंथ है, ये वाली जो लेंथ है, जैसे क्वेश्चन में क्या गिवन था, जैसे मान लो ये वाली लेंथ आठ है, और एग्जाम्पल के लिए ले लो ये वाली लेंथ ग्यारह है, और ये वाली लेंथ क्या है, लेट से पांच है, ये वाली लेंथ पांच है। ध्यान से सुनना मेरी बात को, कोई भी नंबर लो, कोई भी नंबर, जैसे एग्जाम्पल के लिए पांच है ना, आप मान लो पांच में से ये वाली लेंथ वन है और ये वाली लेंथ चार है, ऐसा मान लो ये वन ये चार, और ये क्या आपका एस है और ये वाला पॉइंट क्या आपका टी है। मान लो ये वाली लेंथ वन है और ये वाली लेंथ चार है। यार अगर ये लेंथ आपकी यहां से यहां तक वन है तो यहां से यहां तक भी क्या होगी, वन होगी। भाई अगर आपका, इसको मैं आर दे देता हूं नाम, अगर बी आर वन है तो एस बी एस भी वन होगा। अब ये पूरी लेंथ क्या आपकी आठ है, तो आठ में से एक माइनस करो सात आएगा। भाई ए एस की लेंथ क्या होगी, क्योंकि ये पूरी लेंथ आठ है, आठ में से एक माइनस करो सात। आपने इसको चार ले लिया, आपने इसको चार ले लिया तो ये वाली लेंथ भी क्या होगी चार, ग्यारह में से चार माइनस करो सात आया। तो इन शॉर्ट आपका A S plus A T क्या निकल के आ रहा है, that is seven, that is seven plus seven आ रहा है, सेवन प्लस सेवन मतलब फोर्टीन आ रहा है। और you can say, या फिर आप ये भी बोल सकते हो सेवन कैसे आया था, जब आपने आठ में से एक माइनस किया था, भाई यहां आठ में से एक माइनस किया तो सेवन आया। और ये वाला सेवन कैसे आया था, जब आपने ग्यारह में से चार माइनस किया था, जब आपने ग्यारह में से चार माइनस किया तो बेसिकली आपने ग्यारह प्लस आठ में से पांच माइनस किया ना, आपने ग्यारह प्लस आठ में से पांच माइनस किया, हाँ या ना, राइट, ग्यारह प्लस आठ में से पांच माइनस किया। मतलब कहने का कि अगर आपको ए एस बताना है और आपको ए टी बताना है तो आप क्या करो, A B plus A C, A B A C को ऐड करके बेस माइनस कर दो, क्योंकि कोई और नंबर ले लो, मैंने वन फोर लिया ना, आप टू थ्री ले लो, आप यहां पे टू ले लो, यहां पे थ्री ले लो, यहां पर टू और यहां पर थ्री ले लो, तो ये वाली लेंथ क्या हो जाएगी, अगर ये टू है तो फिर ये भी टू होगा, ये थ्री है तो ये थ्री होगा, ग्यारह में से तीन गया आठ आएगा, है ना, आठ में से दो गया क्या आएगा, छह आएगा। अब आप जब निकालोगे, मान लो आपने निकाला A S plus A T क्या होगा, तो ये छह कैसे आया था, ये ए एस की लेंथ छह कैसे आई, जब आपने आठ में से दो माइनस किया। ए टी की लेंथ आठ कैसे आई, जब आपने ग्यारह में से तीन माइनस किया, यही किया ना। अब ग्यारह और आठ कितना हो गया, उन्नीस माइनस पांच, बात तो वही आ रही है घूम फिर कर, सेम ही बात तो आ रही है, उन्नीस माइनस पांच, हाँ या ना। ये आया समझ में सभी बच्चों को? तो यहां पर अगर आप देखो तो ये जो क्वेश्चन मैंने आपको दिया था, तो ये जो क्वेश्चन मैंने आपको दिया था ये वाला, तो यहां पर आप सीधा कह सकते हो कि अगर आपको A S plus A T बताना है तो सीधा सा क्या करना है कि सर बारह प्लस सत्रह में से माइनस कर दो छह, तो कितना हो जाएगा, ये हो गया 29 में से 6 गया 23 हो गया। तो इन शॉर्ट ऐसे क्वेश्चन में कभी भी ये ट्रायंगल बताना ना आपको, ये, ये वाला जो ट्रायंगल है मैं इसको शेड कर देता हूं ब्लू कलर से, अगर आपको ये जो है ना ए और ऐसी पी, ये काफी दिखता है क्वेश्चन और बच्चे काफी टाइम वेस्ट कर देते हैं कई बार। तो अगर आपको पेरीमीटर बताना है ना, अगर आपको पेरीमीटर बताना है किस चीज का, ट्रायंगल ए पी क्यू का, तो सीधी सी बात है ए पी क्यू का ट्रायंगल बताना है। तो जो ए पी क्यू है ना, तो ये जो ए पी क्यू मतलब ए से जाने वाली दोनों साइड है, बोले तो 12 और 17 को ऐड करके सीधा सीधा 6 माइनस करना बिना ज्यादा टाइम पास किए। देखो आपका मन है, मैं आपको एक छोटी सी बात और बताता हूं, इट्स अप टू यू। अगर आपको ये डायरेक्ट रिजल्ट याद रह जाए तो, तो जी बहुत काम बन जाएगा। अभी जो मैं कह रहा हूं ना, कई बच्चे mock test में ऐसे ही देखकर ये आंसर बता रहे हैं, वो इसीलिए बता रहे हैं क्योंकि उन्होंने रिवीजन कर करके ना ये सारी चीजें उनको टिप्स पे याद है। तो क्योंकि उन्हें टिप्स पे याद है तो कई क्वेश्चन वो देख के ही बता देते हैं कि अरे इसका आंसर तो 23 होगा, दोनों साइड को ऐड करो, 6 माइनस करो, बात खत्म। और अगर आपको डायरेक्ट याद नहीं भी रहता तो भी स्टेप्स तो क्लियर होने चाहिए ना, राइट है जी, बात क्लियर सभी बच्चों को? हाँ जी, क्या ये बात समझ आ गई है सभी को? उम्मीद कर सकता हूं मैं। नहीं, मैंने आ, जिसने बोला आयुष, आप कह रहे हो सर दो, मैंने तो कॉमन टेंजेंट की लेंथ निकाली भी नहीं थी आयुष, मैं तो सिर्फ ए क्यू की लेंथ निकाल रहा था। एपी थोड़ी टेंजेंट है, एपी, एपी टेंजेंट नहीं है ना आयुष, एपी और ए क्यू टेंजेंट थोड़ी है। मैं एपी और ए क्यू की लेंथ निकाल रहा था, दैट्स वाई अनइक्वल आ रही थी, राइट आयुष? आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन है, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है अनडाउटेडली। देखो ये एक बड़ा अच्छा सा क्वेश्चन है और बहुत ही बेहतरीन, मतलब फंडे क्लियर करने के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आपके सामने मैं एक फिगर बनाऊंगा और आपको बताना है in the given figure find the radius of the smaller circle, ठीक है। फिगर क्या है वो देखो, एक राइट एंगल ट्रायंगल है। अरे इससे पहले मुझे एक बात आपको बतानी पड़ेगी, ठीक है, वो सुन लेना। इससे पहले मुझे आपको एक बात बतानी पड़ेगी, इसलिए पहले आप वो बात सुन लेना। हो सकता है आप में से कई बच्चों को ऑलरेडी पता हो, लेकिन सुन लेना। आप में से कितने बच्चों को बीपीटी थ्योरम पता है? B P T theorem, BPT theorem. BPT theorem क्या होती है उसके ऊपर बात करते हैं। देखो अगर आपके सामने कोई ट्रायंगल मैंने बनाया, अगर मैंने आपके सामने कोई ट्रायंगल बनाया है दैट इज एबीसी नाम का, एबीसी नाम का एक ट्रायंगल बनाया, और अगर मान लो मैंने एक लाइन बनाई दैट इज डीई, ठीक है, तो अगर आपका इफ डीई जो है, अगर आपका डीई पैरेलल है बीसी के साथ, अगर डीई और बीसी पैरेलल है, डीसी और बीसी पैरेलल है, तो आपको पता है दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाते हैं। कैसे भाई? जब दो लाइनें पैरेलल होती हैं तो ऐसे ये दोनों, ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल होते हैं ना, ये एंगल इक्वल टू ये वाला एंगल, ऐसे ये वाला एंगल इक्वल टू ये वाला एंगल होता है ना, और बाकी ये कॉमन एंगल हो गया। खैर आपको बस इतनी बात ध्यान रखनी है, अगर दो लाइनें, अगर किसी भी ट्रायंगल में ये दो लाइनें पैरेलल है ना, डीई और बीसी पैरेलल है, तो आपको बस ये ध्यान रखना है क्या, छोटे वाले ट्रायंगल की साइड यानी कि एडी, बड़े ट्रायंगल की साइड यानी एबी। तो एडी अपॉन एबी मतलब छोटे ट्रायंगल की साइड अपॉन बड़े ट्रायंगल की side, AD upon AB is equal to AE upon AC, छोटे ट्रायंगल की साइड अपॉन बड़े ट्रायंगल की side is equal to DE upon BC. ठीक है जी बात, ये ध्यान रखना। और साथ ही साथ एक और छोटी सी बात ध्यान रखना, सिमिलर ट्रायंगल पर ही, सिमिलर ट्रायंगल पर ही एक और छोटी सी बात आप ध्यान रखें, क्या कि अगर आपके दो ट्रायंगल सिमिलर हैं, जैसे कि एबीसी ट्रायंगल जो है वो सिमिलर है मान लो पीक्यूआर ट्रायंगल के साथ, ये दो ट्रायंगल आपस में सिमिलर है। अगर ये दो ट्रायंगल सिमिलर है ना मेरे भाई, तो साइड का रेशो, साइड का रेशो अगर ए से बी है तो उन दोनों ट्रायंगल के मीडियन, एंगल बाइसेक्टर, मीडियन हो चाहे एंगल बाइसेक्टर हो, चाहे आपका आ, क्या बोलूं मैं, median angle bisector, altitude, altitude यानी सिंगल लाइन है, उनका रेशो भी ए से बी ही होगा। पेरीमीटर की बात करूँ तो उन दोनों ट्रायंगल के पेरीमीटर का रेशो भी ए से बी होगा। लेकिन अगर मैं एरिया की बात करूँ तो एरिया का ratio A square B square होगा, डायरेक्ट यूज किया करो। ठीक है जी, बात याद रहेगा। हाँ जी, हाँ ना, ये बात क्लियर है? थक तो नहीं गया कोई बच्चा? थका हुआ सा फील तो नहीं कर रहा ना कोई भी? वो विनीत मैं बात करूँगा, वो सब अभी आएँगे, वो जब ट्रायंगल पढ़ाऊँगा ना तब उस पर बात करूँगा मैं। मुझे पता है अभी आपके पास जितने क्वेश्चन आते हैं ना इधर उधर से सब क्लियर हो जाएँगे, ठीक है। चलो अब बात को सुनना। अब यहाँ पर आते हैं, ये जो क्वेश्चन मैंने आपको दिया अब आप लोग ट्राई करना। हम्म, तो यहाँ पर मैंने इसको एक्सटेंड किया और इसको लाके मैंने दिया यहाँ पर मिला, ठीक है। अब ये क्या है, ये है P, ये है Q, ये है R, यहाँ पर एक सर्कल है, ठीक है, यहाँ पर एक सर्कल और ऐसे ही एक सर्कल यहाँ पे, इसका ये सेंटर, इसका ये सेंटर, ये वाली लेंथ है 9, ये वाली लेंथ है 12 और ये वाली लेंथ है आपकी 15। ऑब्वियसली ना भी बताता 15 तो आप खुद भी निकाल लेते, ठीक है, ना भी बताता तो आप खुद भी निकाल सकते थे। तो ये 9, ये 12 और ये 15, और आपको ये बताना है जो छोटा सर्कल है ना इसकी रेडियस बतानी है, इसकी रेडियस आपको बतानी है क्या होगी, ठीक है, छोटे वाले सर्कल की रेडियस आपके हिसाब से क्या होगी ये आपको फाइंड आउट करना है। देखो करें एक बार डिस्कस करें, जैसे मैंने कहा बहुत प्यारा क्वेश्चन है, अनडाउटेडली कोई दो राय नहीं है इसमें, ठीक है, ध्यान से सुनना बात को। देखो सबसे पहले तो आप ये बोलोगे कि सर एक बात बताओ, एक बात बताओ, इन दोनों सर्कल में इन सर्कल कौन है? बड़ा वाला सर्कल इन सर्कल कहलाएगा या छोटा वाला सर्कल इन सर्कल कहलाएगा? जरा ये बताना, या दोनों को इन सर्कल बोल सकते हैं? एक बार मुझे यह बताओ कि जो इन सर्कल है वो कौन है, बड़ा वाला सर्कल, छोटा वाला सर्कल, या दोनों हो सकते हैं? नहीं, बड़ा वाला सर्कल। इन सर्कल उसे कहते हैं जो तीनों साइडों को टच करे। इन सर्कल उसे कहते हैं जो तीनों साइडों को टच करता है, वही इन सर्कल होता है। तो बड़ा वाला जो सर्कल है वो इन सर्कल है। तो जो बड़े वाले सर्कल की रेडियस होगी, जो बड़े वाले सर्कल की रेडियस होगी वो क्या होगी, क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल है ना मेरे भाई, तो क्या हो जाएगा nine plus twelve minus fifteen divided by two, बारह और नौ इक्कीस में से पंद्रह गया छह, छह को दो से डिवाइड करोगे तीन आएगा, तीन आएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये वाली रेडियस तीन है। अब देखो वही बात मैंने आपको राइट एंगल ट्रायंगल में डेरिवेशन क्यों बताई थी, इसीलिए बताई थी क्योंकि वो यूज बहुत होती है क्वेश्चन में। देखो यहां बताई थी ना डेरिवेशन, कहां गई ये रही। इस डेरिवेशन को बताने का रीजन ये था क्योंकि ये बात यूज बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। अब सेम कहानी यहां पर यूज होगी, ध्यान देना कैसे। देखो ये आपकी रेडियस, ये यहां पर क्या होगी, परपेंडिकुलर है, ये यहां पर परपेंडिकुलर है, और जिसकी लेंथ कितनी है, दैट इज कितनी लेंथ है, थ्री है, क्योंकि इन रेडियस थ्री आया। अब अगर ये थ्री है तो भैया यहां पे ड्रॉ करोगे ये भी थ्री होगा, ये भी थ्री होगा, तो सर इस हिसाब से तो ये भी थ्री होगा, इस हिसाब से तो ये भी थ्री होगा। सर कोई नाम दे दो इसको, क्या नाम दूं सर, ए नाम दे दो इसको। तो सर ये क्यू ए की लेंथ कितनी होगी, थ्री होगी। तो सर इसका मतलब, तो सर इसका मतलब ये जो लेंथ दिख रही है आपको, यू नो ये वाली, ये पूरी लेंथ आपने जैसे बोला सर कि ये पूरी लेंथ कितनी थी, बारह ना, तो सर ये थ्री है, तो फिर यहां से यहां तक की लेंथ कितनी होगी आपकी, यहां से यहां तक की लेंथ क्या होगी, दैट इज नाइन हो जाएगी, दैट इज नाइन हो जाएगी। आई होप यार ये बात आप सभी बच्चों को समझ आई होगी, ठीक है, क्लियर है बात, राइट। अब आगे सुनना, देखो अब आगे की बात सुनते हैं, अगेन एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा पॉइंट उठाते हैं। अब एक बात समझना, जैसे ना ये इसको मैं पहले यहां पे ड्रॉप करता हूं। देखो सबसे पहले तो ये चीज में कोई दो राय नहीं है कि ऐसे में ना जैसे ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, ये तीनों पॉइंट कोलिनियर होते हैं, इसको लेके परेशान मत होना, ये तीनों कोलिनियर होते हैं। ये जो होंगे ना, ये तीनों के तीनों पॉइंट आपस में क्या होंगे, कोलिनियर होंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। इसको आप बोल दो, आ, ये वाला पॉइंट आपका ओ है, ठीक है, और ये वाला पॉइंट आपका ओ डैश है, ओ डैश। तो यहां पर एक और चीज देखो, अगर ये मैंने एक राइट एंगल ट्रायंगल पकड़ा, ये वाला, ध्यान से समझना, एक बार ये क्वेश्चन समझोगे ना, इस तरह के क्वेश्चन आप बड़े आराम से डील कर लोगे।
अगर ये ओ है, ये ए है और ये वाला पॉइंट आर, कौन से पॉइंट उठा रहा हूं मैं, ओ ए और ये आर, ठीक है। ये कितना है, तीन है सर, ये कितना है, नाइन है, तो ओ आर की लेंथ क्या होगी, ओ आर की लेंथ क्या होगी, सीधी सी बात है क्या कि सर सबसे पहले दोनों को तीन से डिवाइड कर दो। कभी भी पाइथागोरस थ्योरम मत लगाया करो यार, मतलब लगाया करो लेकिन थोड़ा सिंप्लीफाई कर लिया करो। इनको जब आप तीन से डिवाइड करोगे, तीन से कटने पर ये वन बन जाएगा, तीन से कटने पर ये तीन बन जाएगा। आप पाइथागोरस थ्योरम लगाओ लेकिन वन और थ्री पे लगाओ, वन और थ्री पे लगाओ। हाइपोटेनस क्या होगा, हाइपोटेनस क्या होगा, अगर ये वन और थ्री है, यहां पे लिख देता हूं भाई हाइपोटेनस का square is equal to base का स्क्वायर, यानी जैसे वन का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, नौ और एक दस हो जाएगा, यानी हाइपोटेनस क्या आएगा, अंडर रूट टेन आएगा। तो वन और थ्री के हिसाब से कितना आएगा, अंडर रूट टेन आएगा। बट एक्चुअल वैल्यू क्या है भाई, एक्चुअल वैल्यू बतानी है ना, ये तो रेशो वाइज, ये तो रेशो वाइज है, वन थ्री रेशो थे उसके हिसाब से रूट टेन है। क्योंकि आपने तीन से डिवाइड किया था तो वापस आप इसमें तीन मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, थ्री रूट टेन आएगा। पहले तो ये ध्यान रखना। तो अगर ये तीन है, ये नौ है, तो ये थ्री रूट टेन होगा, यानी कि ये जो लाइन दिख रही है ओ आर, ओ आर की लेंथ क्या होगी, that is three root ten होगी, थ्री रूट टेन होगी। ये बात समझ आ गई सभी बच्चों को, ये बात समझ आई, बहुत बढ़िया। आगे सुनो, आगे सुनना बात को, ठीक है, आगे की कहानी सुनना। अभी तो क्वेश्चन स्टार्ट हुआ, बहुत मजेदार है क्वेश्चन। देखो ये आर है, अब एक और पॉइंट सुनो। देखो जैसे ना ये कुछ पॉइंट लो, इसको ना थोड़ा डार्क करो, इसको थोड़ा डार्क करो। देखो अगर ये थ्री है तो ये वाली लेंथ क्या होगी, थ्री होगी। अगर ये आर है तो ये वाली लेंथ क्या होगी, आर होगी, है ना भाई। ये यहां से यहां तक क्या होगा, ये पॉइंट को और डार्क कर देता हूं मैं, ओ से लेकर के इस पॉइंट तक थ्री और इस पॉइंट से ओ डैश मतलब आर। अब ये जो ओ डैश आर है ना, ये अपने को नहीं पता, ये दिक्कत है, क्योंकि ये मुझे क्लियरली दिख रहा है क्वेश्चन में, ये मुझे क्वेश्चन में क्लियरली दिख रहा है क्या कि सर यहां पर ना सर ओ आर की लेंथ, ओ आर की जो लेंथ है ना सर वो कितनी है, that is three root ten है। अब सर ओ आर पे जाने का तरीका क्या है, पहले सर देखो ओ आर पे जाने का तरीका क्या है सर, पहले आप यहां से यहां तक जाओ, ओ से लेकर के यहां तक जाओ, मतलब तीन टुकड़ों में ट्रेवल करो, पहले तीन, फिर यहां से यहां तक जाओ मतलब आर, तीन आर, और फिर यहां से यहां तक जाओ, फिर यहां से यहां तक जाओ मतलब ओ डैश आर। अब ओ डैश आर नहीं पता, ये दिक्कत आ गई कि सर ओ डैश आर नहीं पता, तो सामने वाले ने बोला क्या दिक्कत है भाई, नहीं पता ना तो पता लगा ले, डायरेक्ट दिख तो रहा है, कैसे कैसे दिख रहा है डायरेक्ट। उसने बोला कि भाई ये ट्रायंगल है तेरा, ये तेरा ट्रायंगल कौन सा वाला, ओ ए आर, ये परपेंडिकुलर है, और ये जो बी मान लो ये पॉइंट बी है, तो मेरे भाई जो ओ डैश बी है, ओ डैश बी वो भी तो परपेंडिकुलर है, तो बीपीटी थ्योरम लगा लो, बीपीटी थ्योरम लगाओ इसमें, ये आर, ये क्या होगा थ्री, भाई ये आर है, ये थ्री है, ओ डैश आर आपको नहीं पता, ओ डैश आर नहीं पता, और ये पूरी की पूरी लेंथ आपको पता है दैट इज थ्री रूट टेन, तो लगाओ बीपीटी थ्योरम, क्या होगा, छोटे ट्रायंगल की साइड आर अपॉन बड़े ट्रायंगल की साइड तीन, छोटे ट्रायंगल की side O dash R upon बड़े ट्रायंगल की साइड यानी थ्री रूट टेन, तो आ गया ओ डैश आर यहां से, तो यहां से ओ डैश आर कितना आ जाएगा, दैट इज आर रूट टेन आ जाएगा, कितना आ जाएगा, आर रूट टेन आ जाएगा। समझ गए बात सभी बच्चे? तो यहां पर आप क्या लिखोगे, that is three plus R plus में R root ten is equal to three root ten, इसको उठा के आप सॉल्व कर देना, तो ये थ्री वहां जाकर के माइनस हो जाएगा, तो थ्री रूट टेन माइनस थ्री, यहां से आप आर कॉमन निकालो तो अंदर क्या बचेगा, root ten, root ten plus one बचेगा, तो यहां से आर की वैल्यू क्या आएगी आपकी, थ्री कॉमन निकाल लो, थोड़ा थ्री कॉमन निकाल लो, तो under root ten minus one upon में अंडर रूट टेन प्लस वन, ये होगा स्मॉल आर। देख रहे हो बहुत प्यारा क्वेश्चन था फंडे क्लियर करने के लिए। आया समझ में सभी बच्चों को? आया समझ में आया? आ, झील आपने क्या लो, बट वाई थ्री, कहां थ्री लिख दिया मैंने, अरे ये थ्री था ना, ये तो थ्री था, स्टार्टिंग में तो निकाला था। ये वाला जो सर्कल है, ये वाला जो सर्कल है, ये पूरे के पूरे राइट एंगल ट्रायंगल का क्या है, ये वाला सर्कल पूरे के पूरे राइट एंगल ट्रायंगल का क्या है, इन सर्कल है, राइट। कोई नहीं, मैं बता देता हूं उसमें कोई, अभी मैं बताता हूं, देखो अभी आपको ना फटाफट से बताता हूं, बड़े आराम से आप लोग कनेक्ट कर लोगे, ठीक है। एक बार मैं बता देता हूं समअप करके, कोई दिक्कत नहीं, क्वेश्चन बहुत प्यारा है इसलिए दोबारा सुन लो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। देखो इसमें मैंने क्या बोला, फटाफट से एक बार रिकैप देता हूं मैं, क्योंकि क्वेश्चन अच्छा है इसीलिए रिकैप दे रहा हूं मैं, और कोई रीजन नहीं है। आसान क्वेश्चन होता रिकैप नहीं देता मैं इसका, ठीक है। देखो ये था, यहां पर ये राइट एंगल ट्रायंगल है, इसके अंदर एक सर्कल है पहले तो, है ना जी। पहले क्या है, पहले तो जी इसके अंदर एक सर्कल है, सबसे पहले इसके अंदर एक सर्कल है, फिर सर इसके अंदर एक सर्कल है, एक सर्कल ये बना हुआ है, ठीक है। इसका एक सेंटर, इसका एक सेंटर, और ये पॉइंट आपका मान लो पी क्यू आर है, ये पॉइंट आपका पी क्यू आर है। ये वाली लेंथ कितनी है, ये यहां से लेकर के यहां तक की लेंथ है आपकी नाइन, ये यहां से लेकर के यहां तक की लेंथ है आपकी बारह, और ये है आपका पंद्रह। तो मेरे भाई सबसे पहला पॉइंट, सबसे पहला पॉइंट क्या है, सबसे पहला पॉइंट ये निकल के आता है कि सर ये इन सर्कल है, इन सर्कल ये कहलाएगा। क्यों? क्योंकि सर ये ट्रायंगल की तीनों साइडों को टच कर रहा है, ट्रायंगल की तीनों साइडों को टच कर रहा है, दैट्स वाई ये इन सर्कल है, ठीक है। तो सर इसका मतलब मैं इसकी रेडियस तो बड़े आराम से बता सकता हूं। सर इसकी रेडियस पहली बात यहां पर परपेंडिकुलर होगी, है ना, इसकी रेडियस मैं बड़े आराम से बता सकता हूं क्योंकि सर इसकी रेडियस क्या होगी, that is nine plus twelve minus fifteen by two बोले तो तीन आ जाएगी। कितनी आ गई, तीन। तो मतलब ये तीन हो गया, ये ओ है और मान लो ये ओ डैश है, ये पॉइंट ए हो गया, यहां पर परपेंडिकुलर डाला, ये पॉइंट बी हो गया, ठीक है जी बात, ये तीन हो गया। अब सर अगर ये लेंथ तीन है तो सर यहां से लेकर के यहां तक की लेंथ क्या होगी, दैट इज नाइन हो जाएगी, है ना, बारह में से नौ हो गया, तीन हो गया। क्लियर बात ये सभी को, राइट। अब आपने क्या बोला कि सर सबसे ये जो है ना, ये सर्कल, ये सर्कल, पहले तो ध्यान रखना ये सब कोलिनियर होते हैं, इसको लेके परेशान मत होना, ये सारे के सारे कोलिनियर होते हैं। तो पहले तो आपने इस बात का यूज किया, फिर आपने क्या करा, फिर आप यहां पर गए कि ये ओ, ये ए और ये आर, अगर ये तीन है, ये आपका नौ है, तो मैंने पाइथागोरस थ्योरम लगाई थी और मैंने बोला कि भाई ये कितना आ जाएगा आपका थ्री रूट टेन आ जाएगा। ये जो ओ आर है ना, ये थ्री रूट टेन हो जाएगा, right. O R is what, O R की लेंथ कितनी है आपकी, थ्री रूट टेन है। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, अब ओ आर तक ट्रैवल करेंगे लेकिन टुकड़ों में, कैसे, पहले ओ से लेकर के यहां तक ट्रैवल करो, लेंथ कितनी है तीन, तो जी लिखो तीन, प्लस फिर यहां से यहां तक ट्रैवल करो, भाई अगर ये आर है तो ये भी आर होगा यानी कि आर, और फिर यहां से यहां तक ट्रैवल करो यानी कि ओ डैश आर। अब दिक्कत ये निकल के आती है कि सर ओ डैश आर कैसे निकालेंगे, ओ डैश आर कैसे निकालेंगे, तो आपने यूज किया बीपीटी का, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जो है ना यहां परपेंडिकुलर डल गया, यहां परपेंडिकुलर, ये बात बहुत ज्यादा यूज होती है किसी भी ट्रायंगल के अंदर ना। एक बात ध्यान रखना कि किसी भी ट्रायंगल के अंदर अगर दो सर्कल है ना, दो सर्कल, तो ये बीपीटी थ्योरम जरूर, मैक्सिमम चांसेस है कि वहां बीपीटी थ्योरम लगेगी। अगर किसी सर्कल के अंदर, अगर किसी ट्रायंगल के अंदर दो सर्कल है तो वहां पर ये जो बात अभी मैं यूज कर रहा हूं ना, ये जो कैलकुलेशन मैं यूज कर रहा हूं, ये बहुत ज्यादा चांसेस है कि ये वाली कैलकुलेशन यूज होगी। क्यों? क्योंकि अगर दो सर्कल है तो सेंटर से दो परपेंडिकुलर डलेंगे साइड के ऊपर, सेंटर से साइड पे दो परपेंडिकुलर डलेंगे, जाहिर सी बात है। ओ ए परपेंडिकुलर है ना, ओ ए परपेंडिकुलर है, देखो ये ओ ए परपेंडिकुलर है, ओ डैश बी परपेंडिकुलर है, ओ डैश बी क्या है, परपेंडिकुलर है, राइट। तो इस हिसाब से सर अगर ये लेंथ आपकी, देखो ये लेंथ तीन है, ये लेंथ आर है, है ना, आर भाई रेडियस तो निकालनी है ना, आर लोगे। अब आपको ओ डैश से आर तक की लेंथ पता ही है कितनी है, दैट इज थ्री रूट टेन है, कितनी है, थ्री रूट टेन है। आपको मेन ओ डैश आर निकालना है, मेन आपको ये ओ डैश आर निकालना है, जिसको आप फिलहाल में एक्स बोल दो। तो आप क्या करते हो भाई, जब दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं, ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है ना, तो जब दो ट्रायंगल सिमिलर होंगे तो साइडें प्रोपोर्शनल होती हैं। अब जैसे इनका बेस ले लो, इन दोनों राइट एंगल ट्रायंगल का पहले ये वाला पार्ट लो, है ना, प्रोपोर्शनल होती है, मतलब कि सर ये वाली छोटे ट्रायंगल की साइड ये और बड़े ट्रायंगल की साइड ये, यानी this upon this will be equal to छोटे ट्रायंगल की साइड यानी आर ओ डैश और बड़े ट्रायंगल की साइड यानी आर O, यानी x अपॉन में थ्री रूट टेन। तो यहां से x की वैल्यू क्या आएगी, तीन से तीन कट जाएगा, x की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी, that is r root ten, ये आएगी x की वैल्यू। x मैंने किसे बोला है, o डैश इसको, बस यहां पे पुट कर दो three plus r plus r root ten equal to three root ten. यहां से सॉल्व कर लेना, r की वैल्यू आ जाएगी आपकी कितनी आएगी, दैट इज थ्री ब्रैकेट में रूट टेन माइनस वन अपॉन में रूट टेन प्लस वन। देख लेना एग्जाम में अगर ऑप्शन में रैशनलाइज कर रखा है तो आप भी रैशनलाइज कर देना, वो सब मुद्दा नहीं है। आगे बढ़े, आगे बढ़े, समझ आ गई बात यहां तक? वीडियो को लाइक वाइक तो कर दिया ना सबने, वीडियो लाइक हो चुकी है सबसे? अगर किसी ने नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दें, ठीक है, बाकी मर्जी आपकी है। आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही बेहतरीन सा आपके सामने कुछ इस तरह का, ठीक है। कहता है in the given figure P Q R S is a square of side twenty and S R is extended. देखो एक चीज ध्यान रखना, इन सेंटर, इन सेंटर और एक दूसरा है हमारा इन सेंटर और सेंट्रॉइड, ये दो सबसे लेंदी हैं, सरकम सेंटर और ऑर्थो सेंटर छोटे हैं, उसको लेके परेशान मत होना, ठीक है। थर्टी सिक्सटी नाइनटी कहां पर यूज हो रहा है राजवीर? थर्टी सिक्सटी नाइनटी लास्ट क्वेश्चन में यूज कहां पर हो रहा था? थर्टी सिक्सटी नाइनटी यूज नहीं हो रहा था, वरना मैं कर देता। एक काम करो, इन सर्कल करने के बाद पांच मिनट का ब्रेक ले लेंगे, ठीक है। इन सर्कल कंप्लीट हो जाए, दो क्वेश्चन और है तो इन सर्कल कंप्लीट होगा, फिर पांच मिनट का ब्रेक ले लेंगे, चलेगा? हाँ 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 बिल्कुल सौम्या, बिल्कुल लगा सकते हो, ठीक है। चलो अब बात को सुनना, देखो यहां पे, अच्छा पहले तो फिगर बनानी पड़ेगी, सॉरी सबसे पहले फिगर बनानी पड़ेगी। आ, यहां पे बना देता हूं, ये फिगर है। सबसे पहले एक स्क्वायर है पी क्यू आर एस नाम का, ठीक है। तो पी, ये पॉइंट क्यू, ये आर और ये S. P Q R S square है जिसकी साइड बीस है। एस आर को आपने एक्सटेंड किया टी पॉइंट तक। If the length of Q T, अगर जो क्यू टी है, इस क्यू टी की लेंथ है आपकी पच्चीस, what is the distance between the centre O one and O two. कहने का मतलब है इनके अंदर दो एक्चुअली सर्कल बनाए गए हैं, एक सर्कल यहां बना हुआ है, ठीक है, एक सर्कल यहां बना हुआ है और एक सर्कल मैंने यहां बना रखा है, ठीक है। ये दो सर्कल बना रखे हैं। आपको क्या बताना है, इसका जो सेंटर है और जो इसका सेंटर है, इनके बीच का ये डिस्टेंस आपको बताना है क्या होगा, इनके बीच का डिस्टेंस आपको बताना है, ठीक है। कैसे करेंगे, तो आप सीधा सा बोलोगे कि सर साइड कितनी है, बीस है, साइड कितनी है, बीस है, स्क्वायर की साइड बीस है। तो पहला पॉइंट आपका ये होगा कि सर एक काम करते हैं, वाला राइट एंगल ट्रायंगल पकड़ते हैं पहले, दैट इज क्यू, आर और टी। सर देखो आ, ये तो स्क्वायर की क्यू आर जो है वो स्क्वायर की साइड है, अब स्क्वायर की साइड बीस है तो सर ये भी बीस होगा, सर ये पच्चीस है, तो सर पाइथागोरस थ्योरम पे अगर मैं जाता हूँ पाइथागोरस थ्योरम के हिसाब से, तो क्योंकि सर आ, चार के टेबल में कट जाएगा, आ, पाँच के टेबल में चार पे जाएगा, पाँच पे जाएगा, तो सर क्योंकि थ्री फोर फाइव एक ट्रिपलेट होता है, और अगर आप इन सबके अंदर पाँच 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 मल्टीप्लाई कर दो, पाँच पाँच और पाँच मल्टीप्लाई कर दो, तो सर पच्चीस बीस और पंद्रह है ना, तो यानी सर ये वाली साइड क्या होगी पंद्रह, तो इन रेडियस क्या आ जाएगी, तो सर यहाँ से इन रेडियस निकल के आ जाएगी दैट इज ट्वेंटी प्लस पंद्रह माइनस पच्चीस माइनस पच्चीस डिवाइडेड बाय दो, तो ये कितना हो गया मेरा दैट इज पैंतीस, पाँच हो गया, फाइव हो गया। पहले मैं चार्जर लगा लूँ, ठीक है, एक मिनट रुको, बैटरी लो हो गई है, लैपटॉप थक गया मेरा। अच्छा यार पहले मुझे एक बात बताओ कि देखो आ, मेरा ये मैं ये चाहता हूँ क्योंकि geometry मुझे पता है बहुत स्कोरिंग है, ठीक है, और मैं नहीं चाहता कोई भी बात आधी अधूरी रह जाए, तो अगर कोई सेशन जैसे मैंने तीन तीन घंटे के सोचे, बट अगर मान लो चार घंटे हो जाते हैं, राइट, तो आप लाइव नहीं कर पाते तो रिकॉर्डिंग वगैरह से कवर कर लोगे, राइट। ऐसा तो कोई बच्चा नहीं ना अरे सर इतना ज़्यादा कौन पढ़ेगा, क्योंकि यार अब टाइम ही पढ़ने का है, है ना, अब कोई वो ऑप्शन तो है नहीं। समझ गए मैं क्या कह रहा हूँ, कर लोगे? मतलब अगर मैं सेशन मान लेते किसी वजह से चार घंटे चला जाए या पाँच घंटे चला जाए, ठीक है, चार या पाँच घंटे हो जाए, तो आप लोग कर लोगे मैनेज, है ना। आप लाइव नहीं कर पाओगे तो बाद में रिकॉर्डिंग देख लेना, ठीक है। चलो अब आते हैं मुद्दे पे आते हैं, चलो शुरू करते हैं। अब ये मैंने आपके सामने पूरी कहानी लिख दी। अब आपने क्या बोला, अब आपने बोला कि सर सबसे पहले तो देखो रेडियस अपनी पांच आ गई है ना, इन रेडियस अपनी पांच आ गई, तो इन रेडियस अगर पांच है तो आपने कहा सर इन रेडियस पांच, तो इधर आ जाओ, ध्यान से सुनना बात को, है ना। देखो वैसे सच बताऊं ना, सही मैं बता रहा हूं, सबसे ज्यादा पर्सनली आपको वैसे नहीं बोल रहा फालतू मोटिवेट करने के लिए, Geometry सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग होता है, सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग अगर कुछ है तो वो Geometry है, बस प्रॉपर्टीज पता हो उसके बाद, ठीक है। देखो यहां पर बात को ध्यान से सुनना, ये कितना है, जैसे मैंने बोला रेडियस कितनी है, पांच है, है ना, इन रेडियस कितनी है, पांच है, तो इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं, देखो ध्यान से मेरी बात को सुनना, ये वाली लेंथ कितनी है, पांच है, ये वाली लेंथ पांच है। अच्छा इसको ना, और ये एक ये इसकी रेडियस हो गई, राइट, तो जरा इसको यहां पर मिलाओ, इसको ना यहां पर लेके यहां पर यहां मिला दो, मिला दिया मैंने। अगर ये पांच है तो इसका मतलब सर ये भी पांच है, ये भी पांच है, है ना, पांच है।
आपको क्या बताना है, आपको बेसिकली इन दोनों के बीच का डिस्टेंस बताना है। आपको क्या करना है, इन दोनों के बीच का ना, इन दोनों के बीच का ये डिस्टेंस आपको बताना है क्या होगा, ये वाला डिस्टेंस, ठीक है, ये डिस्टेंस बताना है। इसे ओ बोल दो, इसे ओ डैश बोल दो, ये डिस्टेंस आपको बताना है। भाई ये पांच है तो ये भी पांच है। अब ध्यान से सुनना बात को, देखो कलर अलग यूज करता हूं मैं, ये रहा, देखो ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट, अगर ये पांच तो सर ये भी पांच, ये पांच तो सर ये भी क्या होगा, पांच होगा, होगा ना, फाइव हो जाएगा, ठीक है, फाइव हो जाएगा। और एक बात और देखो, जो स्क्वायर होता है ना, अगर किसी स्क्वायर के अंदर मैंने एक सर्कल बनाया है, स्क्वायर के अंदर मैंने अगर एक सर्कल बनाया है, तो जो सर्कल का डायामीटर होता है ना, जो सर्कल का डायामीटर होता है वो उसकी साइड के बराबर होता है, यानी कि बीस। तो इसकी रेडियस कितनी हो जाएगी, दस हो जाएगी। इसकी रेडियस क्या होगी, दस होगी। तो यहां पर ये जो स्क्वायर के अंदर सर्कल है, इसकी रेडियस कितनी है जी, इसकी रेडियस दस है। अगर ये पांच है तो ये पांच होगा भाई, अगर ये पांच तो ये पांच होगा। पकड़ना इस बात को, यहां पर बनाता हूं मैं ट्रायंगल को, ठीक है, पकड़ते हुए चलेंगे। यहां पर ये ओ, ये ओ डैश, राइट, और इस पॉइंट को भी कुछ नाम दे देता हूं, पी नाम दे देता हूं, पी। तो ये पांच निकल आ चुका है, क्योंकि ये ओ से लेकर के पूरी रेडियस है दस। भाई अगर ये पांच है तो सर ये भी पांच होगा, दस में से पांच गया, ये पांच आ गया। अब देखो सर, इसकी रेडियस दस थी, मतलब ये जो लेंथ है यहां से यहां तक ये दस है, तो सर इसका मतलब ये जो लेंथ है ये, ये भी क्या होगी, दस। तो इसका मतलब पी से ओ डैश कितना हो गया, पंद्रह हो गया। क्या सही बात है? पी से ओ डैश कितना हो गया, पी से ओ डैश पंद्रह हो गया, हो गया ना पंद्रह। कोई दिक्कत तो नहीं किसी बच्चे को, राइट, पंद्रह हो गया। अब यहां पर ये कितना होगा, ये, ये कितना होगा, तो कर सकते हो यार आ, मेरे हिसाब से, जैसे मैंने बताया था कि अगर आप इसको सपोज ये जो तीनों नंबर है, अगर आप इसको पांच से डिवाइड कर दो तो ये पांच से कट के एक बनेगा, ये तीन बनेगा, और वन और थ्री के हिसाब से अगर आप पाइथागोरस थ्योरम लगाओ तो रूट टेन आता है, लेकिन रूट टेन में वापस पांच मल्टीप्लाई कर देना तो आपका आंसर आएगा फाइव रूट टेन। बताओ आया समझ में? हाँ जी आया समझ में आया आया। एक और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, एक और बड़ा मजेदार क्वेश्चन। देखो मैंने आपको क्या बोला था, जो अपने बाद में दिमाग बैठानी है कि अगर किसी ट्रायंगल के अंदर दो सर्कल हैं तो वहां पर बीपीटी थ्योरम लगने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। जैसे एक क्वेश्चन मैंने बताया था, एक ट्रायंगल के अंदर दो सर्कल है तो बीपीटी थ्योरम का यूज होने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। आते हैं क्वेश्चन के ऊपर, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है ये कि in the given figure ABC is an equilateral triangle if area of larger circle is one four double two centimetre square, ठीक है, one four double two centimetre square, then area of the smaller circle.
Then area of the smaller circle. इसका बताओ। ये मेरे हिसाब से मेरे को पर्सनली बहुत ही ज्यादा, अ, अच्छा क्वेश्चन मेरे हिसाब से ऐसा है कि मैं कह सकता हूं ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है, छोटा है पर अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। अच्छा, इन द गिवन फिगर, क्या कर रहा हूं यार मैं, फिगर तो मैं बनाई नहीं, फिगर बना देता हूं भाई मैं पहले। तो ये फिगर है सर, ठीक है, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है और in equilateral triangle area of larger circle is in that the area of smaller small, मतलब बेसिकली दो सर्कल है यार, ठीक है, एक सर्कल ये, ठीक है, कोई भी जज नहीं करेगा मेरी ड्राइंग को, ठीक है, बहुत ज़्यादा अच्छी है। और एक सर्कल और एक सर्कल ये ऊपर की तरफ ये वाला, ये दो सर्कल ए बी और सी नाम का ये हमारा ट्रायंगल हो गया, ठीक है। ओके, समझे बात को। अब देखो क्या करेंगे, देखो यहां पर आप बोलोगे कि सर पहले तो सर देखो ये सेंटर, सर ये यहां पर परपेंडिकुलर और सर ये यहां पर परपेंडिकुलर और सर इनको दो मिला, तो सर बीपीटी थ्योरम लग रही है, है ना सर, यहां पे बीपीटी थ्योरम लग रही है, लग तो रही है लेकिन वैल्यू तो कुछ पता ही नहीं है। अगर आप देखो तो इस क्वेश्चन के अंदर हमें कुछ भी खास नहीं पता यार, कुछ भी नहीं वैल्यू, कोई खास हमें वैल्यूज नहीं पता है राइट नाउ इस क्वेश्चन के अंदर, नहीं पता ना, कोई भी खास वैल्यूज हमें राइट नाउ नहीं पता है। ये वाला जो इन सर्कल आपको दिख रहा है, है ना, और इनमें इन सर्कल कौन है अगर आप देखो तो ये इन सर्कल है, इन सर्कल ये कहलाएगा क्योंकि ये तीनों साइडों को टच कर रहा है। तो इसकी रेडियस क्या है, स्मॉल आर है। मान लो आप कहते हो सर इसकी रेडियस स्मॉल आर है, है ना, इसकी रेडियस क्या है, स्मॉल आर है। लेकिन अब द पॉइंट इसकी कोई खास रेशो आपको पर्टिकुलरली कोई खास रेशो पता नहीं है, लेकिन नहीं ऐसा भी नहीं है कि नहीं पता है, अगर थोड़ा दिमाग लगाएं तो पता है। कैसे, देखो मैं बताता हूं, ध्यान से समझना बात को। जैसे मैंने क्या बोला कि अगर थोड़ा सा दिमाग लगाएं तो अपने को पता है और अदरवाइज तो नहीं पता है, ठीक है। चलो सुनना मेरी बात को ध्यान से सुनना। देखो यहां पर आप एक पॉइंट मुझे ये कह सकते हो कि सर देखो अगर आपने फॉर एग्जांपल जब सर आप इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाते हो, जब सर आप इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाते हो और उसके अंदर सर जब आप इन सर्कल बनाते हो, है ना, जब आप उसके अंदर इन सर्कल बनाते हो तो सर आपने बताया था कि जो सेंटर होता है ना वो सेंटर मतलब सेंट्रॉइड होता है, कि सर ये क्या होता है, ये सेंट्रॉइड होता है जो कि टू रेशो वन में डिवाइड करता है, करता है ना।
यही तो बताया था मैंने कि भाई अगर ये आपका you know अगर ये सेंट्रोइड है तो इसको टू रेशो वन में डिवाइड करेगा ना। जैसे कि ये वाली लेंथ यहां से यहां तक अगर टू आर है तो ये वाली लेंथ यहां से यहां तक आर, क्योंकि टू रेशो वन में डिवाइड करता है, राइट। तो आप ये कह सकते हो ना, तो आप ये भी तो कह सकते हो ना कि सर इसका मतलब अगर ये आर है, जैसे यहां पर सर ये आर है, तो इसका मतलब सर ये समझ में आ रहा है कि ये जो पूरी लेंथ है ना यहां से यहां तक, ये जो पूरी लेंथ जा रही है सर, ये पूरी लेंथ, ये यहां से यहां तक की जो पूरी लेंथ है सर, ये क्या है, ये टू आर है। क्या मैं बोल सकता हूं, क्या ये बात पकड़ में आई, जेन्युइनली बताना, क्या ये बात पकड़ में आई सभी बच्चों के कि सर अगर ये आर है तो ये पूरा टू आर है, अगर ये आर है तो सर ये पूरा का पूरा टू आर है। पक्का क्लियर हुई बात ये, राइट है, क्लियर है अच्छे से, है ना। अब अगर आप यहां पर देखो तो जैसे मान लो ये सेंटर ओ है, ये वाला सेंटर ओ डैश है, है ना, इसको पी नाम दे दो, इसको क्यू नाम दे दो। तो अगर आप एक चीज देखो, अ, अंकित रिपीट करूं, हाँ बिल्कुल बताता हूं मैं, बिल्कुल रिपीट करता हूं। देखो मैंने क्या बोला, मैंने आप लोगों को एक बात बोली थी, क्या मैंने आप लोगों को एक बात बोली थी कि जो स-, मैंने क्या बताया था कि भाई अगर इक्विलैटरल ट्रायंगल है, मैंने क्या बोला था, अगर इक्विलैटरल ट्रायंगल है तो जो सेंटर होता है, मतलब वो सेंट्रोइड ही होता है। मतलब इक्विलैटरल में क्या होता है ना, in centre, circum centre, centroid, ये सब सेम ही होते हैं। In sir, in centre, circum centre, ortho centre, ये सब सेम होते हैं। तो अगर ये लेंथ दिख रही है आपको, ये वाली लेंथ, ये अगर वन है तो ये वाली लेंथ क्या होगी, टू होगी, ये टू होगी क्योंकि टू वन के रेशो में डिवाइड करता है। तो और अगर ये वन है तो ये भी वन है। तो इन शॉर्ट आप ये कह सकते हो ना क्या कि सर अगर ये आर है तो जैसे मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोलना चाहा इनडायरेक्टली कि भाई अगर ये वन है, अगर ये वन है तो ये पूरी लेंथ टू होगी क्योंकि जो सेंटर है वो टू रेशो वन में मीडियन को डिवाइड करता है, राइट, क्योंकि सेंटर, सेंट्रोइड, इन सेंटर सब सेम होते हैं। और अगर ये वन है तो ये भी वन होगा, मतलब ये वाली जो लेंथ है यहां से यहां तक की जो लेंथ है वो इसका डबल होगी। तो अगर ये आर है तो ये पूरा टू आर होगा। अब आया समझ में? अब देखो, अब बात को समझना, क्या मैं इस क्वेश्चन में ये बोल सकता हूं, क्या मैं इस क्वेश्चन में क्लियरली ये बोल सकता हूं कि ये दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर है? कौन से दो ट्रायंगल? कि ये एक राइट एंगल ट्रायंगल ये वाला that is A P O dash, और एक राइट एंगल ट्रायंगल ये बड़े वाला जो है थोड़ा that is A Q O, ये दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर है। बोल सकता हूं मैं कि सर ये दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर है? अगर ये दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर हैं, राइट, तो मान लो, मान लो एग्जाम्पल के लिए, एग्जाम्पल के लिए मान लो कि ये जो है ना, ये वाला सर्कल, ये जो सर्कल आपको दिख रहा है, इसकी ये वाली लेंथ मान लो एक्स है, ये वाली लेंथ एक्स है। तो जैसे आप देखो इसके जो बड़ा वाला आपको दिख रहा है ट्रायंगल, बड़े वाले ट्रायंगल में अगर ये आर है, अगर ये आर है, ठीक है, बड़े वाले ट्रायंगल में जैसे ये आपका क्या है, दैट इज आर है, तो ये पूरी लेंथ क्या है, यहां से यहां तक की पूरी लेंथ क्या है, दैट इज टू आर है, है ना भाई, ये आर है तो पूरी लेंथ क्या आपकी टू आर है, अगर आप ध्यान दें, ठीक है, अगर ये आर तो ये पूरी लेंथ क्या है, टू आर है। अगर आप इधर ध्यान दोगे तो अगर ये एक्स है, ठीक है, जैसे कि मान लो ये एक्स है, तो ये पूरी लेंथ क्या हो जाएगी, दैट इज टू एक्स हो जाएगी। अगर आप ध्यान दो यहां से यहां तक ये पूरी लेंथ क्या होगी, दैट इज टू एक्स हो जाएगी। कि लाइक ये एक्स है तो ये पूरी लेंथ क्या हो जाएगी, टू एक्स हो जाएगी, हो जाएगी ना, कि भाई ये एक्स है तो ये पूरी लेंथ टू एक्स हो जाएगी, कह सकता हूं मैं। लेकिन अभी पता है क्या, अभी ना आपको आर और एक्स के बीच में कोई रिलेशन निकालना है, आपको आर और एक्स के बीच में कोई रिलेशन निकालना है, इस बात पे ध्यान रखना। तो आप एक चीज को ध्यान दो, आप एक चीज ध्यान दो, तो जैसे मैंने बोला ये आर है तो ये टू आर, जैसे आप देख भी रहोगे कि ये O R O Q R है तो ये पूरी लेंथ टू, टू आर है, तो सिमिलरली एक्स है तो ये पूरी लेंथ क्या होगी, यहां मैं लिख देता हूं दैट इज टू एक्स हो गया ना, ये, ये पूरी लेंथ, ये पूरी लेंथ क्या होगी, टू एक्स होगी। और एक और चीज देखना, ये यहां से यहां तक की लेंथ क्या होगी, आर होगी, ये यहां से यहां तक की लेंथ आर होगी, और ये वाली लेंथ क्या होगी आपकी, एक्स होगी, है ना, ये वाली लेंथ एक्स होगी। अभी आपको समझ आएगा कि मैं ऐसे क्यों कर रहा हूं, मैं इस तरह से ब्रेक करके रीड क्यों कर रहा हूं। टू एक्स कैसे, क्योंकि यार जो पहला वाला आपको जो ट्रायंगल दिख रहा है उससे मैंने रिलेशन निकाला है कि रेशो पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखोगे क्वेश्चन को। एक बार मुझे चैट के थ्रू बताएंगे आप सभी बच्चे, एक बार ये बताओगे यहां तक क्लियर हुई है सारी बातें, एक बार थोड़ा सा मेरी श्योरिटी के लिए थोड़ा सा पहले मुझे एक बार क्लियर कर दो। हाँ जी, एक बार मेरी थोड़ी श्योरिटी के लिए एक बार थोड़ा सा क्लियर कर दो मुझे। हाँ अभी मैं आऊंगा, वो थर्टी डिग्री वाले पॉइंट पे मैं आऊंगा, थर्टी डिग्री वाले पॉइंट पे भी अभी मैं आऊंगा, ठीक है। चले आगे बढ़े, अगेन रिपीट कर दूं मैं एक बार। अच्छा मैं रिपीट कर देता हूं, एक मिनट देना, इसको थोड़ा हटाता हूं, आई थिंक थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो गया बच्चों के लिए, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा देता हूं हटा। ओके, इसको मैंने यहां पर दिया था ना, मिला, यहां पर मिला दिया था मैंने। ओके, एक मिनट दोगे जरा मुझे।
हम्म एक चीज करो, एक काम करो, मैं आपको बताता हूँ, एक छोटा सा आ, काम हम लोग इसमें और ये ऐड ऑन कर सकते हैं, उसको सुनना आप लोग। देखो इसमें ना आप एक काम, ये एडिशनल आप डाल सकते हो, इसमें एक इंफॉर्मेशन एडिशनल आप यूज कर सकते हो, वो क्या है उसके ऊपर बात कर लेते हैं। देखो हालांकि आप x लोगे टू एक्स आएगा, वो वाला पॉइंट तो आपको समझ में आ ही गया, x और टू एक्स वाला, ठीक है। या फिर r और टू आर पे भी अगर मैं बात करूं तो एक और थॉट है जिस पे हम लोग काम कर सकते हैं, वो भी सुन लेना। एक छोटा सा थॉट और है जिसके ऊपर हम लोग इस क्वेश्चन को लेके जा सकते हैं। देखो आई थिंक वो ज़्यादा ईजी रहेगा आप लोगों को समझने के लिए, बात को सुनना। देखो आप सबको मैंने बताया था कि जो हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है, जो हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या होता है कि जो लाइन होती है ना, जैसे ये जो लाइन आ रही है, है ना, याद होगा मैंने बताया था कि इक्विलेटरल ट्रायंगल दो लाइन ऐसे इक्वल से जो लाइन निकलती है। अब जैसे ये जो लाइन आ रही है तो आप कह सकते हो कि सर ये मीडियन है, एंगल बाइसेक्टर सब कुछ होती है ना, मीडियन एंगल बाइसेक्टर सब होता है। अब अगर ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ए एंगल कितना होगा, 60 डिग्री होगा, ए एंगल इज 60 डिग्री। तो इसका मतलब ये वाला एंगल कितना होगा, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल कितना होगा, ये वाला एंगल होगा आपका 30 डिग्री होगा, राइट, 30 डिग्री होगा ना, जो आपका ओ ए पी एंगल है, या फिर you can say O dash A P angle is 30 degree, right. आपने क्या करना है, आपको कहीं ना कहीं ये रिलेशंस निकालने हैं, आपको रेडियस का रिलेशन निकालना है, जैसे ये और ये, इनके बीच का रिलेशन बताना है। तो यहां पर आप समझना, अब 30 डिग्री के हिसाब से जैसे एक राइट एंगल ट्रायंगल हम बनाते हैं, जैसे आपको ये right angle triangle right now दिख रहा है, ठीक है, उसमें ये एंगल है, तो इस एंगल के हिसाब से इसको परपेंडिकुलर बोलते हैं। ज्यादा परेशान मत होना यार, अभी बाद में मैं बता भी दूंगा ढंग से आपको कि जैसे साइन थीटा होता है तो साइन थीटा क्या होता है हमारा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस होता है, ज्यादा परेशान मत होना। ये परपेंडिकुलर है, ये हाइपोटेनस है, तो sine theta is perpendicular upon hypotenuse. और साइन 30 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, साइन 30 डिग्री की वैल्यू होती है वन बाई टू होती है, sine 30 degree is one by two. तो उस बेसिस पे मैं ये कह सकता हूं कि ये वाली लेंथ अगर 1 है तो ये पूरी लेंथ क्या होगी मेरी, 2 होगी। ये मैं बोल सकता हूं कि ये 1 है तो ये 2 होगी। अभी कोई दिक्कत किसी बच्चे को? हाँ जी, हाँ या ना? अभी कोई दिक्कत है किसी बच्चे को? मैंने क्या बोला कि अगर ये वाली लेंथ 1 है तो ये वाली लेंथ क्या होगी, 2 होगी, होगी, राइट। अब यार इसको आपने 1 2 के रेशो में बोल दिया तो ये क्लियर हो गया कि ये जो राइट एंगल ट्रायंगल है, जैसे ए पी ओ डैश और ए क्यू ओ, तो जैसे ए पी ओ में ये 1 2 के रेशो में है तो इसमें भी ये 1 2 के रेशो में होगा, लेकिन आपने इसको 1 2 बोल दिया, इसको थोड़ी 1 2 बोलोगे, है ना। अब आप यहां क्या बोलोगे, जैसे कोई सिंबल दो इसको, जैसे आपने बोला सर इसकी रेडियस अगर आर है, इसकी रेडियस आर है, तो इस पूरे की रेडियस कितनी हो जाएगी, इस पूरे की रेडियस मेरी टू आर हो जाएगी। अभी ठीक है, अभी बताना, अभी ठीक है, अभी तो कोई दिक्कत नहीं, ये बेटर है जो मैंने इस तरह से लिखा है, ये बेटर है।
एक बार बताएंगे सभी बच्चे। मैंने क्या बोला, साइन थर्टी डिग्री को यूज कर लो, साइन थर्टी डिग्री यहां पे यूज करो। साइन थर्टी डिग्री क्या होता है, वन बाई टू होता है, मतलब परपेंडिकुलर वन और बेस टू। तो इसका मतलब जो ये परपेंडि सॉरी हाइपोटेनस टू, तो परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस वन टू के रेशो में, तो अगर ये आर है तो ये पूरी लेंथ क्या हो जाएगी आपकी, दैट इज टू आर हो जाएगी, ठीक है। अब आपने क्या करना है, अब आप कुछ जैसे मैंने कहा कनेक्शन के थ्रू या व्हाटएवर, आप आर की वैल्यू पता लगाओ कि अगर ये वन है तो आर की वैल्यू इन दैट केस क्या लोगे आप, है ना। तो आर की वैल्यू इस पर्टिकुलर केस में आप क्या लोगे, तो मेरे हिसाब से क्या आप ले सकते हो, दैट इज की सर टू अपॉन में, टू अपॉन में आर प्लस वन, ठीक है, क्या बोला मैंने, दैट इज टू अपॉन में, और यहां पर आपने क्या ले लिया, दैट इज ये आर हो जाएगा और ये वन हो जाएगा, है ना। तो this particular section upon this section, है ना, टू अपॉन में आर प्लस वन कर सकते हैं, and that is equal to, नहीं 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 नहीं, क्योंकि अगर ये मैंने वन लिया है, राइट, इस चीज को समझेंगे, क्योंकि this upon this equal to two, इससे तो इक्वल आ जाएगा, इससे तो कोई फायदा नहीं है। नहीं, एरिया गिवन है बट मैं उस पर जाना नहीं चाहता, वो तो मुझे पता है एरिया ऑफ लार्ज वाला है, वहां से हम लोग ठीक है, you know, then the area of the smaller circle, कि वहां से हम आर निकाल सकते हैं, ठीक है, और फिर आर के थ्रू हम लोग जा सकते हैं, तो वो तो खैर एक पॉइंट है। बट एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, एक मिनट देना बस मुझे आप, ठीक है, एक मिनट देना, एक पॉइंट है। नहीं, वन फोर डबल टू का यूज कर सकते हैं निकालने के लिए, ठीक है, बट अभी जैसे मैंने बोला कि वो मुद्दा नहीं है। हाँ सॉरी, नहीं मैं ये कह रहा हूं कि अगर हमने वन अपॉन आर और अगर इसको इस तरह से लिखा तो वो उसका कोई यूज नहीं है, वो तो कैंसिल आउट ही हो जाना है, ठीक है। यहां से, अ, आर से आर तो फिर कैंसिल आउट ही हो जाएगा, ठीक है। एक तरीका तो ये है नो डाउट, जो आप, जो अपन ये कह सकते हैं कि सर जो बड़े वाले सर्कल का एरिया है, ठीक है, जो बड़े वाले सर्कल का एरिया दैट इज वन फोर डबल टू, उसके इक्वल रख दें तो वहां से हम आंसर पे जा सकते हैं। लेकिन एक मिनट आप बस मुझे देना, इसमें ना एक छोटा सा काम हम और कर सकते हैं। जैसे वन है, ये टू है, राइट, और ये अगर मेरा, अगर ये लेंथ मेरी आर है तो ये जो पूरी लेंथ होगी यहां से लेकर के यहां तक की लेंथ, यहां से लेकर के यहां तक, ये आर प्लस वन होगी। तो इन शॉर्ट मैं ये कह सकता हूं कि आर, आर प्लस वन यानी R plus three upon R plus three upon R is equal to two by one, right. So R plus three is equal to two R, तो यहां से आर की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी, थ्री आ जाएगी। हाँ अब ठीक है। तो जो छोटा सर्कल है और जो बड़ा सर्कल है, इसकी रेडियस क्या है, इसकी रेडियस वन है तो इसकी रेडियस थ्री है, तो इनका जो एरिया होगा ये वन होगा, ये नाइन होगा। नाइन की वैल्यू कितनी है, वन फोर डबल टू है। कनेक्ट कितने पे हो रहा है, वन फिफ्टी एट पे कनेक्ट हो रहा है, तो इसका सीधा आंसर क्या होगा, वन फिफ्टी एट होगा। ये बात आई समझ में सबको? इसलिए मैं कह रहा हूं इसके थ्रू मैं बस ये बताना चाह रहा हूं, उस पर जाने की जरूरत नहीं है। क्या ये समझ आई ये मैंने कैसे लिखा है, एक बार बताएंगे चैट के थ्रू। देखो आर अपॉन टू आर करोगे तो आर से आर तो कट ही जाना है, तो उसका कोई फायदा थोड़ी है। देखो मैंने ये बोला, मैंने ये बोला, मैंने यहां पर ये बोला आर प्लस थ्री है। देखो मैंने ये बोला, अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करोगे बात को, एक मिनट रुको, देखो क्वेश्चन जैसे ये था, क्वेश्चन जैसे ये था कि हाँ ये आपका थोड़ा सा बड़ा बनाता हूं मैं, ठीक है, क्योंकि ना मेन है थोड़ा सा ना इसको बड़ा बनाते हैं, ठीक है। ये यहां पर एक तो पहले एक सर्कल यहां पर ये है, ठीक है, एक सर्कल सपोज ये हो गया, और एक सर्कल ना यहां पर ये बना हुआ है, ठीक है, एक सर्कल यहां पर अपना ये बन गया। अब यहां पर मैंने क्या करा, यहां पर सबसे पहले पॉइंट मैंने रखा, जैसे मान लो ये, आ, यहां पर आ जाओ, ये मैंने बनाया और ये मैंने बनाया, ठीक है, ये यहां पर परपेंडिकुलर है, ये पॉइंट ए है, मान लो ये पॉइंट पी है और ये पॉइंट आपका ओ है। अब ए एंगल जो है, अब मुद्दा ये है कि जो ए एंगल है वो 60 डिग्री है, पूरा का पूरा ए एंगल 60 डिग्री है। तो आपका ये कहना होगा कि सर यहां पर अगर हम देखें ए पी और ओ में, ए पी ओ में, सर ये एंगल अगर आप थीटा लेते हो, थीटा क्यों 30 डिग्री है, थीटा भी क्यों लेना, गिवन है कि 30 डिग्री है, तो सर अगर आप इस एंगल को लेते हो दैट इज, सर अगर आप इसे 30 डिग्री लेते हो तो सर इस हिसाब से क्या होगा कि sine 30 degree is equal to P O यानी कि परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस, राइट, पी ओ अपॉन में A O is equal to one by two हो जाएगा। मतलब सर अगर ये वन है तो ये लेंथ क्या होगी, टू होगी, ठीक है, ये वन तो ये टू। तो अब उसके ध्यान से मेरी बात को सुनते हुए चलना। अब यहां पर मैं इसको नीचे लेकर आया, ठीक है, और इसको मैंने यहां पर दिया मिला। अब ये परपेंडिकुलर और ये क्या आपका ओ डैश है। अब देखो ये जो राइट एंगल ट्रायंगल है ए पी ओ और ये जो ट्रायंगल है दैट इज ए क्यू ओ, एक राइट एंगल ट्रायंगल है ए पी ओ और एक है ए क्यू ओ डैश, ये दोनों के दोनों राइट एंगल ट्रायंगल है और क्या है, दोनों राइट एंगल ट्रायंगल है ये दोनों और सिमिलर है। तो यहां पर दिख रहा है कि बेस और हाइपोटेनस वन टू के रेशो में, बेस और हाइपोटेनस वन टू के रेशो में है। तो सर इस हिसाब से, तो सर इस हिसाब से अगर मान लो सर ये आर है, अगर ये आर है, ठीक है, वो भी छोड़ो, ये आर है, तो सर यहां पर ये लेंथ यहां से यहां तक क्या हो गई, आर होगी। सर अगर इसकी रेडियस है आर है तो ये भी आर होगी। ये लेंथ क्या है, यहां से यहां तक, यहां से यहां तक ये क्या है, वन है भाई, ये वन है। अगर, अगर यहां पर आप देखो तो ये अगर वन है तो ये भी क्या है, वन है। ठीक, ध्यान से देखना। अब एक राइट एंगल ट्रायंगल आपके सामने ये है, that is A P O, जिसमें मैंने कहा इसकी ये साइड वन है, ये साइड टू है। और एक राइट एंगल ट्रायंगल आपके सामने है that is A Q O dash, जिसमें ये आर है। और ये पूरी लेंथ कितनी है, ये पूरी length A O, A O dash कितना है, तो देखो यहां से यहां तक की लेंथ टू, ये लेंथ वन और ये आर। तो क्या ये लेंथ आर प्लस थ्री नहीं हो गई, ये लेंथ आर प्लस थ्री हो गई। तो इसका मतलब टू अपॉन वन, क्योंकि अगर दोनों ट्रायंगल सिमिलर है साइडें प्रोपोर्शनल होंगी, two upon one is equal to R plus three upon R, तो यहां से आर की वैल्यू क्या आएगी, तीन आएगी। अब आया समझ में, अब आया समझ में सबको, राइट। अब मैंने क्या बोला, जब दो शेप सिमिलर होती हैं, जब दो शेप सिमिलर होती हैं तो उनके एरिया, जैसे यहां पर दो ट्रायंगल, अब भाई सर्कल तो सिमिलर ही होते हैं, सर्कल क्या होते हैं, अब जैसे एक छोटा सर्कल, ये बड़ा सर्कल, सर्कल तो सिमिलर होते हैं भाई। छोटे सर्कल की रेडियस आपने वन ली थी, बड़े सर्कल की रेडियस तीन आ रही है, तो रेडियस वन थ्री के रेशो में है, तो एरिया क्या होगा, बता रखा है ना मैंने, जब दो सिमिलर शेप हैं, दो सिमिलर शेप में अगर रेडियस साइड ये सब ए बी के रेशो में है तो एरिया स्क्वायर के रेशो में होता है। वन का स्क्वायर वन और इसका स्क्वायर नाइन, यानी बड़े वाले सर्कल का एरिया छोटे वाले का नौ गुना होगा। अब इसका एरिया दे रखा है one four double two, connect कितने पे हो रहा है, नाइन को अगर वन फोर डबल टू बनाना है तो मल्टीप्लाई वन फिफ्टी एट करना होगा, समझ गए। तो ये इजी तरीका है, इस पे आपका मैं दिमाग लगाना चाहता हूं, मैं उस पे नहीं चाहता कि आप वन फोर डबल टू से कनेक्ट करो, क्योंकि वन फोर डबल टू पे ले गए, ये आर, ये टू आर, फिर पाइथागोरस थ्योरम से ये हाइट निकालोगे, फिर दोनों को मल्टीप्लाई करके वन फोर डबल टू, फिर वहां से आप आर निकालोगे, वो थोड़ा टफ हो जाएगा। आया समझ में? हाँ, छोटे को मैंने एज्यूम किया है, लेकिन दोनों का देखो किसी भी क्वेश्चन में एक एक्स मानोगे ना, ये नहीं कि इसको भी लेट कर लिया इसको भी लेट कर लिया, ऐसे नहीं होता। हाँ, इसीलिए मैं वेट कर रहा था क्योंकि थोड़ा सा कुछ ध्यान शायद मेरा कहीं और चला गया था, पर बात समझ आ गई सभी बच्चों को। तो यार यहां पर हमारा ये राइट नाउ पोर्शन खत्म होता है, that is in centre, right. अभी आ-, आगे की चीजें आसान है। अभी जैसे मैंने क्या बोला, आज का सेशन है बस जो थोड़ा हेक्टिक लगेगा, आपका इंटरेस्ट डेवलप हो गया ना, बाकी चीजें ना आपको रिपीट होते हुए लगेंगी। तो अब एक काम करते हैं, पांच मिनट का ब्रेक ले लेते हैं, ठीक है, चलेगा, पांच मिनट का अपन ब्रेक ले लेते हैं। और कुछ बच्चे अगर लाइव ही रहना चाहते हैं लाइव ही रहो, पांच मिनट का ब्रेक ले लेते हैं, और फिर उसके बाद मैं मतलब आपको यू नो टेलीग्राम पे भी मैसेज डाल दूंगा कि क्लास स्टार्टेड। तो अपन अभी फिलहाल में पांच मिनट का ब्रेक ले रहे हैं, ठीक है, पांच मिनट का ब्रेक है, फिर क्लास को रिज्यूम करते हैं, चलेगा। कुछ पानी पीना है, कुछ और करना है, कॉफी वॉफी पीनी है, ठीक है, वो आप पी सकते हैं।
थोड़ा सा रिकैप किस चीज का? नहीं, मैं भी पाँच मिनट ब्रेक ले लेता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा रिकैप देता हूँ आयुष में, ठीक है। इनफैक्ट आयुष एक काम करो, अगर कहीं नोट्स बना रहे हो तो पाँच मिनट जरा एक बार रिवाइज कर लो, ठीक है। हाँ, मैं भी जरा चाय पी लेता हूँ, बस पाँच मिनट देना।
ओके, सो करें, स्टार्ट करें डिस्कशन। मैं शेयर कर दूं पहले तो। चलो शुरू करें। ओके <clears throat> हाँ, तब तक ट्रिपलेट, अच्छा एक बच्चे ने अच्छा लिखा कि जब तक तुम ट्रिपलेट याद करो, ठीक है, <laughs> जब तक ये वापस आ रहे हैं। आ गए सभी बच्चे? अच्छा प्रोसेस में है। मेंसुरेशन हाँ इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल है यार, ठीक है। आ, मतलब लेकिन अगर आपको Geometry समझ में आ गई ना, एक बार आपको Geometry समझ आ गई तो मेंसुरेशन में दिक्कत नहीं आती है, ठीक है। मेंसुरेशन में उस लेवल का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको, ठीक है। अगर आपको Geometry समझ आ गई है तो मेंसुरेशन में ऐसा कोई इशू नहीं आता है, वो ईजिली हो जाता है।
फॉर्मूला बुक मैं शेयर कर दूंगा ग्रुप में एक बार दोबारा, ठीक है। फॉर्मूला बुक मैं शेयर कर दूंगा, उसको लेके परेशान मत हो आप सब। लॉग मैंने करा दिया है, वन शॉट की प्लेलिस्ट देखना आप, ठीक है, वन शॉट की प्लेलिस्ट देखना, वहां पर मैंने लॉग करा रखा है, ठीक है। अलजेब्रा में जाके आप डिटेल में भी पढ़ सकते हो, नहीं तो वन शॉट में तो मैंने करा ही दिया है। हाँ, बाकी बच्चे भी इन्फॉर्म कर देते हैं इस बारे में, ठीक है, कि भाई हो चुका है। चलो यार, अभी कहानी एक बार वापस रिज्यूम करें अपनी। चलो आगे बात सुनना यार। अब क्योंकि हमने, अ, डिस्कशन किया था, अ, क्योंकि अभी हम इन सेंटर पढ़ रहे थे, तो इन सेंटर के दौरान हम लोगों ने डिस्कशन किया एंगल बाइसेक्टर पे भी, है ना। एंगल बाइसेक्टर पे जब बात हो गई है तो उसको भी कंप्लीट कर लेते हैं। दो चार फॉर्मूले बस फटाफट से लिख लो, एंगल बाइसेक्टर, ठीक है। तो इंटीरियर एंगल बाइसेक्टर से रिलेटेड बस एक छोटी दो बातें आपको ध्यान रखनी है। इंटीरियर एंगल बाइसेक्टर से रिलेटेड क्या है वो दो बातें जो आपको ध्यान रखनी है, वो सुन लेना। क्या, अगर मान लो मैंने आपके सामने एक ट्रायंगल बनाया है, ठीक है, ये दो बातें आपको पता होनी चाहिए। अगर मैंने एबीसी नाम का आपके सामने एक ट्रायंगल बनाया, ठीक है, उसमें ये मैंने बनाया एक एंगल बाइसेक्टर, और ये क्योंकि अंदर की तरफ है तो इंटीरियर एंगल बाइसेक्टर कहलाएगा। ऑब्वियसली ये दोनों एंगल आपस में इक्वल होंगे। अब देखो होता क्या है, ए से जाने वाली दोनों साइडें, जैसे मान लो ये वाली साइड, मतलब पहली बात ये निकल के आती है क्या, ए से जाने वाली, अगर एडी नाम का मैंने एंगल बाइसेक्टर बनाया तो ए से जाने वाली दोनों साइडों का जो रेशो होगा, मतलब कि AB upon AC will be equal to A से जाने वाली दोनों साइडों का जो रेशो होगा उसी रेशो में ये बेस को काटेगा। एंगल बाइसेक्टर बेस को उसी रेशो में काटेगा जिस रेशो में ए से जाने वाली दोनों साइडें हैं, यानी कि BD अपॉन CD। क्या ये बात क्लियर है सभी को? मैंने क्या बोला, ए से जाने वाली दोनों साइडों का जो रेशो होगा, ठीक है, ए से दोनों साइडें जा रही हैं, ये दोनों साइडें, इन दोनों साइडों का जो रेशो होगा उसी रेशो में वो बेस को काटेगा, ये बात आपको ध्यान रखनी है। और दूसरा और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट अगेन जो कि मैंने देखा है कम बच्चों को पता होता है, कुछ बातें हैं यार जो कम बच्चों को पता होती हैं, वो क्या है, अगर मान लो ये वाली साइड ए है, ये वाली साइड बी है, और बी से डी तक की लेंथ क्या है, दैट इज एम, और ये वाली लेंथ डी से यहां से यहां तक की लेंथ आपकी एम है, और यहां से यहां तक की लेंथ आपकी क्या है, दैट इज एन है, और जो एंगल बाइसेक्टर की लेंथ है दैट इज एक्स। तो एंगल बाइसेक्टर की लेंथ हमें निकालने आनी चाहिए। एंगल बाइसेक्टर यानी एडी की लेंथ कैसे निकालते हैं, that is x square equal to में आ, ए से जाने वाली दोनों साइडों को मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि ए बी, और माइनस में जिस रेशो में उसने बेस को काटा उसको मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि एम एन। तो ये दो बातें आपको ध्यान रखनी है, बिल्कुल ऐसे बस पता होनी चाहिए, ठीक है।
दो बातें एंगल बाइसेक्टर पे कि एंगल बाइसेक्टर बेस को किस रेशो में काटता है, ए से जाने वाली दोनों साइडों का जो रेशो होगा उसी रेशो में वो बेस को काटेगा। और एंगल बाइसेक्टर की लेंथ क्या होती है, तो ए से जाने वाली दोनों साइडों को मल्टीप्लाई करो और बेस को जिस वैल्यू पे उसने कट किया उन दोनों को मल्टीप्लाई करके डिफरेंस निकाल दो। ठीक है, एक क्वेश्चन है, फटाफट से सॉल्व कर दो। एक छोटा सा क्वेश्चन है इसी से रिलेटेड। इन ट्रायंगल एबीसी, ठीक है, एक ट्रायंगल है आपके सामने एबीसी नाम का, तो ये एबीसी नाम का एक मैंने ट्रायंगल बनाया, उसके अंदर एबी की लेंथ है 16, एसी की लेंथ है 12 और बीसी की लेंथ क्या आपकी, दैट इज 21 है। तो मैंने कहा लेंथ ऑफ एंगल बाइसेक्टर बताओ, तो इस एक क्वेश्चन में दोनों बातें यूज हो जाएंगी, दैट्स वाई मैंने ये कराया। ठीक है, दैट्स वाई मैं आपको ये करा रहा हूं, आ, क्योंकि इसी एक क्वेश्चन में दोनों बातें यूज हो जाएंगी। ये 16 है, ये 12 है, ये 21 है। ठीक है, तो मान लो ये आपका एंगल बाइसेक्टर है, ये है आपका दैट इज एंगल बाइसेक्टर, ये है आपका एंगल बाइसेक्टर। ठीक है, ये आपका एंगल बाइसेक्टर हो गया। तो यहां पे सीधी सी बात है, सबसे पहला डी, देखो यहां पर अगर आप इन दोनों साइडों को कैंसिल आउट करो, दैट इज 16 अपॉन 12 will be equal to B D upon D C, यानी कि 4 और 3। तो इन शॉर्ट बी डी और डी सी का रेशो कितना होगा, दैट इज 4 रेशो 3 होगा। तो अगर आपको बताना है बी डी की लेंथ क्या होगी, तो जी 4 बाय चार और तीन सात, four by seven of twenty one, यानी कि 12 होगी ये लेंथ। अब अगर ये 12 है तो ऑब्वियसली ये वाली लेंथ 9 होगी। तो आपको बताना है एंगल बाइसेक्टर की लेंथ यानी एडी की लेंथ बतानी है। तो क्या करेंगे हम लोग, एडी का स्क्वायर इज इक्वल टू ए से जाने वाली दोनों साइडों को मल्टीप्लाई करो, यानी कि 16 इंटू बारह और माइनस जिस वैल्यू पे उसने बेस को काटा यानी कि 12 इंटू नौ, दोनों को मल्टीप्लाई करके डिफरेंस निकाल लेना। तो यहां से एडी का स्क्वायर क्या आ जाएगा, दिस इज 192, दिस इज 108, यानी कि 84 आ जाएगा। तो एडी की लेंथ कितनी आ जाएगी आपकी, दैट इज अंडर रूट 84 आ जाएगी। सही है जी, बात क्लियर है सभी को, ये बात आप ध्यान रखना। तो ये एक सिंगल क्वेश्चन पे दोनों काम हो गए हमारे, एक तो एंगल बाइसेक्टर किस रेशो में काटता है वो बात भी हो गई, और दूसरा एंगल बाइसेक्टर की लेंथ भी निकल गई। एक बात आप ध्यान रखना, एक्सटीरियर एंगल बाइसेक्टर थ्योरम, मतलब अगर मैंने आपके सामने एक ट्रायंगल बनाया है, ठीक है, ये मैंने आपके सामने एक ट्रायंगल बनाया, अब ये इसका एक्सटीरियर एंगल है, ये इसका एक्सटीरियर एंगल है, तो exterior angle, exterior angle bisector theorem, मतलब ये एक्सटीरियर एंगल का बाइसेक्टर है जो ऑब्वियसली बाहर की तरफ जाएगा, जो क्या होगा बाहर की तरफ जाएगा, इस लाइन को एक्सटेंड कर दो, ठीक है। तो यहां पर ये क्या आपका ए, ये बी और ये सी और ये डी, तो सेम वही इंटीरियर एंगल के बाइसेक्टर वाला ही फॉर्मूला यहां पे भी लगेगा। ए से जाने वाली दोनों साइडों का जो रेशो होगा यानी कि ए बी अपॉन में A C, that will be equal to, that will be equal to किस रेशो में काटा यानी कि B D upon B D upon C D, क्या हो जाएगा बी डी अपॉन में सी डी हो जाएगा। देखो सीधा सा याद रखा करो, ए है ना, आप ऐसे समझो ए है, एंगल बाइसेक्टर क्या है, एंगल बाइसेक्टर एडी है ना, ये है ना एक्सटीरियर एंगल बाइसेक्टर, ठीक है। क्या पॉइंट दिख रहा है ए, और यहां पर क्या दिख रहा है डी, तो यहां पर लिखो ए अपॉन ए, यहां पर लिखो डी अपॉन डी, और बाकी क्या बच गया बी सी, तो यहां पर बी, यहां सी, यहां बी, यहां सी, बात खत्म। समझ गए बात सभी बच्चे, ठीक है। तो आपको बस इसका फॉर्मूला पता होना चाहिए, इस पर बेस्ड क्वेश्चन अगर आ जाता है तो डील कर लोगे आप बड़े आराम से, ठीक है। ओके, तो यार यहां पर बातें खत्म होती हैं। स्टीवर्ट थ्योरम की बात एक बच्चे ने करी, आयुष ने। स्टीवर्ट थ्योरम अभी मैं थोड़ी देर में आपको बताऊंगा, ठीक है। पर आगे बढ़े, अब आते हैं जरा सरकम सेंटर पे, ठीक है। अब बात करते हैं सरकम सेंटर पे। सरकम सेंटर का क्या सीन है वो आप ध्यान से सुनना। सरकम सेंटर नाम से पता लग रहा है कि एक ट्रायंगल होगा, कि क्या होगा सर, एक ट्रायंगल होगा और उस ट्रायंगल के सरकम सेंटर मतलब चारों तरफ एक सर्कल होगा, उसके चारों तरफ सर एक सर्कल होगा, उसको ना रिवॉल्व ऐसे पूरा सर्कल ने घेर रखा होगा उसको। ये हो गया ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी, और ये हो गया आपका दैट इज सेंटर, ये हो गया सेंटर। इसी को हम लोग कहते हैं, ये जो है ना, इसी को हम लोग कहते हैं सरकम सेंटर, इसी को हम लोग सरकम सेंटर कहते हैं, ठीक है। अब इसकी जो रेडियस होती है उसे हम बोलते हैं सरकम रेडियस, यानी कि बीसी, इसको नाम दे दो, क्या नाम दोगे, ओ नाम दे दो, B O, O C, A O, ये सब होते हैं कैपिटल आर मतलब सरकम रेडियस। तो यहां पर ए ओ बराबर होता है ओ बी के and this is equal to C O, और इन सबको हम लोग कहते हैं कैपिटल आर। कैपिटल आर का मतलब होता है circum radius, circum radius, okay. अब दो चार बातें जो आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहला, जैसे मैंने बताया, कई क्वेश्चन में डायरेक्ट सरकम सेंटर नहीं बोलेगा, सरकम सेंटर के डेफिनेशन दे देगा। सरकम सेंटर क्या होता है? इन सेंटर होता था equidistant from the sides, circum centre होता है equidistant from all the vertices, vertices. और इन सेंटर होता था intersecting point of angle bisectors, ये होता है intersecting point of all the three perpendicular bisector. मतलब कहने का यह है कि अगर मैंने आपके सामने एक ट्रायंगल बनाया, लेट से ये, तो आप एक इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाओ, ये इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, एक इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाओ, ये एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इसका, और एक इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाओ। तो ये सारे के सारे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जहां टकराते हैं उसी को हम लोग सरकम सेंटर बोलते हैं। इसकी पोजीशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है यार, पोजीशन, आ, इसका सुनना और समझना बहुत जरूरी है क्योंकि पोजीशन इंपॉर्टेंट है इसमें, ठीक है। सरकम सेंटर की जो पोजीशंस है वो थोड़ा ध्यान देने वाली बात है, ठीक है। इसकी पोजीशन में यार ज्यादा कुछ नहीं है, सिंपल सी बात, आप बस ये ध्यान रखो कि अगर मैं बात करूं एक्यूट की, अगर मैं बात करूं एक्यूट ट्रायंगल की, तो एक्यूट में ये इनसाइड रहता है, सरकम सेंटर क्या रहता है, इनसाइड रहता है एक्यूट में। कैसे? अगर एक्यूट ट्रायंगल है सरकम सेंटर अंदर होगा। अगर मैं बात करूं दैट इज ऑब्ट्यूस की, अगर मैं ऑब्ट्यूस ट्रायंगल बनाता हूं तो उसमें ऑब्ट्यूज में ये आउटसाइड होता है। कहां होता है? आउटसाइड होता है, बाहर होता है। क्योंकि अगर आप एक ऑब्ट्यूज ट्रायंगल बनाओगे तो आपका जो सरकम सेंटर है ना वो बाहर की तरफ बनेगा, राइट। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट दैट इज सरकम सेंटर, और सॉरी राइट एंगल ट्रायंगल। अगर मैं राइट ट्रायंगल की बात करूं तो राइट ट्रायंगल में क्या होता है? राइट ट्रायंगल में तो राइट, राइट ट्रायंगल के अंदर क्या होता है? ये होता है हाइपोटेनस पे। कहां पर होता है? ये होता है हाइपोटेनस के ऊपर होता है, हाइपोटेनस पे। यानी अगर मैंने ये राइट एंगल ट्रायंगल बनाया है ना, तो इसकी जो पोजीशन है ना, यानी ये एबीसी नाम का मैंने राइट एंगल ट्रायंगल बनाया, तो आपका जो सरकम सेंटर होगा ना वो यहां पर होगा, हाइपोटेनस पे होगा। क्या ये बात क्लियर है सभी बच्चों को? एक बार मुझे चैट के थ्रू बता दो प्लीज फटाफट से, ठीक है। इनसाइड होगा, आउटसाइड होगा, हाइपोटेनस पे होगा, ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है। और एक और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और एक बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग पॉइंट यहां से निकल के आता है, वो और सुन लेते हैं हम लोग, ठीक है, वो आप लोग और सुन लेना क्या, ठीक है, वो सुनना जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, अभी थोड़ी देर में बात करता हूं या तो मैं। अब आते हैं कि scalene triangle, right triangle, equilateral triangle, इन सब के अंदर सरकम रेडियस कैसे निकाली जाती है, जिसे कि हम लोग स्मॉल आर बोलते हैं, ठीक है। जैसे हमने इन रेडियस देखा था कि तीनों केसेस में इन रेडियस कैसे निकलती है, अब हम सरकम रेडियस देखते हैं कि तीनों केसेस में सरकम रेडियस कैसे निकलती है। तो अगर आपके सामने एक स्केलन ट्रायंगल है, मतलब जिसकी तीनों साइड है, लाइक एक साइड ए है, ये बी है, ये सी है, तो यहां पर आपने क्या करना है, इसमें यूज करना है कि area of triangle is equal to A into B into C upon में फोर आर, ठीक है। इसका मतलब आपको पता है एरिया ऑफ ट्रायंगल है, ए बी सी साइड है, कैपिटल आर का मतलब सरकम रेडियस। और अगर मैं बात करूं राइट एंगल ट्रायंगल की, अगर मैं बात करूं राइट एंगल ट्रायंगल की, दैट इज ए बी और ये हाइपोटेनस सी है, तो सरकम रेडियस क्या होता है, हाइपोटेनस का आधा होगा, यानी सी का हाफ होगा। सी मतलब क्या, हाइपोटेनस। और अगर मैं बात करूं इक्विलैटरल, तो यार इक्विलैटरल में आप सबको पता होगा, अभी मैंने पीछे भी पूरा डेरिवेट करके बताया था, इक्विलैटरल की तो पूरी डेरिवेशन मैंने आपको बता दी थी, आप सबको मेरे हिसाब से याद होना चाहिए, ठीक है। तो इसमें जो हम लोग निकालते हैं दैट इज, अगर हम लोग सरकम रेडियस निकालें तो जैसे मैंने बताया था इक्विलैटरल में हाइट क्या होती है, root three by two A होती है। सरकम रेडियस क्या होता है, टू बाई थ्री होता है हाइट का, तो root three by two A, right. Two से टू कटेगा, ए अपॉन रूट थ्री होता है। क्या होता है, दैट इज ए अपॉन में रूट थ्री होता है। क्या ये बात क्लियर है सबको? तो ये बात ध्यान रखना, स्केलन राइट और इक्विलैटरल ट्रायंगल में कैसे कैसे सरकम रेडियस कैलकुलेट किया जाता है। लेकिन इसमें से राइट एंगल और स्केलन ट्रायंगल, इन दो चीजों पे मैं आपसे बात करना चाहूंगा, ठीक है। अगर मैं बात करूं distance between in centre circum centre, थोड़ी देर में बात करता हूं इस पे मैं। हम्म, डेरिवेशन के लिए जगह नहीं छोड़ी मैंने, पोजीशन वगैरह तो हो गई ना यार, डेरिवेशन के लिए जगह छोड़नी चाहिए थी मुझे। आ, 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 कोई खाली पेज है, एक मिनट रुको, आगे होगा। हम्म, तो यहाँ पर मैं आता हूं। सबसे पहले यार मैं आ, बात करूँगा राइट एंगल ट्रायंगल। आइसोसेलेस विवेक, जो स्केलन वाला सीन है ना, ए ए मतलब स्केलन में क्या होता है, ए बी सी होता है। अगर आइसोसेलेस होगा तो दो साइड इक्वल होंगे, यानी ए ए बी होगा, ठीक है। तो सेम फॉर्मूला आप आइसोसेलेस में यूज कर देना, ठीक है। क्या नाम है, विवेक, ठीक है। अब जरा यार बात करते हैं राइट एंगल ट्रायंगल पे। पहले हम लोग बात करते हैं राइट ट्रायंगल पे। देखो राइट ट्रायंगल का क्या सीन है उसको जरा आप लोग सुनना मेरी बात को ध्यान से, ठीक है। देखो राइट ट्रायंगल में मैंने क्या बताया था, सीधा सीधा बता दिया था कि भाई हाइपोटेनस का आधा होता है, ठीक है। एक बात आप सभी बच्चे देखना, आप सबको ये बात पता है कि अगर मैंने एक सर्कल के अंदर, एक सर्कल के अंदर अगर मैं एक डायामीटर बनाता हूं, मेरे ख्याल आप में से कई बच्चों को बात पता होगी, अगर ए बी जो है वो सर्कल का डायामीटर है तो डायामीटर सर्कल पे हमेशा 90 डिग्री बनाता है। क्या ये बात आप सभी बच्चों को पता है कि डायामीटर सर्कल पे हमेशा क्या बनाता है, 90 डिग्री बनाता है? ये बात पता है ना सब बच्चों को? नहीं पता है तो ध्यान रखना, ठीक है। अब यहाँ से समझ में ये निकल के आया क्या, अगर आप देखो मान लो ये सेंटर है तो ये क्या है, ये क्या हुआ आपका, ये क्या हुआ आपका रेडियस। अब भाई ट्रायंगल के चारों तरफ सर्कल है तो सरकम रेडियस। ये क्या हुआ, सरकम रेडियस। ये क्या हुआ, सरकम रेडियस। तो कहीं ना कहीं आप ये कह सकते हो कि सर ए बी जो कि बेसिकली हाइपोटेनस है, जो कि बेसिकली हाइपोटेनस है, दैट इज टू आर। तो इसका मतलब सर अगर आर निकालना है तो क्या करेंगे, हाइपोटेनस का आधा कर देंगे, राइट। और एक और बात देखना, मीडियन क्या होता है, मीडियन होता है जो बेस को इक्वली डिवाइड करता है। मीडियन क्या होता है, जो बेस को इक्वली डिवाइड करता है। तो कहीं ना कहीं आप ये कह सकते हो कि सर ये जो सीओ है, ये जो आपने सीओ बनाया है that is median, that is median, जिसे मैं एम बोल देता हूँ। तो इसका मतलब सर जो एम होता है वो सरकम रेडियस के बराबर ही होता है। तो अगर सर किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में, इससे मुझे यह समझ में आया, इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान रखना इस बात को, कि सर किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर, जैसे एबीसी राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, जिसमें बी आपका 90 डिग्री है, अगर आपने जो बीडी बनाया है, अगर आपका जो बीडी है, ये बीडी, अगर ये बीडी आपका मीडियन है, तो मीडियन कैसे निकाला जाता है, बीडी कैसे निकाला जाता है, अगेन हाइपोटेनस का आधा कर दिया जाता है। इसको ध्यान रखना, बहुत ज्यादा बेहतरीन पॉइंट है ये। यस और नो, क्या बात ये क्लियर है सभी को? क्या ये बात सभी बच्चों को समझ आ गई है?
ठीक है, अब मैं आपको बताता हूं, अगेन मैं चाहूंगा डेरिवेशन देखो, अगेन मैं चाहता हूं थोड़ी सी डेरिवेशन देखना जो मैंने स्केलन ट्रायंगल, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ी डेरिवेशन सुनना एक बार मेरे से, ठीक है। ये रिजल्ट आप लिख भी लेना क्योंकि ये रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब जरा बात करते हैं स्केलन ट्रायंगल पे, ध्यान से सुनना, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। देखो, अगर मैंने आपके सामने, जैसे ध्यान से सुनना, ये मैंने आपके सामने एक ट्रायंगल बनाया, ठीक है, ये मैंने आपके सामने एक ट्रायंगल बनाया, दैट इज ए, ये बी और ये सी, ओके डन। अच्छा, मैंने एंगल तो बताया नहीं ना यार, सरकम सेंटर में एंगल कैसे निकालते हैं वो तो मैंने बताया नहीं, ये तो हो गया था। सरकम सेंटर में एंगल कैसे निकालते हैं वो मैंने बताया नहीं, एक मिनट यहां पे बता देता हूं मैं। जैसे इन सेंटर का था ना 90 प्लस हाफ ऑफ ए, ऐसे करके मैंने बताया था, राइट। इसको भी जरा आप सुन लेना। देखो, अगर मैंने आपके सामने एक ट्रायंगल बनाया, that is A B C, और जो ओ है ना, और जो ओ है, ओ आपका क्या है, दैट इज सरकम सेंटर है। ओ क्या है आपका, ये जो ओ है दिस इज सरकम सेंटर, ठीक है। तो एंगल बी ओ सी जो है ना वो डबल होता है एंगल ए का, वो डबल होगा किसका, एंगल ए का डबल होगा। क्या ये बात क्लियर है सभी को? वैसे पता होगा मेरे ख्याल, नहीं पता तो ध्यान रखना कि एंगल बी ओ सी, अगर ये एंगल थीटा है ना तो ये वाला एंगल क्या होगा आपका, टू थीटा होगा, है ना, ये बात ध्यान रखना, ठीक है जी। बात ऐसे करके हम लोग, जैसे उसमें क्या था, इन सेंटर में 90 प्लस हाफ ऑफ ए, इसमें क्या होता है, डबल एंगल होता है, ठीक है। अब आते हैं जरा इस पॉइंट पे, क्योंकि बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग पॉइंट है, आपके फंडे बहुत क्लियर करेगा ये। अब जो मैं बोलने वाला हूं ध्यान से देखना। देखो यहां पर अगर आप देखो तो ये वाला जो एंगल है, ये वाला एंगल, जैसे मान लो ये ओ क्या है आपका, ओ क्या है आपका, दैट इज सरकम सेंटर, ठीक है। ओ मतलब क्या है मेरा, सरकम सेंटर है, सरकम सेंटर। ध्यान से देखना, आपका कहना होगा कि सर यहां पर जो आपने बनाया, जैसे ये आपने बनाया, ठीक है, ये चीज, ठीक है। अब आप कहोगे कि सर देखो ये जो एंगल बी ओ सी है, ठीक है, अगर सर ये एंगल क्या है आपका, जैसे ये पूरा का पूरा एंगल आपका लेट से थीटा बोल दूं मैं इसे, एंगल ए, राइट, या चलो मैं इसको थीटा बोलता हूं। ये वाला एंगल अगर मेरा थीटा है, अगर मेरा एंगल ए क्या है, दैट इज थीटा है, तो सर एंगल बी ओ सी क्या होगा, that will be two theta, that will be two theta. अब बात को सुनना, आपको पता है कि सर जो ओ बी है और जो ओ सी है ये दोनों सरकम रेडियस है। ओ बी और ओ सी क्या है, सरकम रेडियस है, right, capital R capital R.
अच्छा ओ क्या बताया था मैंने? मैंने क्या बताया था? सरकम रेडियस क्या होती है? दैट इज परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। अगर किसी ट्रायंगल के आप परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स बना रहे हो, मतलब ऐसी लाइनें जो उसे परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट कर रही हैं, तो जहां पर वो टकराएंगी that will be the circumcentre. तो इसका मतलब ये निकल के आया कि सरकम सेंटर से अगर मैं यहां पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दूं, अगर एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दूं तो वो क्या करेगा, इसको बाइसेक्ट करेगा। यानी ओडी अगर मैं बना दूं, क्योंकि ये दोनों लाइनें इक्वल हैं भाई, ओबीआर है, ओसीआर है, ये दो साइडें इक्वल हैं, तो दो इक्वल साइड के बीच में से जब आप कोई एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हो, आप एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हो, तो वो मीडियन भी होता है, वो मीडियन भी होता है। मतलब ये पूरी साइड अगर आपकी ए है तो ये वाली साइड क्या हो जाएगी, ए बाई टू हो जाएगी, ये वाली साइड ए बाई टू होगी। अगर ये एंगल, क्योंकि बीओसी टू थीटा एंगल था, तो ये एंगल बाइसेक्टर भी होगा, मतलब ये वाला एंगल थीटा और ये वाला एंगल थीटा। क्या ये बात पकड़ में आई? मैंने क्या बोला, अगर ए एंगल आपका थीटा है तो बीओसी आपका टू थीटा होगा। अगर आपने ओ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करा तो क्योंकि ओबी और ओसी दोनों आर हैं, सरकम रेडियस, तो दो इक्वल साइड के बीच में से अगर आप परपेंडिकुलर डालते हो तो परपेंडिकुलर, मीडियन, एंगल बाइसेक्टर तीनों चीजें होता है। नहीं नहीं, सरकम सेंटर है, दिस इज सरकम सेंटर। ठीक है, बात क्लियर है यहां तक? अब आगे की कहानी सुनो, अब आप आगे की कहानी सुनना। देखो अब यहां पर आप ये बोल सकते हो क्या कि जी साइन थीटा, अब आप ये बोल सकते हो कि सर साइन थीटा, अगर मैं बात करूं sine theta is what, perpendicular upon hypotenuse, यानी कि सर ए बाई टू अपॉन में, ए बाई टू अपॉन में क्या, that is R. In short sir sine theta is equal to A upon में टू आर। क्या ये बात आई समझ में कि साइन थीटा यहां से क्या निकल के आएगा, ए अपॉन में टू आर निकल के आएगा। उम्मीद कर सकता हूं कि ये बात सभी बच्चों को क्लियर है, राइट है, कि यहां से साइन थीटा आएगा ए अपॉन टू आर। आगे सुनना, अभी बहुत बहुत ज्यादा मजेदार पॉइंट है सारे के सारे, ठीक है। देखो मैं ये नहीं कह रहा कि आपको डेरिवेशन याद होनी चाहिए, गलत एंगल पे मत जाना, मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि आपको डेरिवेशन याद होनी चाहिए, नहीं, लेकिन डेरिवेशन को समझो, उससे आपके फंडे बहुत क्लियर होंगे। एक रिजल्ट आपने ये निकाल दिया, मान लो एक रिजल्ट ये निकाल दिया, दूसरा आपने बोला, ये बात बताना चैट में कितने बच्चों को ये बात पता है, क्योंकि मैंने बोला ना Geometry में छोटी-छोटी बातें इधर-उधर यूज होती रहती हैं, नहीं पता तो बस सुन लेना कि किसी भी ट्रायंगल की अगर दो साइड है, ये साइड ए है, ये साइड बी है और बीच में एंगल है थीटा, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल होता है half into A into B into sine theta. ये बात पता है सबको?
ये बात पता है सबको कि अगर जैसे मैंने बोला ये साइड ए है, ये साइड बी और ये साइड सी है, मान लो ये साइड बी है, ये साइड सी है, तो मैं ये भी कह सकता हूं कि area of triangle is equal to half into B, क्योंकि ए से जाने वाली, ए से जाने वाली दोनों साइडों को पकड़ो, दैट इज बी सी, तो half into B C into sine theta, मैं ये बोल सकता हूं half into B C into sine theta. अब यहां से साइन थीटा की वैल्यू क्या निकल के आएगी, यहां से साइन थीटा की वैल्यू निकल के आएगी टू इंटू में area of triangle upon BC, two into में area of triangle upon BC. अब इन दोनों बातों को अगर आप इक्वेट कर देते हो, अगर आप इन दोनों बातों को इक्वेट कर देते हो इक्वेशन वन और टू, इक्वेशन वन में साइन थीटा की वैल्यू क्या है, इक्वेशन वन में साइन थीटा की वैल्यू है A upon two R, equation two में साइन थीटा की वैल्यू क्या है, two into area of triangle upon BC. तो मेरे भाई एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या निकल के आया, that is A B C upon four R. देखो मैंने क्या बोला, कुछ डेरिवेशन मैं आपको कराऊंगा जो एक्चुअली इंपॉर्टेंट है, वो डेरिवेशन मैं आपको जरूर बताऊंगा। क्या ये बात समझ आ गई है सभी को? हाँ जी, क्या ये बात समझ आ गई है? ठीक है, अब लगे हाथ में साइन रूल पे भी बात करता हूं आपसे, लगे हाथ में आपसे साइन रूल पे भी बात करता हूं। इस रिजल्ट को थोड़ा ध्यान रखना, ये जो अभी मैंने रिजल्ट बोला ना, जरा इसको ध्यान रखना, इस वाले रिजल्ट को, ठीक है, इस वाले रिजल्ट को ध्यान रखना। अब आप एक बात बताओ, अभी अभी मैंने क्या एक चीज प्रूव करी कि अगर एबीसी एक ट्रायंगल है, एबीसी एक ट्रायंगल है, अच्छा ये थीटा एंगल क्या था, ये थीटा था मतलब ए एंगल था, theta, theta was A angle, मतलब आप ये कह सकते हो कि sine A is equal to में ए अपॉन में टू आर, ये आप बोल सकते हो ना, sine A is equal to A upon two R बोल सकते हो, ठीक है। अब सुनना, अगर ये एबीसी है तो मैं यहां पर ये बोल सकता हूं कि sine A is equal to में ए अपॉन में टू आर बोल सकता हूं मैं। इसी तरीके से मैं ये भी तो बोल सकता हूं, जैसे वाली साइड ए है, ये साइड बी है, ये साइड सी है, तो ऐसे मैं ये भी बोल सकता हूं कि sine B is equal to sine B is equal to B upon two R बोल सकता हूं। ऐसे मैं ये भी बोल सकता हूं कि sine C is equal to में दैट इज सी अपॉन में टू आर, ये सब मैं बोल सकता हूं। तो यहां से आपके टू आर की वैल्यू क्या निकल के आई, दैट इज ए अपॉन में साइन ए, राइट। यहां से टू आर की वैल्यू क्या निकल के आई, दैट इज बी अपॉन में साइन बी, और यहां से टू आर की वैल्यू क्या निकल के आई, दैट इज सी अपॉन में साइन सी। और मेरे भाई यही साइन रूल है, जो हम लोग साइन रूल रटते हैं ना, ये साइन रूल ये रहा आपका। हम लोग साइन रूल में क्या याद रखते हैं, अगर आप देखो, अगर आप यहां पर देखो तो आपके ए अपॉन साइन ए, मतलब अगर ये एंगल ए है, अगर ये एंगल हमने यही तो पढ़ा है, साइन रूल में क्या पढ़ा हम लोगों ने, ये एंगल ए है तो साइन ए अपॉन में ए एंगल की opposite side that is A, फिर ये बी एंगल, तो साइन बी अपॉन में बी ऑपोजिट साइड यानी कि बी, ऐसे साइन सी, सी एंगल की ऑपोजिट साइन सी, तो हम यही तो बोलते हैं कि ये तीनों बातें आपस में इक्वल होती हैं, यही बोलते हैं ना, यही तो साइन रूल होता है, दैट इज कि ये तीनों बातें आपस में इक्वल होते हैं, दिस इज साइन रूल। और एक बात बताओ, यहां पर आ नहीं रहा, ए अपॉन साइन ए की value two R, B upon sine B की value two R, C upon sine C की वैल्यू टू आर, तो यानी ये क्या निकल के आ रहा है कि ए अपॉन साइन ए की जो वैल्यू है वही बी अपॉन साइन बी की वैल्यू है, वही सी अपॉन साइन सी की वैल्यू है, यही तो बात निकल के आई। क्लियर? तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं कि ए अपॉन में साइन ए इक्वल होता है बी अपॉन में sine B and that is equal to C upon में sine C. This is sine rule, जिसे हम लोग कहते हैं साइन रूल। और जो हम बोलते हैं ना, जो हम लोग ये बोलते हैं ना पढ़ाते वक्त कि भाई साइन ए अपॉन में ए, मतलब ए एंगल जो है उसकी साइन वैल्यू निकालो, तो साइन ए अपॉन में opposite side A, sine B upon C, sine C upon C, ये कांस्टेंट होते हैं। तो हम कहते हैं कि ये कांस्टेंट होते हैं, मतलब तीनों के आंसर इक्वल होते हैं, तीनों के आंसर इक्वल होते हैं, इक्वल मतलब कांस्टेंट होते हैं। तो ये कांस्टेंट क्या होता है, ये कांस्टेंट मतलब क्या, वो कांस्टेंट वैल्यू क्या है, तो भाई वो कांस्टेंट वैल्यू है टू आर। ये तीनों आपस में इक्वल होते हैं, which is equal to what, two R. आई बात समझ में? क्लियर? तो अगर मान लो कोई क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, अगर मान लो मैंने आपको कोई क्वेश्चन दिया, फॉर एग्जांपल अगर मैंने कोई क्वेश्चन और जिसमें मैंने बोला भाई ये वाली, ये एंगल 60 डिग्री है और ए साइड 5 है, तो बताओ सरकम रेडियस क्या होगी, तो बताओ सरकम रेडियस क्या होगी, तो आप सीधा बोलना sir two R is equal to पांच अपॉन में साइन 60 डिग्री, यानी कि sir two R is equal to पांच और साइन 60 डिग्री होता है रूट थ्री बाई टू, जो कि बाई टू ऊपर जाएगा, टू से टू कटेगा, सरकम रेडियस आ जाएगी पांच अपॉन रूट थ्री। इस लेवल की नॉलेज बच्चे नहीं रखते हैं, जिसकी वजह से वो परेशान रहते हैं। ठीक है, क्लैरिटी आई पूरी बात पे? हाँ जी, पूरी बात पे अच्छे से क्लैरिटी बनी आप सभी बच्चों को। साइन रूल समझ आ गया, ये साइन रूल कहां से आया, ये चीज क्या है, आई होप ये सारी बातें क्लियर। हालांकि साइन रूल की और भी डेरिवेशंस है, पर साइन रूल का सरकम रेडियस से क्या कनेक्शन है वो समझो कि साइन रूल सरकम रेडियस आपस में किस तरह कनेक्टेड है, ये बात बेसिकली मैं आपको समझाना चाह रहा था। ठीक है, तो दैट्स इट यार, एक पॉइंट और है बस, फिर हम लोग क्वेश्चन पे आते हैं। एक आता है यार distance between in centre and ortho centre, नहीं अच्छा ये ऑर्थो नहीं, नहीं पहले in centre circum centre, distance between in centre and circum centre. अभी हमने इन सेंटर पढ़ा था, अब हमने सरकम सेंटर पढ़ा, तो इन सेंटर और सरकम सेंटर का आपस में क्या कनेक्शन है जरा उस पर बात करते हैं कि इन सेंटर और सरकम सेंटर का आपस में कनेक्शन क्या है। ठीक है, तो क्या कनेक्शन होता है अगर आपको distance between in centre and circum centre बताना है, जिसे कि मैं बोल देता हूं टू होता है, जिसे मैं बोल देता हूं कि क्या होता है, डी होता है, सॉरी डी होता है। तो यहां पर क्या होता है, डी की वैल्यू क्या होती है, that is under root आर स्क्वायर माइनस में two R R, under root R square minus two R R, ठीक है। और साथ ही साथ एक बात छोटी सी आप और ध्यान रखना, क्या कि भाई एक बात बताओ, रूट के अंदर जो भी नंबर लिखा होता है, रूट के अंदर जो भी नंबर होता है, ये तो सबको पता ही है विच इज गुड, लेकिन रूट के अंदर जो भी नंबर होता है वो हमेशा क्या होता है, वो हमेशा greater than equal to zero होता है। यानी R square will be greater than two R, यानी कि आर स्क्वायर, यहां पर अगर आप देखो तो मैं कह सकता हूं कि R square is greater than equal to two R R, फिर ये आर से वाला आर कट जाएगा तो इसका मतलब R upon R is greater than equal to two. इसका मतलब ये निकल के आता है क्या कि सरकम रेडियस को अगर आप इन रेडियस से डिवाइड करोगे तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू आएगी ना वो दो आएगी। आऊंगा अभी मैं अनिकेत कोसाइन पे भी आऊंगा। क्या ये बात समझ आ गई? ये फॉर्मूला ध्यान रखना आप लोग। तो मैंने क्या बोला, सरकम रेडियस को इन रेडियस से डिवाइड करते हो तो मिनिमम वैल्यू टू आती है, टू से छोटा नहीं हो सकता आंसर, ठीक है, डन है। तो यार ये थे आपके सरकम सेंटर के कुछ रूल, ठीक है। सरकम सेंटर क्या होता है, सरकम सेंटर में एंगल कैसे निकाला जाता है, वो ए एंगल का डबल होता है। सरकम सेंटर इक्विडिस्टेंट होता है वर्टिसेस से। Circum centre is the intersecting point of perpendicular bisector. Circum centre acute के अंदर इनसाइड होता है, ऑब्ट्यूज में आउटसाइड होता है, राइट एंगल ट्रायंगल में हाइपोटेनस पे होता है। अगर मैं बात करूं कैलकुलेट कैसे करते हैं, स्केलन ट्रायंगल है तो area of triangle equal to ABC upon four R, right angle triangle है तो हाइपोटेनस का आधा, इक्विलैटरल ट्रायंगल है तो R is equal to A upon root three, ठीक है। उसके बाद distance between in centre circum centre क्या होता है, तो जी ये होता है, ठीक है। एक और बात काफी आगे मैं यहां पर लिख देता हूं, एक और बात ये निकल के आती है क्या, जो हमने सीखी थी कि two R is equal to A upon sine A is equal to B upon sine B is equal to C upon में साइन सी, ठीक है। ये जो साइन रूल का सरकम रेडियस से क्या कनेक्शन है। अब आते हैं क्वेश्चन पे, अब आते हैं क्वेश्चंस पे। सर कितने कॉन्सेप्ट आज कवर करोगे? देखो एक बार आप इन सेंटर समझ लो, फिर बाकी चीजें ना बहुत तेजी से हो जाएंगी, क्योंकि जब मैं बाकी चीजें पढ़ाऊंगा ना, जब मैं प्लस बैच में भी पढ़ाता था बच्चों को, तो वही होता था कि इन स-, ये जो सेंटर्स है ना ये थोड़े लंबे गए। अब देखो सेंटर में क्या है ना, काफी सा-, जैसे इक्विलेटरल ट्रायंगल आपने काफी हद तक कवर किया, सिमिलर ट्रायंगल पे हमने बात कर ली, बीपीटी थ्योरम पे बात कर ली, तो आप एक इन सेंटर ढंग से कर लो, एक बार इन सेंटर हो गया ना तो बाकी चीजें बहुत तेजी से खत्म हो जाएंगी, ठीक है। बाकी अभी, अभी ना क्लास मैं चार बजे तक करूंगा यार, एक घंटा और चार बजे क्लास ओवर कर दूंगा मैं, ठीक है, बहुत ज्यादा भी नहीं करेंगे, चार बजे मैं क्लास ओवर कर दूंगा। एक बार आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर बता दो कि एक ट्रायंगल है, एक ट्रायंगल मैंने बनाया है, that is ABC is inscribed in a circle, और AO को प्रोड्यूस करा to meet the circle at K, and ये क्या लिखा है, अच्छा अच्छा एक सेकंड एक सेकंड, ये गलत है। एंड AD जो है वो परपेंडिकुलर है BC पर, AD is perpendicular to BC। अगर एंगल B आपका 80 डिग्री है और एंगल C आपका 64 डिग्री है, तो बताओ एंगल DAK क्या होगा, DAK क्या होगा, ठीक है। देखो तो कई क्वेश्चन होते हैं जिनमें जब फिगर बनानी पड़ती है ना तो वहां पे बच्चा फंसता है थोड़ा, जब फिगर बनानी होती है ना तो वहां पर बच्चा थोड़ा कंफ्यूज होता है। और देख लेते हैं एक बार। देखो अगर मैंने एक सर्कल बनाया, जैसे मैंने ये एक सर्कल बनाया, ठीक है, अब ये कहता है triangle ABC is inscribed in a circle with centre O, ठीक है, पहले एबीसी बना लो, एक मिनट रुको यार, फिगर ना थोड़ी बड़ी बनाता हूं क्योंकि फिगर के अंदर अंदर ही सारा आंसर हो जाता है। चलो तो यहां पे सबसे पहले एबीसी ट्रायंगल बनाते हैं। तो ये हो गया आपका ए, ये हो गया आपका बी और ये हो गया आपका सी। तो एबीसी नाम का ट्रायंगल मैंने इंस्क्राइब कर दिया इसके अंदर, ठीक है। और ओ क्या है, ओ इसका सेंटर हो गया। AO is produce to meet circle at K, AO को आपने प्रोड्यूस किया सो that वो जाके मिल जाए के पॉइंट पर, ठीक है, इसको आपने के पॉइंट पर मिला दिया, सर्कल के पॉइंट पर। एंड एडी जो है वो परपेंडिकुलर है बीसी पर, एडी भी बना दो, एडी यहां पर क्या है, परपेंडिकुलर है किस पर, बीसी पर। एंगल बी आपका कितना है, एंगल बी आपका 80 डिग्री है, ठीक है जी। एंगल सी कितना है, दैट इज 64 डिग्री है, ओके। मुझे बताना है डी ए के, मतलब ये वाला एंगल बताना है, ये वाला एंगल, कि ये एंगल क्या होगा। आया किसी बच्चे का आंसर? हाँ, पीवाईक्यूज marathon के बाद करना, अभी मत करना, पीवाईक्यूज marathon के बाद करना। आपने क्या करा, थोड़ा सा समझते हैं, लगाते हैं दिमाग, या करना आप लोगों ने ट्राई करना एक बार, चलो थोड़ा लगा लो दिमाग, लगा लो, एक मिनट ले लो, एक मिनट ले लो आप, थोड़ा सा दिमाग लगा लो, फिर मैं बताता हूं आपको। टेन आ रहा है आंसर, नहीं टेन नहीं आ रहा आंसर, एट नहीं अंकित, एट आंसर नहीं है। चलो देख लेते हैं। देखो ये वाला एंगल 80 है, ये वाला एंगल 64 है, तो एंगल ए क्या होगा? आप सीधा कह सकते हो सर एंगल ए होगा, आप 180 में से इस 80 को हटा दो और 64 को हटा दो, तो ये आ जाएगा सर आठ छह चौदह, वन कितना हो गया ये, पूरा एंगल निकाल लें, ज़रूरत है, चलो निकाल ही लेते हैं। वैसे एक मिनट रुको, पूरे एंगल की ज़रूरत मुझे लगता नहीं है। देखो ये 90 है, ये 90 है, ये 80 है, तो ये वाला एंगल 10 होगा, हाँ या ना भाई? ये वाला एंगल 10 होगा, तीनों एंगल का सम 180 होता है। तो ये वाला जो एंगल मैंने लिखा है ये कैसे लिखा है, क्यों? क्योंकि देखो डी तो आपका 90 है ना, परपेंडिकुलर था, तो आपने जो एंगल निकाला उसके लिए क्या करा, 180 में से 90 और 80 को माइनस कर दिया, तो ये वाला एंगल तो आपका 10 आ गया, राइट। अब देखो यहां पर एक और चीज समझो, अगर मैं इसको यहां पर मिला देता हूं, अगर लाइक मान लो मैंने इसको यहां पर मिला दिया, मिला दिया यहां पर मैंने इसको, ठीक है। अब अगर आप देखो तो कहीं ना कहीं ये जो सेंटर है, क्योंकि क्लियरली पता लग रहा है सरकम सेंटर है, सरकम सेंटर है। अब सरकम सेंटर क्या होगा, ये जो सरकम सेंटर है 80 का डबल होगा, ये क्या होगा 80 का डबल होगा, 80 का डबल मतलब ये एंगल कितना हो गया आपका 160 हो गया, ये वाला एंगल कितना हो गया 160, राइट। इसको कुछ नाम दे दो, ओ नाम दे देते हैं। अब अगर आप यहां पर देखो, यहां पर अगर आप देखो तो ये वाला एंगल कितना है 160 है, है ना, ये वाला एंगल कितना है आपका 160 है। आपको पता है जब दो ये साइडें इक्वल हैं तो जो ये एंगल x है तो ये वाला एंगल भी क्या होगा, x होगा। तो यहां से आप x निकाल सकते हो इजीली, सीधी बात है कि भाई 2x प्लस में 160 is equal to 180 degree, उसके बेसिस पे x आपका 10 आ जाएगा, यानी ये वाला एंगल कितना आ गया आपका 10 आ गया। अब ये 10 है, ये 10 है, तो ये वाला एंगल कितना होगा, तो ऐसे निकाल दो, एंगल ए क्या था 180 में से 80 और 64 हटा दो तो 36 डिग्री आएगा। कितना आएगा 36, पूरा का पूरा ए एंगल कितना है 36 डिग्री है। अगर ये 10 है, ये 10 है, तो बीच वाला एंगल कितना होगा, ये 16 होगा। तो आंसर कितना हो गया मेरा 16 डिग्री। समझ गए बात सभी बच्चे? बहुत अच्छे यार, कई बच्चों का आंसर 16 है, which is good. Done, easy. Next question पे आ-, पक्का क्लियर है ना? 160 कैसे आया सौम्या? सौम्या आ, बताया था ना मैंने कि अगर आप देखोगे तो जो सरकम सेंटर वाला एंगल होता है, जो आपका सरकम सेंटर वाला एंगल होता है, यानी कि ये, अगर ये ए बी सी है, ठीक है, अगर ये वाला एंगल एक्स है तो सरकम सेंटर का एंगल डबल होता है। लेकिन सरकम सेंटर देखो ना सौम्या कहां पर है, अगर आप देखो तो ये है सरकम सेंटर, ये ए सी जो है ना, ए सी बना रहा है यहां पर सरकम सेंटर, ए सी बना रहा है सरकम सेंटर। तो ये जो सरकम सेंटर है ये इसके ऊपर वाला एंगल यानी 80, 80 का डबल होगा, 80 का डबल होगा, ठीक है सौम्या। वो देखना होता है कि जहां, जहां आपको सरकम सेंटर चाहिए उसके ऊपर क्या एंगल है, उसके ऊपर 80 है तो ये 80 का डबल 60 होगा। आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन और है मेरा कि in triangle P Q R I and C are respectively the in centre and the circumcentre, ठीक है, एक इन सेंटर है एक सरकम सेंटर है of a triangle. The line P I, P I को जो है एक्सटेंड किया गया which intersect the circumcentre at D, ठीक है, और सरकम सेंटर नहीं, आई थिंक सरकम सर्कल होना चाहिए, कोई नहीं। क्यूसीडी एंगल दे रखा है वगैरह वगैरह, एक बार बना के देखते हैं। पी क्यू आर एक ट्रायंगल है जिसमें ये इन सेंटर सरकम सेंटर, ठीक है, पहले पी क्यू आर बनाते हैं, तो एक पहले तो एक सर्कल बना लेते हैं बड़ा सा, ठीक है, अब इसमें पी क्यू आर बना लो, ठीक है, तो ये हो गया आपका पी क्यू आर, ये हो गया पी, ये हो गया क्यू, ये हो गया आर हो गया, ठीक। अब क्या करें इसके अंदर, एक काम करो, सर्कल को ना थोड़ा सा टेढ़ा रखो, वरना आपको ना दोनों एक जैसे ही लगेंगे, मतलब दोनों सेंटर ना आप एक जगह ही बना रहे होगे। थोड़ा सा ऐसा रख दो, इसको थोड़ा यहाँ कर दो और इसको थोड़ा सा यहाँ मिला दो। तो ये तो हो गया आपका दैट इज सरकम सेंटर यानी कि सी, तो सी हो गया यहाँ पर, और इन सेंटर कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत यहाँ पर कहीं आएगा, इन सेंटर यहाँ कहीं आएगा, इन सेंटर और ये सरकम सेंटर, ठीक है। चलो अब ये क्या कहता है, कहता है the line P I, P I को जब आप मिला के एक्सटेंड करते हो तो वो इसको डी पे ले जाके कट करता है। एक्चुअली सरकम सर्कल होगा, सरकम सेंटर गलत लिखा है यहाँ पर, ये सरकम सर्कल होगा ये वाली लाइन, ठीक है। खैर ये इसको डी पॉइंट पर मिला देता है तो डी पॉइंट हो गया। अब क्या कहता है, कहता है जो क्यू सी डी एंगल है, यानी ये वाला जो एंगल है क्यू सी और डी एंगल, अगर क्यू सी डी आपका एंगल है दैट इज एक्स एंगल है, अगर क्यू सी डी मेरा एक्स है तो इसका देखो, ये आप इस चीज पे ध्यान देना, यहां पर कौन से एंगल की मैं बात कर रहा हूं, क्यू सी डी एंगल की बात कर रहा हूं। थोड़ा सा ना, थोड़ा सा अवेयर होकर के सुनना मेरी बात को आप लोग, तो ज्यादा मजा आएगा बात का। देखो इस चीज को एक ना सर्कल पे एक छोटा सा पॉइंट होता है, सर्कल की एक प्रॉपर्टी होती है कि अगर मान लो एक आर्क है, जैसे एक ए बी आर्क है, ये ए बी आर्क अगर सर्कल के सेंटर पर, सर्कल का जो सेंटर है, जैसे मान लो ये आपका सी सेंटर है, और एक होता है सरकमफ्रेंस पे एंगल बनाना, है ना। एक आर्क मैंने ली, यहां पर मैंने एक आर्क ले ली, that is A B. A B क्या है, एक तो सेंटर पे एंगल बना रही है और एक बना रही है सरकमफ्रेंस पे। एक एंगल कहां बना रही है, दैट इज ऑन सरकमफ्रेंस, ठीक है। तो जो सेंटर पर अगर वो मान लो थीटा एंगल बनाती है तो सरकमफ्रेंस पे हमेशा उसका आधा एंगल बनाएगी, यानी कि थीटा बाय टू। तो जब आप बोलोगे ना, जैसे आप इस आर्क को पकड़ो, आप इस क्यूडी आर्क को पकड़ लो, क्यूडी आर्क, तो क्यूडी आर्क जो है वो सेंटर पर एक्स एंगल बना रही है, तो क्यूडी आर्क सरकमफ्रेंस पे क्या एंगल बनाएगी, ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, एक्स बाय टू हो जाएगा, सही बात है, हाँ जी, यहां या ना होगा ना, ये वाला एंगल आपका क्या हो जाएगा, एक्स बाय टू हो जाएगा। अब इसने क्या बोला, कहता है कि जो पी क्यू आर है, जो पी क्यू आर है, मतलब ये वाला एंगल पी क्यू आर पूरा का पूरा ये वाई एंगल है, ये वाला एंगल कितना है, वाई है। और कहता है क्यू आई डी, अच्छा यहां पर आ जाओ, ये रहा क्यू आई डी, ये क्यू आई डी ये वाला एंगल आपका जेड है। अच्छा क्यू आई क्या होगा, क्योंकि आई आपका क्या है, आई आपका क्या है, दैट इज इन सेंटर, क्योंकि आई आपका इन सेंटर है, इसका मतलब क्यू आई क्या होगा, दैट इज एंगल बाइसेक्टर होगा। ये क्या होगा आपका, एंगल बाइसेक्टर होगा, होगा ना एंगल बाइसेक्टर।
राइट। तो अगर Q एंगल आपका Y है, अब QI क्या है, एंगल बाइसेक्टर, तो ये क्या होगा आपका, that is y upon two, ये क्या होगा y अपॉन टू। अब एक और बात बता दो, कितने बच्चों को ये बात पता है कि अगर एक ट्रायंगल मैंने बनाया है और ये एक्सटीरियर एंगल है, तो ये वाला एंगल अगर x है और ये वाला एंगल a है, ये वाला एंगल b है, तो x angle will be equal to a plus b angle, है ना। जो एक्सटी-, जो एक्सटीरियर एंगल होता है वो बाकी दोनों इंटीरियर के सम के इक्वल होता है। तो अगर आप यहां पर ध्यान दो, अगर आप राइट नाउ यहां पर थोड़ा सा ध्यान दे तो इस पर, किस पर, इस वाले पे, ये वाला जो ट्रायंगल आपको दिख रहा है, ठीक है, ये वाला जो आपको ट्रायंगल दिख रहा है, अगर आप लाइक इस पे ध्यान देते हो तो आप क्या बोलोगे, अगर आप इस पे ध्यान देते हो तो आप ये बोलोगे कि sir z is equal to x upon two plus y upon two, बोलोगे ना। यानी कि z की वैल्यू क्या होगी, तो सर z की वैल्यू होगी x plus y upon two, ये होगी। अब सर क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि seven x plus seven y upon में टू जेड क्या होगा, तो सर अगर आप सेवन कॉमन निकालोगे तो अंदर बचेगा x प्लस वाई, बचेगा ना, क्या बचेगा, x प्लस वाई बचेगा अपॉन में टू जेड। तो सर सेवन और x प्लस वाई की जगह क्या आ जाएगा, आ, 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 या z की वैल्यू से रिप्लेस कर दो, या एक काम करो z की वैल्यू रिप्लेस कर दो, ठीक है। तो सेवन और ये क्या बचा हुआ है, that is seven x plus y, और यहां पर z की जगह आप क्या लिख दो, टू इंटू में x plus y upon two, तो टू से टू कटेगा, x प्लस वाई से x प्लस वाई, सात आंसर आएगा। आया समझ में सभी को? ठीक है, कुछ नहीं है, देखो सिंपल सी बात होती है, आप बस वैल्यूज को पकड़ के चलो, आप सिंपल है वैल्यूज को पकड़ के चलो। जैसे उसने बात करी सरकम सेंटर की, तो आप देखो यार सेंटर है, सर्कल का सेंटर है, और ये आर्क है जो यहां पर एक्स एंगल बना रही है, तो भाई पी पे क्या बनाएगी, एक्स बाई टू बनाएगी। अच्छा रिपीट कर दूंगा, काफी बच्चों को दिक्कत आ रही है। हाँ आशीष मैं देखूंगा, कोऑर्डिनेट पे भी मैं कर दूंगा, ठीक है, मतलब अभी तो ऑलरेडी काफी सारे वन शॉट हो रहे हैं, कोऑर्डिनेट का भी मैं ट्राई कर लूंगा। एक्स बाय टू वाला पॉइंट दोबारा बताऊं, कोई बात नहीं, दोबारा सुनना, देखो दोबारा देख लेना, कोई बात नहीं। यहां पर समझना बात को, यहां जो मैंने बोला इसको मैंने लेकर के पहले तो यहां पर आ जाओ, ये हो गया था है ना, और एक ये एंगल यहां पर बताया गया था, और यहां पर आई था मेरा, ठीक है, ये आई ले लो आप।
अभी पहले चलो सब छोड़ो, पहले ना देखते हैं क्या क्या वैल्यू बता रखी है, पहले उस पर देखते हैं, पहले उस पर देखते हैं क्या क्या बताया हुआ है, ठीक है, सब छोड़ो, पहले देखते हैं कि अपने को बता क्या क्या रखा है। तो मैंने देखा यहाँ पर मुझे बताया क्या क्या है। सबसे पहले इसने मुझे बोला कि भाई Q C D angle X है, जो जो बताया पहले वो लिख लेते हैं कि अच्छा ये वाला एंगल एक्स है। और क्या बताया, कहता है पी क्यू आर, ये जो पी क्यू आर एंगल है मतलब क्यू एंगल कितना है, दैट इज वाई है, ये पूरा का पूरा क्यू एंगल कितना है, वाई है। अच्छा और क्या पता है मुझे, क्यू आई डी एंगल पता है मुझे, दैट इज क्यू आई डी. तो मुझे यहां पर ये वाला एंगल पता है, दैट इज क्यू आई और डी, ये वाला एंगल मुझे पता है, दैट इज जेड है ये एंगल, ये वाला एंगल मेरा क्या है, जेड है, है ना, इतना मुझे पता है, राइट। अच्छा आप एक बात बताओ, ये बात तो क्लियर है ना कि भाई अगर आई इन सेंटर है, अगर आई इन सेंटर है तो क्यू आई एंगल बाइसेक्टर होगा, क्यू आई क्या होगा आपका, एंगल बाइसेक्टर होगा, राइट। तो इसका मतलब सर अगर क्यू एंगल वाई है तो ये वाला एंगल, इतना तो आप लोग कर ही लोगे कि सर ये वाला एंगल वाई बाय टू, इतनी तो आप सोच ही लोगे बातें, इतनी बातें आप लोग सोच लोगे कि सर ये वाई बाय टू एंगल होगा, इतना सोच लोगे। अब आप ये देखो कि यार जेड, एक्स और वाई कनेक्ट कैसे हो रहे हैं आपस में, राइट। ट्रस्ट मी, अभी आपका थॉट प्रोसेस नहीं जा रहा है उस तरीके से, अभी आप उस तरह से नहीं सोच पा रहे हो, लेकिन एक बात मैं सही बता रहा हूं आपको, राइट। अच्छा ये लाइन भी तो उसने कनेक्ट करी थी ना, ये लाइन भी तो कनेक्टेड थी, उसने बोला था क्लियरली। देखो जब आप फिगर पे ध्यान दोगे ना, जैसे देखो इसने एक्स बोला, मैंने एक्स लिखा, जेड बोला, जेड बोल लिखा, आ, वाई को मैंने क्यू लिखा, राइट। अब क्योंकि उसने बात इन सेंटर की करी थी, क्यू वाई दे रखा है, तो इतना तो आप सोच ही लोगे कि सर ये वाई बाई टू होगा। अब पॉइंट मेरा ये है कि जब आप ये फिगर बनाओगे आपका दिमाग चलेगा फॉर श्योर। जब आप सर्कल पढ़ लोगे ना मेरे से सर्कल, तो सर्कल पढ़ने के बाद आपका दिमाग इस चीज पे चला करेगा कि अगर कोई भी एक आर्क है, जैसे कि ए बी आर्क है, अगर आपको कभी भी दिखेगा ना कि ए बी आर्क जो है वो सेंटर पर कोई एंगल गिवन है, कि भाई ए बी आर्क जो है वो सेंटर पे मान लो, अ, के एंगल बना रही है, तो आपका दिमाग इस पे जरूर जाएगा कि ये जो ए बी आर्क है क्या ये सरकमफ्रेंस पे कोई एंगल बना रही है क्या। अब जैसे मान लो यहां ये सरकमफ्रेंस पे ये एंगल बना रही है, तो आपका जाएगा दिमाग कि भाई अगर ये आर्क सेंटर पर के एंगल बना रही है तो यहां पर के का आधा एंगल बनाएगी। तो वही बात मैंने यूज करी कि जो क्यूडी है वो पूरे सर्कल का, पूरे सर्कल का सेंटर तो ये है ना, क्योंकि सरकम सेंटर इस पूरे सर्कल का सेंटर है। तो ये जो आर्क है ये सेंटर पर एक्स एंगल बना रही है, तो भैया पक्की बात है कि ये जो आर्क है ना, ये आर्क, ये आर्क सरकमफ्रेंस पे, जैसे ये आर्क सरकमफ्रेंस पे कौन सा एंगल बना रही है, देखो आर्क से ये निकल रही है ना साइड, ये साइड निकल रही है, ये यहां से निकली और ये यहां से निकली और ये जाकर के यहां मिल गए, तो यहां पर ये एक्स बाय टू एंगल बनाएगी, ठीक है। ये मैंने बात यूज करी। और फिर उसके बाद आता है जो मैंने आपको बोला था कि किसी भी ट्रायंगल में अगर एक एक्सटीरियर एंगल है, जैसे एक्स है और ये एंगल ए है, ये एंगल बी है, तो ऐसे में एक्सटीरियर एंगल दोनों इंटीरियर के सम के इक्वल होता है। तो आप जब ध्यान दोगे, अब आपने सोचा एक्स वाई जेड का कनेक्शन क्या है, तो क्लियरली दिखेगा कि जो जेड है वो इस ट्रायंगल का पी आई, अगर आप बात करो ट्रायंगल पी आई क्यू पे, पी आई क्यू पे, तो z उसका एक्सटीरियर एंगल है जो दोनों इंटीरियर के सम के इक्वल होगा, z equal to x plus y by two, बस दैट्स इट, खत्म फिर। तो उसने बोला seven x plus seven y divided by two z की वैल्यू क्या होगी, तो अगर आप सेवन कॉमन निकालते हो अंदर एक्स प्लस वाई बचेगा अपॉन में टू, जेड की जगह लिख दो क्या आया, that is x plus y upon two, x plus y से एक्स प्लस वाई कट जाएगा, टू से वाला टू कट जाएगा, सेवन आंसर आ जाएगा। अभी क्लियर है, अभी समझ आया अच्छे से, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला देखना। अगला मैंने बोला I is the in centre of triangle ABC, figure बनानी पड़ेगी ऑब्वियसली, ठीक है, फिगर बनाता हूं मैं पहले। ये भी बहुत प्यारा, बहुत छोटा है पर बहुत अच्छा क्वेश्चन है, छोटा सा क्वेश्चन है पर बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसने बोला कि भाई ये एक सर्कल बन गया, ठीक है, एक सर्कल मैंने बनाया। कहता है अगर I is the in centre of triangle ABC, अब इसके अंदर एक ट्रायंगल बना दो, ऐसे ही बना दो थोड़ा टेढ़ा सा, राइट। अगर आई इसका इन सेंटर है, ठीक है, और क्या बोला I am, तो ये ए, ये बी, ये सी और ये आई हो गया, ठीक है, ये पॉइंट आपका आई है। इसने बोला कि आई से एक्चुअली ये लाइन है, एक्चुअली कुछ नहीं, ये लाइन है। तो इसने बोला I am की लेंथ अगर सिक्स है तो बताओ बी एम की लेंथ क्या होगी, मतलब ये वाली लेंथ क्या होगी। जैसे मैंने बोला छोटा सा है पर बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आ, प्रणव मैंने करा रखा है, आप मुझे एक बार टेलीग्राम पे मैसेज करना, मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा। नहीं, कुछ चीजों में फिगर बताएगा और कुछ चीजों में खैर, अ, बनाना पड़ता है उसमें, तो ऐसा सच कोई मतलब क्या बोलूं मैं, ऐसा कोई डायरेक्ट शॉर्टकट वगैरह टाइप चीजें नहीं है, ठीक है। तो ये सोचो यार, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, आ, थोड़ा दिमाग लगाने लायक क्वेश्चन है। आंसर में तो कुछ खास नहीं है, आंसर तो बस बड़े आराम से आ जाएगा। रुको मैं यहाँ पे बना देता हूँ पहले तो अच्छी सी फिगर, ठीक है। तो ये हो गया आपका ए बी सी नाम का ट्रायंगल, ठीक है, ये ए, ये बी, ये सी और ये हो गया आपका आई, ठीक है। जैसे मैंने बताया ये आपका आई पॉइंट हो गया और यहां से मैंने बना रखा है दैट इज ये, ठीक है, ये I am है और I am मैंने बता रखा है कि सिक्स है। तो मेरा क्वेश्चन ये कि बताओ बी एम की लेंथ क्या होगी, ये मेरा क्वेश्चन है आपसे। मैं कराऊं तो सर आप ही करा दो, ठीक है। देखो बताऊं मैं, कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं, मैं बताता हूँ, मैं बताता हूँ। देखो थोड़ा सा यार वही है कि कंस्ट्रक्शन सोच का खेल है और कुछ खास नहीं है। देखो कहाँ से शुरू करें, जैसे कि उम, उम, आपको ये पता है कि सर जो इन सेंटर होता है, यू नो आपको ये तो पता है कि सर जो इन सेंटर होता है, फॉर एग्जांपल सर मान लो आ, ऐसे समझते हैं कि देखो सर आई ना इन सेंटर होता है, ठीक है। अब इन सेंटर क्या होता है सर, वो बनता है एंगल बाइसेक्टर के थ्रू, वो बनता है एंगल बाइसेक्टर के थ्रू। तो इसका मतलब सर ये वाला एंगल अगर अल्फा है तो ये वाला एंगल भी क्या होगा, अल्फा होगा। सर ये वाला एंगल अगर थीटा है तो ये वाला एंगल भी क्या होगा, थीटा होगा ना। ये तो बोल ही सकते हो आप कि सर ये अल्फा है तो ये अल्फा, ये, आ, ये बीटा थीटा है तो ये थीटा होगा। अच्छा तो क्या ये वाला जो एंगल है, ये वाला एंगल, क्या ये वाला एंगल अल्फा प्लस थीटा नहीं हो जाएगा वहीं कि अगर आप ध्यान दो, दैट इज अगर आप ध्यान दो इस ट्रायंगल के ऊपर, जिसमें आप अगर ध्यान दो ये जा रहा एंगल, ठीक है, ये वाला एंगल अल्फा है, ये वाला एंगल थीटा है, तो ये वाला एंगल अल्फा प्लस थीटा होगा, है ना। ये क्या होगा, अल्फा प्लस थीटा होगा, ये वाला एंगल होगा ना, राइट। अच्छा भाई बात बताओ, <laughs> अगेन सर्कल पे आते हैं तो सर्कल से रिलेटेड यार वही मैं कह रहा हूं कि स्टार्टिंग में थोड़ा हेक्टिक है, लेकिन ना बाद में आपको एक्चुअली प्रॉपर्टी रिपीट होते हुए लगेंगी। तो जैसे मैंने सर्कल पे आपको दो बातें बताई थी अभी, ठीक है, सर्कल पे ना बेसिकली ये दो बातें ध्यान रखना कि जैसे सर्कल मैंने बनाए तो एक तो ये कि सर्कल की मान लो ये आपने आर्क पकड़ ली, ये वाली आर्क ले ली, ठीक है, तो ये जो आर्क है ना, ये सेंटर पर, ये सेंटर पर अगर मान लो ये आर्क अगर सेंटर पर लेट से थीटा एंगल बना रही है, तो ये सरकमफ्रेंस पे कितना एंगल बनाएगी, दैट इज उसका आधा यानी कि थीटा बाय टू। अब इसी तरीके से मान लो ये मैंने एक आर्क पकड़ ली ए बी, तो ए बी आर्क ना सरकमफ्रेंस पे जहां पे भी सरकमफ्रेंस पे मिलेगी, सरकमफ्रेंस पे ये हमेशा सेम एंगल बनाएगी। सरकमफ्रेंस पे क्या करेगी, हमेशा सेम एंगल, लाइक ये थीटा एंगल है तो ये भी थीटा और ये वाला एंगल भी क्या होगा, थीटा होगा, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखना। तो वही बात यहां पर यूज करनी है क्या कि सर अगर ये एंगल अल्फा है, ये वाला एंगल अल्फा है, ठीक है, सॉरी, अगर सर इस पे ध्यान दूं, मैं एमसी पे ध्यान दूं, इस एमसी पर अगर मैं ध्यान दूं तो सर ये जो एमसी है ना, देखो ये एमसी सरकमफ्रेंस पे यहाँ थीटा एंगल बना रहा है, तो सर अगर मैं इस लाइन को मिला देता हूं, अगर मैं इस लाइन को मिला देता हूं तो सर यहां पर भी क्या एंगल बनेगा, अगर यहां अल्फा बन रहा है तो सर यहां पे भी अल्फा बनेगा, यहां पे भी अल्फा बनेगा, राइट और सही बात है ना यार। अगर ये जो आर्क है, अगर आप इस आर्क पे ध्यान दो, इस वाली आर्क पे ध्यान दो, तो ये जो आर्क है, ये आर्क एक तो यहां एंगल बना रही है अल्फा, तो वो यहां पर भी अल्फा एंगल बनाएगी, राइट। अब देखो ये ट्रायंगल, अब अगर आप ये ट्रायंगल देखो, कौन सा वाला triangle, that is I M और बी, आई एम बी की बात कर रहा हूं, तो ये पूरा का पूरा एंगल क्या बना, ये पूरा का पूरा एंगल कितना बन गया, that is theta plus alpha, और ये वाला एंगल भी क्या है, थीटा प्लस अल्फा। अब ये वाली साइड, अब जब दो एंगल इक्वल है तो ऑपोजिट साइड भी इक्वल होगी, तो अगर ये सिक्स है तो ये भी सिक्स होगा।
आया समझ में सभी बच्चों को, राइट, कि भाई अगर ये सिक्स है तो ये भी आपका सिक्स होगा। कोई डाउट तो नहीं? प्रिया, नयन, दिया, जो भी बच्चे हैं, वैलिड है, आई बात पकड़ में अच्छे से, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, छोटा सा क्वेश्चन था पर बहुत प्यारा क्वेश्चन था, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखते हैं। यहां पर मैंने बोला in a circle of radius 10 centimetre with centre O, P Q and P R are two chord each of length 12 centimetre. Again, ठीक है, अगेन अगेन अगेन, एक बढ़िया क्वेश्चन, ठीक है। दिव्यांश लास्ट पार्ट रिपीट कर दूं, कहां पर? लास्ट पार्ट में बस यही बोला दिव्यांश, अगर यहां पर अल्फा एंगल बन रहा है ना, इस पे ध्यान दो, ये जो दिख रही है ये आर्क, मैं वही कह रहा हूं, Geometry पता है ना, Geometry से ज्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर कोई नहीं होता अगर आपको Geometry की प्रॉपर्टीज पता है। क्योंकि ऐसा लगता है डेटा को डिकोड कर रहे हैं, कोई पजल है जिसको सॉल्व कर रहे हैं, यू नो कि यहां पर ये एल, पहले देखो जो बातें पता है वहां से इंफॉर्मेशन उठाओ। भाई आई अगर आपका इन सेंटर है तो आई से जाने वाली लाइनें क्या होंगी, एंगल बाइसेक्टर, तो एंगल बाइसेक्टर ये अल्फा ये अल्फा, ये थीटा ये थीटा, तो ये अल्फा प्लस थीटा। अब चाहे अब बच्चा कहे सर मुझे कैसा पता लगे यहां पर कंस्ट्रक्शन होगी, मेरे भाई जब आपको दिख रहा है कि बात बीएम पे हो रही है तो बीएम को तो मिलाओगे ही ना, बीएम को तो ऑब्वियसली मिलाओगे जब लेंथ आपको बीएम की बतानी है। अब आप खुद देखोगे यार ये एक एमसी नाम की आर्क है जो एक यहां सरकमफ्रेंस पे थीटा एंगल बना रही है, तो यहां पर भी थीटा बनेगा। फिर ये ट्रायंगल उठाया बी आई एम, ये वाला angle alpha plus theta plus alpha, theta plus alpha है। बस अभी अंकित 15-20 मिनट, मतलब 20-25 मिनट और करेंगे, ठीक है। चल अब ये बताना क्वेश्चन मेरा ये, a circle of radius 10 centimetre with centre O, P Q and P R are two chords, जैसे मैंने बताया अगेन ये भी बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो एक सर्कल है, ठीक है, जैसे एक सर्कल मैंने बनाया, ये एक सर्कल मैंने बनाया। अब इस सर्कल में क्या आता है, जिसकी रेडियस 10 है, सेंटर इसका ओ है, ओके, पी क्यू और पी आर दो कॉर्ड है, ईच ऑफ लेंथ 12, तो यहां पर एक कॉर्ड है पी क्यू और पी आर और रेडियस इसकी 10 है, ठीक है। अब देखो रेडियस 10 है ना, तो इट्स अ कॉमन सेंस की जो कॉर्ड होगा ना, थोड़ा सा कॉमन सेंस अगर आप लगाओ, अगर मान लो पी से आप कॉर्ड बना रहे हो, ठीक है, और ये ओ सेंटर, देखो रेडियस 10 है और जो कॉर्ड है ना वो 12 है, मतलब 10 से बहुत ज्यादा नहीं है, तो आप ऐसे नहीं कर सकते कि यहां पर कॉर्ड बना दिया 12, आप खुद कॉमन सेंस लगाओ 12 नहीं होगा ये। जब भैया रेडियस ही 10 है तो ये लेंथ 12 कैसे, टेढ़ी लाइन बना रहे हो आप, तो 12 तो नहीं होगी ना, तो ऊपर की तरफ रहेगी, ठीक है, ये चीज आप ध्यान रखना। तो यहां पर जब आप पहला कॉर्ड बनाओगे तो वो थोड़ा सेंटर से अपवर्ड ही रखना, ऊपर की तरफ ही रखना कि यहां पर दैट इज एक ये हो गया, दैट इज पी क्यू, और एक यहां पे बना दो दैट इज पी आर, ठीक है। ये दो कॉर्ड हो गए, इनकी लेंथ है 12, लाइक ये वाली लेंथ 12 है, ये वाली लेंथ भी 12 है। कहता है पी ओ जो है, पी ओ वो इंटरसेक्ट करता है क्यू आर को, ये पी ओ ये सेंटर ओ है, पीओ ने इंटरसेक्ट किया क्यूआर को एस पॉइंट के ऊपर। किस पॉइंट के ऊपर? एस पॉइंट के ऊपर। आपको बताना है ओएस की लेंथ क्या होगी, आपको क्या बताना है ओएस की लेंथ क्या होगी, राइट। अब इसके लिए मैं क्या करूँगा, अगेन बात को ध्यान से समझते हैं। देखो यहां पर अगर आप एक चीज समझो तो ये जो ट्रायंगल है, ये जो पी क्यू आर ट्रायंगल है भैया, इसके चारों तरफ ही तो एक सर्कल बना हुआ है। पी क्यू आर ट्रायंगल के चारों तरफ एक सर्कल बना हुआ है, बना हुआ है ना चारों तरफ एक सर्कल। तो आप ये कह सकते हो कि जी सरकम रेडियस क्या होती है, ए बी सी। ये सबसे बेस्ट तरीका होता है इस क्वेश्चन को डील करने का। कई लोग ना इसको बहुत कॉम्प्लिकेटेड करते हैं, आप देखना इस क्वेश्चन कभी दिखेगा आपको क्वेश्चन कहीं पे तो बहुत लेंथी सॉल्यूशन चले आते हैं। सबसे सिंपल है, इस चीज पे ध्यान दो कि इस ट्रायंगल के चारों तरफ एक सर्कल बना है तो सरकम रेडियस पे जाएँगे। अब सरकम रेडियस में कैपिटल आर क्या है, आपको पता है कैपिटल आर क्या है, सरकम रेडियस क्या है, राइट ना। क्यू आर क्या बोला आपने, क्यू आर ये बोल तो रखा है, क्यू से आर को मिला दी, इसने बोला था क्यू आर एस पे इसको कट करता है, वहीं से मैंने क्यू आर लिखा है, राइट। अच्छा सरकम रेडियस कितनी है, तो आप कहोगे सर इसमें सरकम रेडियस कितनी है, दैट इज दस है भाई। सर ये जो सर्कल इसको सरकमस्क्राइब कर रहा है उसकी रेडियस बोल रखी है दस है, तो सर ये दस हो गया। सर इसकी एक साइड है बारह, एक और साइड है बारह, पर सर तीसरी साइड मुझे नहीं पता, that is Q R, Q R वाली साइड मुझे नहीं पता सर, तो आप इसे क्यू आर ही लिख दो। लिख दिया क्यू आर मैंने। अच्छा सर फोर इंटू में, अच्छा एक बात देखो, एक बात ध्यान से सुनना, यहां पर एक बात मैंने बोली क्या, देखो दो इक्वल साइड है, ये दो साइड इक्वल है आपस में, ये दोनों साइड इक्वल है, उसके बीच में से एक लाइन जा रही है, उसके बीच में से एक लाइन जा रही है जो इसको टच कर रही है, जो सेंटर को अगर आप ध्यान दो तो इसको ये क्या कर रही है, यहां पर आकर के टच कर रही है, ठीक है। तो ध्यान रखना ये इस पर परपेंडिकुलर ही होती है, ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, राइट। ये और वैसे भी ध्यान रखो कि एक तो ये परपेंडिकुलर जैसे मैंने बताया कि पीओ जो है वो इंटरसेक्ट कर रहा है क्यूआर को किस पर, एस पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहा है। और दूसरी बात ध्यान रखना ये इस पर क्या होगा, परपेंडिकुलर ही होगा, राइट, क्योंकि जैसे मैंने बताया था दो इक्वल साइड के बीच में से लाइन जा रही है और देखो तो इस वाले सेंटर पर आकर के मिल रही है, तो ये कहीं ना कहीं इसको बाइसेक्ट कर परपेंडिकुलर आएगा इसके ऊपर, ठीक है। अब देखो यहां पर आप half into base into height का फॉर्मूला लगा सकते हो। भाई ये जो ट्रायंगल है P Q R, P Q R को आप half into base into height से भी तो सॉल्व कर सकते हो, कर सकते हो ना। तो हाफ और इंटू में बेस क्या लेना, आप इसमें जो बेस है ना, बेस ये लेना, ये जो ट्रायंगल है ना ये, that is P S Q R, इसको बेस लो, इसको आप बेस लो और इसको आप हाइट ले लो, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, हाफ इंटू में पी एस इंटू में क्यू आर। अब जब आप सॉल्व करोगे तो होगा क्या, होगा ये कि क्यू आर से क्यू आर कट जाएगा। ये बात आई समझ में सभी बच्चों को?
ये बात आई सबको समझ में? देन आप इसको डील करना। अब ये जो टू, अब ये फोर है, लाइक ये टू इसको टू पे कैंसिल आउट कर देगा, ये वाला टू इसको सिक्स पे कैंसिल आउट कर देगा, और कुछ खास टू इसको थ्री पे कैंसिल आउट करेगा, और ये वाला टू इसको फाइव पे कैंसिल आउट करेगा। आ, और तो कुछ खास नहीं लग रहा मुझे। तो पी एस की लेंथ कितनी आ जाएगी, दैट इज थर्टी सिक्स अपॉन में फाइव आ जाएगी, यानी लेंथ कितनी आ जाएगी, सेवन पॉइंट टू आ जाएगी, दैट इज सेवन पॉइंट टू सेंटीमीटर। तो अगर आपको बताना है क्या, दैट इज की ओ एस की लेंथ क्या होगी, तो भाई देखो पी एस की लेंथ कितनी आ रही है, मैंने पी क्यू ही लिख दिया, पी एस होगा ना, पी एस। तो अगर मैं बात करूं पी एस, तो पी एस की अगर मैं बात करूं तो पी एस इज सेवन पॉइंट टू, ये सेवन पॉइंट टू है और पूरी रेडियस आपकी दस है, तो दस में से सेवन पॉइंट टू माइनस कर दो, आपका आंसर टू पॉइंट एट आएगा। क्या ये बात क्लियर सभी बच्चों को आ रहा है ना, पकड़ में आई बात? ठीक है। तो एक क्वेश्चन यार बहुत प्यारा क्वेश्चन था, एक है कि find the distance between the in centre and the circum centre of a triangle जिसकी साइड है छह आठ दस है। अब आपको क्लियरली दिख रहा है कि सर ये राइट एंगल ट्रायंगल है, छह आठ दस मतलब राइट एंगल ट्रायंगल छह आठ और दस। तो सर सरकम रेडियस क्या होगी, that is six plus eight minus ten divided by two, चौदह में से दस, चार डिवाइडेड बाय दो यानी कि दो। सरकम रेडियस क्या होगी सर, टेन का हाफ यानी कि पाँच होगी। तो sir distance between circum centre and in centre क्या होगा, तो कैपिटल आर का स्क्वायर माइनस में कैपिटल आर का स्क्वायर और माइनस में टू आर आर है ना, माइनस में टू पाँच इंटू दो, तो ये कितना हो जाएगा, पाँच दस बीस पच्चीस, रूट फाइव आ जाएगा आंसर। एक बार देखो और बताओ, क्लियर है बात ये सभी को? नहीं अभी नहीं बताई सौम्या, अभी जब मैं वो कराऊंगा ना सेंट्रॉइड, तो सेंट्रॉइड में बात होगी मीडियन की, और जब मीडियन की बात होगी तब मैं एपोलोनियस थ्योरम बताऊंगा, ठीक है, तब मैं आपको एपोलोनियस बताऊंगा। अगला देखोगे अगर आप, अगला कहता है find the distance between the in centre and the circum centre of a triangle तेरह चौदह पंद्रह। देखो यहां पर ये ट्रायंगल डालने का पर्पस क्या है वो मैं आपको बताता हूं। ये वाला ट्रायंगल काफी आता है जिसमें साइड होती है तेरह चौदह पंद्रह। इसको देखो थोड़ा समझदारी से डील किया करो, कैसे। यहां पर ये है तेरह, यहां पर ये है पंद्रह, और ये वाली लेंथ कितनी है, तेरह चौदह पंद्रह बोली थी ना मैंने, चौदह। देखो दो ट्रिपलेट होते हैं, तेरह से रिलेटेड एक ट्रिपलेट होता है क्या, तेरह से रिलेटेड एक ट्रिपलेट होता है दैट इज पांच बारह तेरह, एक ट्रिपलेट होता है पांच बारह तेरह, ठीक है। और पंद्रह को हाइपोटेनस लेते हुए भी एक ट्रिपलेट होता है दैट इज दैट इज नौ बारह पंद्रह, ये दो ना ट्रिपलेट होते हैं। इन दोनों ट्रिपलेट में क्या होता है, तेरह और पंद्रह हाइपोटेनस होते हैं और बारह जो है ना वो कॉमन साइड होती है। तो इन शॉर्ट अगर आप चाहो तो यहां पर एक लाइन ड्रॉप करो और इस लाइन को बोल दो बारह, तो देखो परपेंडिकुलर डाला और अगर ये बारह है तो तेरह बारह के हिसाब से पांच होना चाहिए भाई, तेरह बारह पांच, और पंद्रह बारह के हिसाब से कितना होना चाहिए, पंद्रह बारह के हिसाब से नौ। अब जरा नौ और पांच को ऐड करके देखो, अगर आप नौ और पांच को ऐड करोगे तो चौदह आएगा, और चौदह ही तो गिवन भी था। तो ये जो ट्रायंगल होता है ना जिसकी तीन साइड तेरह चौदह पंद्रह होती है, उसको ना ऐसे डील किया करो, बजाय कि आप वहां पे हीरोन्स फॉर्मूला ये सब लगा के टाइम पास कर रहे हो, ठीक है। ये सब कुछ नहीं करना है, सिंपल सा तरीका ये उठा के आपको यूज करना है। अब अगर आपको सरकम रेडियस कैलकुलेट करनी है तो फॉर्मूला क्या था, एरिया ऑफ, जरा एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालो। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होगा, हाफ इंटू में बेस यानी कि चौदह, और चौदह के ऊपर हाइट है बारह, तो यहाँ पे बारह डाला, दो इसको छह पे काटेगा, एट्टी फोर आंसर आएगा। Area of triangle is eighty four, right, area of triangle eighty four. तो सरकम रेडियस क्या होती है, area of triangle divided by semi perimeter. Area of triangle eighty four है, सेमी पेरीमीटर क्या होगा, तो तीनों साइडों को ऐड कर लो, यानी तेरह प्लस पंद्रह प्लस चौदह को डिवाइड कर दो दो से, तो पंद्रह चौदह उनतीस इक्कीस आ जाएगा। तो इक्कीस से डिवाइड करोगे सरकम रेडियस चार आ गई। और अगर आपको कैपिटल आर निकालना है तो कैपिटल आर क्या होता है, ए बी सी अपॉन में फोर आर अपॉन में four area of triangle. A कितना आपका तेरह इंटू पंद्रह इंटू फोर्टीन और यहां पर आएगा फोर और एरिया ऑफ ट्रायंगल एट्टी फोर। इसको आप कैलकुलेट करना, थोड़ा फ्रैक्शन फ्रुक्शन में आंसर आएगा आपका, ठीक है, that is sixty five by eight आ जाएगा। तो this is circum radius, this is in radius. तो जब आप कैलकुलेट करोगे, जब आपको डिस्टेंस बताना होगा कि भाई डिस्टेंस बिटवीन सेंटर क्या है, तो डिस्टेंस बिटवीन सेंटर क्या होता है, that is R square minus में two R R, which can be written as R common निकाल के आर माइनस में टू आर, तो ये कितना हो जाएगा, दैट इज आर यानी कि सिक्सटी फाइव बाई एट, और ये हो जाएगा सिक्सटी फाइव बाई एट माइनस में टू इंटू में चार। एक काम करो, बाकी की कैलकुलेशन आप कर लेना, मैं आंसर बता देता हूँ क्या आएगा, under root sixty five by eight answer आएगा आपका। क्या ये बात क्लियर है जैक, दिव्यांश, क्षितिज वगैरह जो भी बच्चे हैं, एक बार चैट के थ्रू बताना क्या ये बात समझ आई सभी बच्चों को अच्छे से। बिल्कुल जी अमित, बिल्कुल पॉसिबल होगा, आप अपना घर का एड्रेस बताना, मैं वहां आ जाऊंगा, ठीक है, या जैसे भी होगा, कभी आना हुआ तो ज़रूर मिलना होगा। हाँ मैं काम करूंगा, मैं कभी किसी रिलेटिव के यहाँ जाऊंगा ना, मान लो किसी, अ, अदर सिटी जा रहा हूँ, तो मैं ऐसे डाल दूंगा मैसेज कि आज मैं सिटी आ रहा हूँ, ठीक है, तो आप में से कोई होगा तो बता देना, तो मैं आपके घर आ जाऊंगा, एक बढ़िया सी चाय पिला देना। खैर बहाने चाहिए चाय पीने के। खैर मुद्दे पे आते हैं। ओके सो, अ, ये थी यार बातें, है ना। और एक काम करो, ऑर्थो सेंटर और कर लें, खत्म हो जाएगा, फिर हम ना कल सेंट्रॉइड कर लेंगे, ठीक है।
ठीक है जी, एक काम करते हैं, ऑर्थो सेंटर खत्म कर लेते हैं। ऑर्थो सेंटर बहुत छोटा सा है, ठीक है, ऑर्थो सेंटर बहुत छोटा है यार, इसमें कुछ खास नहीं है, तो इसको खत्म करते हैं और फिर हम लोग सेंट्रॉइड कल कर लेंगे, सेंट्रॉइड वगैरह कल से स्टार्ट कर लेंगे। हाँ, जब इतना खर्चा हो ही गया तो ये भी कर ही लेते हैं, ठीक है, सही बात है। वड़ा पाव चाय के साथ, क्या बात है। ऑर्थो सेंटर की अगर मैं बात करूं, इट इज द इंटर, ये किसका इंटरसेक्टिंग पॉइंट होता है, ऑल्टीट्यूड्स का होता है, ठीक है। Special result distance between incentre ortho centre, हाँ ठीक है, चलो फटाफट से आते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। ऑर्थो सेंटर पे अगर मैं बात करूं यार, तो ऑर्थो सेंटर इंटरसेक्टिंग पॉइंट होता है ऑल्टीट्यूड्स का, मतलब कहने का कि अगर मैंने ये ट्रायंगल बनाया है, ठीक है, तो यहां से एक ऑल्टीट्यूड बना दो, यहां से आप एक ऑल्टीट्यूड बना दो, जैसे कि ये बना दिया, ये एक ऑल्टीट्यूड हो गया, यहां से एक और ऑल्टीट्यूड बनाओ, ये एक ऑल्टीट्यूड हो गया, ठीक है, और सिमिलरली यहां पर एक ऑल्टीट्यूड बनाओगे कुछ ऐसा सा, मतलब मिलेंगे, तीनों मिलेंगे, उसकी टेंशन नहीं है, ठीक है। तो ये जो पॉइंट होता है ना, ये दिस इज कॉल्ड ऑर्थो सेंटर, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, ऑर्थो सेंटर कहते हैं। ऑर्थो सेंटर कैलकुलेट कैसे करते हैं, एक बार उसके ऊपर बात कर लेते हैं। तो यार शॉर्ट में चलो पहले बताता हूं मैं। ऑर्थो सेंटर हम लोग कैलकुलेट करते हैं कि अगर मैंने एक ट्रायंगल बनाया है एबीसी नाम का, एबीसी नाम का ट्रायंगल बनाया, और ये जो है ना ये point, this is ortho centre. अब की बार ये क्या है, ऑर्थो सेंटर है। तो देखो ऑर्थो सेंटर कैलकुलेट कैसे किया जाता है, सीधी सी बात है कि यहां पे होता ये है कि angle B A C plus angle B O C दोनों मिलकर के होते हैं 180 डिग्री, ठीक है। दोनों का सम कितना होता है, दैट इज 180 होता है। बस ये छोटी सी बात आप बच्चों को ध्यान रखनी है, ठीक है, कि इन दोनों का सम कितना होता है आपका, दैट इज 180 डिग्री होता है। ओके, क्लियर है बात। तो इन शॉर्ट अगर आपको बी ओ सी निकालना है तो बी ओ सी निकालने के लिए आप क्या करते हो, 180 में से ए माइनस कर देते हो। एक बार मैं शॉर्ट में समअप कर देता हूं, एक बार मैं कहानी को शॉर्ट में समअप कर देता हूं। तो हमने ये सीखा कि अगर मान लो कोई ट्रायंगल है एबीसी नाम का, एबीसी नाम का है, और ये ओ आपका, अगर तो ओ आपका मान लेते हैं कि इन सेंटर है, अगर ओ इन सेंटर है, राइट, तो हम लोग बीओसी कैसे निकालते हैं, बीओसी होता है that is 90 plus half of angle A, half of angle A. अगर ओ आपका सरकम सेंटर है, अगर ओ आपका क्या है, दैट इज सरकम सेंटर है, तो ऐसे में जो बीओसी होता है वो डबल होता है एंगल ए का। और अगर आपका ओ क्या है, दैट इज ऑर्थो सेंटर है, अगर ये ऑर्थो सेंटर है तो ऐसे में बीओसी जो होता है वो होता है 180 माइनस ए, है ना। तो तीनों बातें एक ही जगह समअप कर लेना, ठीक है। ये ऐसे ऐसे करके हम लोग निकालते हैं, ठीक है।
ओके, तो ये हो गया आपका। अच्छा, पोजीशन पे अगर मैं बात करूं, अगर मैं इसकी बात करूं दैट इज ऑन पोजीशंस, अगर मैं पोजीशन पे बात करूं तो बस आप ये ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है काफी ज्यादा। पोजीशन अगर मैं बात करूं एक्यूट की, तो देखो एक्यूट में कुछ खास नहीं है, एक्यूट में इनसाइड ही रहता है, एक्यूट में ये इनसाइड ही होगा, ठीक है, उसमें दिक्कत नहीं है, इनसाइड रहेगा। अच्छा, अगर मैं बात करूं ऑब्ट्यूज की, तो ऑब्ट्यूज में क्या होता है, ये आउटसाइड जाता है। अगर ऑब्ट्यूज की बात करें तो ऑब्ट्यूज में ये आउटसाइड रहेगा, बाहर बनेगा। जैसे सेंटर, जैसे वो था ना सरकम सेंटर, ऑब्ट्यूज में आउटसाइड बना था, एक्यूट में इनसाइड, सेम कहानी है। लेकिन बहुत ज्यादा, बहुत ही, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बात कि अगर मैं बात करूं राइट ट्रायंगल की, अगर मैं बात करूं राइट ट्रायंगल की, तो राइट ट्रायंगल में क्या होता है ना, देखो ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट किसका होता है, ऑल्टीट्यूड्स का। और राइट एंगल ट्रायंगल में ना दो साइडें खुद ही ऑल्टीट्यूड होती हैं। अगर आप देखोगे राइट एंगल ट्रायंगल में खुद ही ऑल्टीट्यूड है, जो साइड है वही ऑल्टीट्यूड है, जो साइड है वही ऑल्टीट्यूड है। तो इसमें जो ऑर्थो सेंटर होता है ना वो यहां पर होता है, ये होता है ऑर्थो सेंटर वर्टेक्स पे, ठीक है। राइट एंगल ट्रायंगल के केस में जो ऑर्थो सेंटर है वो कहां पर होता है, वर्टेक्स पे होता है। तो बस आप ये ध्या-, दो ध्यान रखना, एक तो ऑर्थो सेंटर राइट एंगल में वर्टेक्स पे होता है और एक की जो सरकम सेंटर होता है वो राइट एंगल में हाइपोटेनस पे होता है, ठीक है। ये दो बातें आप ध्यान रखना, ओके। और अब आता हूं मैं एक थोड़े से काम के रिजल्ट पे आता हूं, थोड़ी काम की बात पे आता हूं। एक जो मैंने लिखा भी था यहाँ पे, दैट इज स्पेशल रिजल्ट, ठीक है। और उसके बाद आगे की बात करते हैं। स्पेशल रिजल्ट क्या है वो आप सुन लेना, ठीक है। अच्छा एक और ये भी देख ही लो, चलो देख लेते हैं। सबसे पहले स्पेशल रिजल्ट क्या आता है, आ, इसमें जो हमारा होता है, जैसे कि जो सरकम सेंटर है, ठीक है, जैसे मान लो यहां पर मैंने लिखा, यहां पर ये एबीसी नाम का मैंने ट्रायंगल बनाया, ठीक है, ये मैंने एक ऑल्टीट्यूड बनाया, ये मैंने दूसरा ऑल्टीट्यूड बनाया, और यहां पर मैंने एक ऑल्टीट्यूड और ये बना दिया, ठीक है। अब ये तीनों के तीनों मान लो आपस में एक दूसरे को एच पे काटते हैं, ठीक है, एच हो गया ये। यहां पर एच का मतलब क्या है, that is ortho centre, that is ortho centre. अब ये जो पॉइंट है, ये ए डी, ये बी ई, ये सी एफ, तो ऐसे में आप सीधा सा ध्यान रखना क्या कि A H into H D is equal to B H into H E is equal to C H into H F. ये बात ध्यान रखना बस आप, ठीक है। क्या बोला मैंने कि A H into H D is equal to B H into H E is equal to C H into, uh, H F, ठीक है। अमित मैंने कल शेयर किया था मैक्सिमम मिनिमम, अभी मुझे एग्जैक्ट डेट नहीं याद है, अभी मैं दिखा दूंगा आज की स्ला-, अ, आज की पीपीटी में भी वो स्लाइड मैंने यूज कर रखी है, ठीक है, अभी मैं एक बार आपको दिखा दूंगा, ठीक है जी। एक बात आप लोग ये ध्यान रखना यार, ठीक है, एक छोटा सा पॉइंट आप ये ध्यान रखना, और, और जो एक बहुत ही ज्यादा हद लेवल का यूजफुल रिजल्ट, ठीक है, उसके ऊपर मैं बात कर लेता हूं।
वो सुन लेना आप लोग क्या है वो पॉइंट। ये एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, ठीक है, उसको ध्यान देना। वो क्या है कि अगर मैंने आपके सामने एक ट्रायंगल बनाया, ठीक है, अगर मैंने आपके सामने एक ट्रायंगल बनाया, लाइक मान लेते हैं ए बी सी, और ये पहले मैंने एक हाइट ड्रॉप करी, ये एच वन हाइट है, यहाँ पर एक हाइट मैंने ड्रॉप करी, ये हाइट है एच टू, और यहाँ पर मैंने एक हाइट ड्रॉप करी और ये हाइट है एच थ्री, ठीक है, क्या हाइट है एच थ्री। ये वाली साइड ए है, ये वाली साइड बी है, ये वाली साइड सी है। अब आपको पता है ऐसे में कि एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होगा, that is half into base यानी कि ए इंटू एच वन, या फिर हाफ इंटू में बेस अगर आप बी लेते हो तो उसके ऊपर हाइट है एच टू, या फिर अगर आप हाफ इंटू में बेस यानी सी लेते हो तो उसके ऊपर हाइट है एच थ्री, ठीक है, उसके ऊपर हाइट क्या है एच थ्री। तो अगर आप यहां से देखो ए की वैल्यू क्या है, अगर आप ए की वैल्यू देखते हो तो क्योंकि जैसे area of triangle is equal to क्या आ रहा है, हाफ ए एच वन आ रहा है, तो यहां से ए की वैल्यू क्या आएगी, टू एरिया ऑफ ट्रायंगल और अपॉन में एच वन। तो यहां से ए की वैल्यू क्या आएगी आपकी, that is two area of triangle और एच वन, एंड बी की वैल्यू क्या आएगी, two area of triangle upon H two, और सी की वैल्यू क्या आएगी, two area of triangle upon H three, ये आएगी। अब सुनना, क्या आप सबको ये बात पता है कि, मेरे ख्याल पता होगी कि किन्हीं भी तीन साइड से ट्रायंगल तभी बनता है जब sum of two side is greater than the third side. पता है ना आप सबको, sum of two side should be greater than the third side and difference of two side should be less than the third side. यानी कि अगर मान लो थर्ड साइड सी है तो ए प्लस बी जो है, A plus B should be greater than C, should be greater than C and A minus C, यानी ए और सी का जो डिफरेंस है, बेसिकली ए, ए बी का, सॉरी ए बी का जो डिफरेंस है, ए बी का डिफरेंस सी से छोटा होना चाहिए और ए बी का सम सी से बड़ा होना चाहिए, राइट। अब जरा ए की वैल्यू लिखूं अगर मैं, तो टू इंटू में area of triangle upon H one minus two into में area of triangle upon H two, यहां पर आएगा सी और ये होगा टू इंटू में area of triangle upon H one plus two into में area of triangle upon H two, यही होगा, राइट है बात। और सी की वैल्यू क्या है, सी की वैल्यू भी तो लिखनी चाहिए मुझे, वो नहीं लिखा मैंने। और सी की वैल्यू क्या होगी, दैट इज टू इंटू में area of triangle upon H three. देखो टू इंटू में एरिया ऑफ ट्रायंगल तो कट जाएगा, कट जाएगा, तो यहां से क्या आएगा भाई, वन अपॉन में H one minus, uh, one upon H two, one upon H three less than one upon H one plus one upon H two. तो ये बात आप बच्चे जरूर ध्यान रखें, ठीक है, ये बहुत ही ज्यादा खास बात है। हालांकि अभी नहीं ब्लॉक करना चाहिए, थोड़ा सॉल्व कर देता हूं मैं पहले से, ठीक है, जगह बनाते हैं थोड़ी सी, तो यहाँ अगर मैं एलसीएम ले लेता हूँ, अब यहाँ पर अगर मैं इसका एलसीएम ले लेता हूँ तो एलसीएम लेने के बाद ये क्या बन जाएगा, दैट इज, थोड़ा एलसीएम ले लेते हैं, तो ये हो जाएगा H two minus H one upon में एच वन एच टू और वन अपॉन में एच थ्री, और यहाँ पर हो जाएगा H one plus H two upon में एच वन एच टू। तो ये रिजल्ट आएगा। अब इनका रेसिप्रोकल लिख देना, इनका रेस-, देखो रेसिप्रोकल में कहानी जैसे देखो two is less than three but one by two is greater than one by three, है ना। रेसिप्रोकल में साइन चेंज हो जाता है इनइक्वालिटी का। तो आप जब इसका रेसिप्रोकल लिखोगे यानी H three, H three will be greater than H one H two upon में H one plus H two and less than H one H two upon में H two minus H one. ये रिजल्ट है जो आपको ध्यान रखना हाइट से रिलेटेड। बहुत प्यारा रिजल्ट है, बहुत काम का रिजल्ट है। डन है, बात क्लियर है सभी बच्चों को? क्या ये बात समझ आ गई है सभी को? हाँ, और एक बात यार ये भी लिख लेना, अच्छा याद दिला दिया अंश ने, आ, ठीक है, आ, ये पॉइंट मैं लिखने वाला था, लेकिन हालाँकि ठीक है, आ, यहाँ पर आप एक बात ये भी ध्यान रखना, क्योंकि यहाँ से आप देख सकते हो कि आ, साइड और हाइट के बारे में आप सिंपल देख सकते हो कि जब आप A ratio B ratio C निकालोगे, यानी साइड का रेशो निकालो, तो two into area of triangle H one, two into area of triangle H two, two into area of triangle H three, ये सब कट जाएँगे, तो ये क्या निकल के आएगा, one upon H one ratio one upon H two ratio one upon H three. ठीक है, ये बात, बाकी ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कोई नहीं सुनील, लेकिन रिवाइज कर लेना सभी बच्चे, आज खत्म कर देना वीडियो पूरी, ठीक है। रात में बैठो, रात में अगर कोई बच्चा रात में देखता है तो रात में देखो, पर सम अप कर देना, ठीक है। बस पल्लवी दस मिनट और, मैक्स टू मैक्स दस मिनट, ठीक है। चलो डन है बात। तो ये ऑर्थो सेंटर से रिलेटेड यार ये कहानी जो आपको पता होनी चाहिए कि ऑर्थो सेंटर ऑल्टीट्यूड्स का इंटरसेक्टिंग पॉइंट होता है, पोजीशन कहाँ कहाँ होती है, कैसे फाइंड आउट करते हैं, वन एट्टी माइनस ए करके फाइंड आउट करते हैं। स्पेशल रिजल्ट कि A H into H D, कि भाई जैसे यू नो जो ऑर्थो सेंटर होता है वो ऑल्टीट्यूड को किस रेशो में काटता है, क्या कनेक्शन है, तो जी ये कनेक्शन है A H H D B H H E C H H F. और एक ये वाली बात जो मैंने लिखवाई हाइट्स के बीच का रिलेशन, ठीक है। अच्छा आगे की बात सुनना, एक आ जाता है यार जैसे इन सेंटर सरकम सेंटर का रिलेशन देखा था, राइट। जैसे अभी हम लोगों ने क्या करा था, इन सेंटर और सरकम सेंटर के बीच का डिस्टेंस क्या होता है अभी फाइंड आउट किया था ना। तो अब हम लोग क्या देख लेते हैं लगे हाथ, तो लॉजिकली देखें तो भाई ये भी पता होना चाहिए हमें, है ना। लॉजिकली हमें ये भी पता होना चाहिए कि distance between ortho centre and in centre क्या होता है। तो ऑर्थो सेंटर और इन सेंटर के बीच का डिस्टेंस क्या होता है, that is R root two. देखो फॉर्मूले पता होने चाहिए बस, छोटी छोटी बात है, अगर पता है तो बात खत्म, है ना। इन सेंटर और सर, इन सेंटर और सरकम सेंटर के बीच का डिस्टेंस क्या था, under root R square minus में two R R. In centre और ऑर्थो सेंटर के बीच का डिस्टेंस होता है आर रूट टू। बस ये, ये बात आप ध्यान रखना। अब आते हैं क्वेश्चंस पे। हाँ, अब क्वेश्चन पे आ जाओ।
ठीक है, फटाफट से क्वेश्चन खत्म करते हैं हम लोग, वन बाय वन देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन है। तो in triangle ABC the perpendicular drawn from ABC meet at opposite DEF में मिलते हैं और एडी ये वगैरह पी पॉइंट पर एक दूसरे को कट करते हैं। ईपीडी एंगल 132 है तो बाइसेक्टर ऑफ दिस दैट। देखो ये मैंने बनाया ट्रायंगल, ठीक है, ये मैंने ट्रायंगल बनाया, that is A B A B C नाम का मैंने ट्रायंगल बनाया। ये क्या करते हैं, A B C meet the opposite side at D E F, ठीक है, परपेंडिकुलर है ना, हाँ ठीक है, तो ये परपेंडिकुलर हो गया, ये परपेंडिकुलर हो गया, ठीक है, और यहाँ से ये मेरा परपेंडिकुलर हो गया, ये सब मेरे परपेंडिकुलर हो गए, ये हो गया डी, ये हो गया ई और ये हो गया एफ हो गया, ठीक है। और ये जो पॉइंट है आपका, ये particular point, this point is what, this is P point, okay. अब क्वेश्चन में क्या बोला गया है, क्वेश्चन में कहता है कि ईपीडी, ईपीडी कहाँ चला गया, ये ईपीडी कहाँ से आ गया, ईपीडी है, गलत तो नहीं लिखा, मुझे लग रहा है मैंने गलत लिखा कुछ। आ, एक सेकेंड, ए जो है वो डी पे मिल रहा है और बी आपका ई पे मिल रहा है और सी आपका एफ पे मिल रहा है, ठीक है। और पूछा कौन सा एंगल है, ए क्यू, एक, अच्छा नहीं, क्यू के बारे में तो बता रखा है, ठीक है ठीक है, क्यू के बारे में तो बता रखा है। एक सेकंड रुकना यार, the bisector of A, angle A का जो बाइसेक्टर है और एंगल बी का जो बाइसेक्टर है वो क्यू पॉइंट पर मिलता है, ठीक है। ए क्यू बी बताना है, ए क्यू बी बताना है, तो सी, नहीं नहीं नहीं, सही है सही है सही है सही है सही है, क्वेश्चन सही है, ठीक है। इसने क्या बोला, ईपीडी एंगल दे रखा है, ईपीडी ये वाला एंगल मुझे दे रखा है, ये वाला एंगल, कि भाई ये वाला एंगल कितना है, दैट इज 122 है। अब एक बात बताओ, अगर ये 122 है तो वर्टिकली ऑपोजिट एंगल के हिसाब से ये भी 122 होगा, होगा ना भाई, वर्टिकली ऑपोजिट के हिसाब से ये भी 122 होगा। आगे अगर मैं बात करूं, ये देखो ये ऑर्थो सेंटर है, ये क्या है, ऑर्थो सेंटर है ना, this is ortho centre, this is ortho centre, okay. अब अगर ये 122 है तो मेरे भाई ये कितना होगा, सी एंगल, मतलब ये जो एंगल है होता है ना, ये सी के हिसाब से कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो अब हमें पता है क्या कि 122 कैसे कैलकुलेट किया जाएगा, दैट इज 180 माइनस में, क्योंकि उसके ऊपर सी एंगल है, तो एंगल सी, तो यहां से एंगल सी कितना आ जाएगा, दैट इज 58 आ जाएगा। तो एंगल सी कितना होगा आपका, 58 डिग्री होगा, कितना होगा, 58 डिग्री। लेकिन भाई साहब रुके नहीं, उन्होंने कहा ऐसे कैसे, और टाइम पास करेंगे, क्यू कहां आएगा, अब बताता हूं मैं राज, बताता हूं। अब राज यहां तक पहुंच गए अपन, यहां तक पहुंच गए। अब जरा दोबारा ट्रायंगल बनाओ, दोबारा से ट्रायंगल बनाओ ये वाला।
ठीक है, ये हो गया ए, ये हो गया बी और ये हो गया सी। और सी एंगल कितना है? सी एंगल अपना है भाई राज कितना? 58 है। अब देखो इसने क्या बोला, कहता है एंगल ए और एंगल बी का जो बाइसेक्टर है वो क्यू पे मिलता है। एंगल ए का बाइसेक्टर क्या? तो सर एंगल ए का बाइसेक्टर ये, एंगल बाइसेक्टर ऑब्वियसली, और इसका एंगल बाइसेक्टर ये, जो कि मिलता है क्यू पॉइंट पे। तो कहीं ना कहीं अब क्यू क्या है आपका? इन सेंटर है। क्यू क्या आपका? इन सेंटर है। तो एंगल ए क्यू बी कैसे निकालेंगे? That is 90 plus half of 58 degree, जिसका मतलब होता है 29। तो आंसर कितना आ जाएगा? 119 डिग्री। अच्छा 132 है ना, सॉरी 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 यार, चलो अब 122 पे मैंने कर दिया तो 122 ही कर दो। चाय में मिला के कुछ पिया है सर ने, उनको ज्यादा हो गई है, ठीक है, अब रोको उन्हें। खैर जी बात क्लियर है सभी बच्चों को, ठीक है। 122 पे कैलकुलेट कर लो यार, कोई नहीं, समझ आ गया ना, मेन है समझना। ओके अगला क्वेश्चन देखते हैं। In triangle P Q R P X O Y R Z be the altitude intersect at O. अगर ये इतना है, वो उतना है, वो फलाना इतना है, तो ढिमकाना कितना होगा? तो देख लेते हैं। तो यहां पर मैंने बनाया पी क्यू आर, ये हो गया पी, ये हो गया क्यू, ये हो गया आर। सबसे पहले पी एक्स एक ऑल्टीट्यूड है, ओके, क्यू होगा यहाँ पे, क्यू वाई, क्यू वाई एक ऑल्टीट्यूड है, ठीक है, आर जेड एक ऑल्टीट्यूड है, ये सब ऑल्टीट्यूड्स हैं, बना दिए जी। और कुछ कहता है ऑल्टीट्यूड के साथ साथ ये पॉइंट ओ है आपका, ठीक है जी, ओ बना देते हैं। फिर ये कहता है कि पी ओ, पी ओ सात है, P X, P X, P X, P X, P X की पूरी लेंथ कितनी है? नौ है, तो मैं ये बोल सकता हूँ ओ एक्स दो होगा, है ना, ये बोल सकता हूँ ना, ओ एक्स कितना हो जाएगा, that is nine minus seven यानी कि दो हो जाएगा। कहता है क्यू ओ, क्यू ओ कितना है? पांच है, तो कहता है बताओ क्यू वाई कितना होगा, तो मैं पहले ओ वाई निकाल लेता हूँ। ओ वाई अभी अभी पीछे मैंने सीखा है ना, क्या सीखा था, ये रहा ना, ये वाला, ये वाला पार्ट यूज करूंगा मैं यहाँ पर, क्या, दैट इज जो ऑर्थो सेंटर होता है वो ऑल्टीट्यूड को जिस पार्ट में डिवाइड करता है, मतलब सात और दो पे किया तो सात इंटू सेवन इंटू टू, और इस वाले को ब्रेक कर रहा है मान लो पांच एक्स पे, तो पांच इंटू एक्स है ना, तो यहां से एक्स की वैल्यू क्या आएगी, चौदह डिवाइडेड बाय पांच, चौदह डिवाइडेड बाय पांच मतलब two point eight, two point eight, तो ये जो पूरी लेंथ है क्यू वाई कितनी आ जाएगी, फाइव प्लस टू पॉइंट एट यानी कि सेवन पॉइंट एट आ जाएगी। सही है बात?
ठीक है, डन। चलो एक और देखो, क्या था, if in a triangle the length of the two altitude are पंद्रह अट्ठारह, तो बताओ जो तीसरा ऑल्टीट्यूड है उसकी जितनी भी पॉसिबल वैल्यू है उसका सम बताओ, जितनी भी पॉसिबल वैल्यू है। अब मुझे पता है अगर किसी भी ट्रायंगल के तीन ऑल्टीट्यूड है, जैसे कि एच वन, एच टू और एच थ्री नाम के तीन ऑल्टीट्यूड है, H one, H two, H three नाम के तीन ऑल्टीट्यूड है, तो जैसे मान लो एच टू जो है, एच टू मैंने अभी भी क्या सीखा था, या फिर एच थ्री बोल दो कि जो एच थ्री है, एच थ्री क्या होगा, H three will be greater than H one H two upon में H one plus H two and less than H one H two upon में H one minus H two. बस ये बात मैं यूज कर लूंगा। तो यहाँ पे मैं क्या बोलूंगा कि भाई जो मेरा तीसरा वाला ऑल्टीट्यूड है जिसकी पॉसिबल वैल्यूज बतानी है सर, वो ग्रेटर होगा पंद्रह इंटू अट्ठारह, पंद्रह इंटू अट्ठारह अपॉन में पंद्रह प्लस अट्ठारह कितना होता है, थर्टी थ्री होता है, दैट इज थर्टी थ्री। हाँ, और सर लेस देन होगा पंद्रह इंटू अट्ठारह अपॉन में इनका डिफरेंस जो कि तीन होता है। तो सर जब मैं यहाँ पे कैंसिल आउट करूंगा, जब मैं यहाँ पे कैंसिल आउट करूंगा क्या है पंद्रह अट्ठारह और कितना है मेरा थर्टी थ्री है, तो सर तीन के डबल में छह पे गया, तीन के डबल में ग्यारह पे गया, पंद्रह छह कितना हो जाता है नब्बे, नब्बे को ग्यारह से करूंगा तो सर एट पॉइंट टू लिख दो सर, एट पॉइंट टू से बड़ा होगा एच थ्री, और यहां पर तीन इसको कैंसिल आउट करेगा पांच पे, हाँ, और एटीन फाइव ज़ा नाइनटी, और नाइनटी से छोटा होगा। तो सर जो एच टू की पॉसिबल वैल्यूज है ना वो सर होंगी नाइन, क्योंकि इंटीग्रल वैल्यूज बतानी है, तो एट पॉइंट टू से बड़ा नाइन, टेन, इलेवन से लेकर के कहां तक सर एट्टी नाइन तक पॉसिबल वैल्यूज है। अब क्या बताना है सर आपको, मैंने कहा भाई सम बताना है, आपने कहा बता देंगे सर। सम क्या होता है, सम दैट इज, क्योंकि एपी है ना, एपी की फॉर्म में जा रहा है, एन बाई टू ब्रैकेट में A plus L. Number of terms कितनी है, नौ से एट्टी नाइन कितने नंबर हो गए, हाँ जी नौ से एट्टी नाइन कितने नंबर हो गए, मैं तो कह रहा हूं बता दो आज, देखा जाएगा, ठीक है। एट्टी वन हो गए, एट्टी नाइन में से नाइन माइनस करना एट्टी, एट्टी और वन एट्टी वन हो गए, तो एट्टी वन बाई टू हो गया, और ब्रैकेट में ए प्लस एल यानी कि नाइन प्लस में एट्टी नाइन कर देना, ठीक है। नाइन प्लस एट्टी नाइन कितना हो जाता है, नाइनटी एट होता है, होता है, होता है, होता है, हाँ बिल्कुल होता है सर, नाइनटी एट होता है, नाइनटी एट को दो से काटोगे फोर्टी नाइन आएगा, तो एट्टी वन इंटू में फोर्टी नाइन कर लेना, ठीक है। Eighty one into forty nine divided by दो कर देना, तो एट्टी वन इंटू में फोर्टी नाइन जो भी आंसर आएगा डिवाइड करेंगे दो से, ओके, तो one nine eight four point five. अरे डिवाइड क्यों कर रहा हूं दो से मैं, सिर्फ मल्टीप्लाई तो होगा, सॉरी थोड़ा भावुक हो गया मैं, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा थ्री नाइन सिक्स नाइन, ठीक है, डन है, बात क्लियर है सभी बच्चों को, उम्मीद कर सकता हूं मैं।
समझ आ गया? चलो अगला क्या है, ब्लैंक शीट क्यों छोड़ी थी मैंने, कोई खास वजह पता नहीं। ओके, अगला है find the distance between the, अब देखो एक क्वेश्चन वो भी ऑर्थो सेंटर सरकम सेंटर, जैसे आपको in centre, in centre and circum centre, in centre circum centre का डिस्टेंस निकालना पता है, फॉर्मूला है हमारे पास। आपको इन सेंटर, आपको in centre and ortho centre भी पता है, ऑर्थो सेंटर फॉर्मूला हमारे पास, that is under, uh, R root two. और अब आप एक बार ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर भी देख लो भाई, इसके लिए कोई फॉर्मूला नहीं था यार, फॉर्मूला क्या, मैंने सोचा क्वेश्चन के थ्रू डाल देता हूं। यहां पे मैंने बोला what is the distance between the ortho centre and the circum centre of, uh, triangle 16 63 65। अब ये जो 16, अ, 63 और मैंने क्या लिखा है 65, ओके, तो 16 63 और 65 एक होता है ट्रिपलेट, एक बार चेक कर लें, 16 63 और 65, अ, ये रहा 16 63 और 65 एक ट्रिपलेट होता है, ठीक है। ये क्या है, एक ट्रिपलेट है। ये क्या है, 16 63 और 65, ये क्या है, एक ट्रिपलेट है। क्योंकि सर ये एक ट्रिपलेट है तो जब आप एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाओगे, ठीक है, तो सर मान लो ये 16 है, ये 63 है और सर ये 65 है। अब पॉइंट ये है सर कि जो आपका ऑर्थो सेंटर होता है वो राइट एंगल ट्रायंगल के कहां होता है सर, वर्टेक्स पे होता है, है ना, यहां पर होता है सर ऑर्थो सेंटर, यहां पर ऑर्थो सेंटर होता है। और जो सरकम सेंटर है वो हाइपोटेनस का मिड पॉइंट होता है, वो क्या होता है सर, हाइपोटेनस का मिड पॉइंट, है ना, हाइपोटेनस डिवाइडेड बाय 2 यहां पर होता है। अब सर अगर आपको इनके बीच का डिस्टेंस बताना है, अगर आपको ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस को अगर सर मैं डी बोल दूं, तो अगर आपको डी डिस्टेंस बताना है तो बेसिकली क्या है, मीडियन। सर जो इस राइट एंगल ट्रायंगल का मीडियन है वही ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर के बीच का डिस्टेंस है। और सर मीडियन कैसे निकालते हैं, 65/2, आंसर आ जाएगा दैट इज 32.5। आई होप ये बात क्लियर है। तो सही रहा, मजा आया आज के सेशन में, ठीक है। तो यार ये था आज का सेशन और ठीक है, तो काफी सारा हम लोगों ने आज, लेकिन ट्रस्ट मी यार, आज अगर आपको सारी कहानी समझ में आई ना तो बहुत सारी आप देखोगे बहुत सारी छोटी-छोटी बातें जो आज के सेशन में हम लोगों ने समअप की हैं। और अच्छा ये देख लेना यार, ये शेड्यूल था, कौन सा बच्चा कह रहा था वो फंक्शन ग्राफ या मैक्सिमम मिनिमा जो भी कह रहा था, तो यार ये मैक्सिमम मिनिमा इस दिन रखा है मैंने, ये कब है, ये सिक्स्थ नवंबर को है 7 बजे, और फंक्शन ग्राफ भी मैंने सिक्स नवंबर को रखा है, ठीक है। ओ भाई साहब धुआं उठा देंगे, ठीक है, बहुत बढ़िया, धुआं उठा देना आप। और बाकी यार ये अगर आप में से कोई बच्चा cat 23 का है, आपके नोन में है तो आप उसे बोल सकते हैं। एक बैच है यार, एक बहुत ही ज्यादा, अ, महत्वपूर्ण बैच है ये, ठीक है, इंपॉर्टेंट बैच है। टेंथ ऑफ नवंबर से स्टार्ट हो रहा है और जितने भी हम अनअकैडमी के एडुकेटर हैं, मैक्सिमम एडुकेटर, और कोने में मैं भी हूँ, लाइक आपको दिख नहीं रहा हूँ लेकिन शायद अब दिख जाऊँ, वो देखो कोने में बैठा हूँ मैं, ठीक है। तो मैं भी इसमें क्वांट्स पढ़ाऊंगा, आ, मेरा भी इस बैच में इन्वॉल्वमेंट है, राइट। तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, टेंथ ऑफ नवंबर से बैच स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। और बाकी एक और बैच है cat 23 का, दोनों बैच cat 23 के, एक और 27 ऑफ अक्टूबर से मेरा बैच स्टार्ट हुआ है, ठीक है। अनअकैडमी अंडरस्कोर रमन मेरा टेलीग्राम ग्रुप है। Subscription लेते वक्त कोड यूज करना मत भूलना, मेरा कोड है RMN10। मेरा नाम रमन है यार, उसी का शॉर्ट फॉर्म है RMN10। तो इस रेफरल कोड का यूज करके आप अपना Subscription जरूर लें, ठीक है। अच्छा, रमन मत लिख देना, पूरा RAMAN, पूरा रमन मत लिखना, बस RMN10, ठीक है, ये आप यूज कर लेना। एंड बाकी यार 6 नवंबर को आपका अगला AIMT होने वाला है, उसमें पार्टिसिपेट करें। और क्या था, हाँ, बैच के हाईलाइट्स ये हैं, स्ट्रक्चर वे में course, unlimited access, live recorded classes, 25,000 high quality questions, and class में doubt solving, performance evaluation by the 100 plus mock test, CAT के एक्सपर्ट्स और IM के थ्रू आपको गाइडेंस मिलेगी। प्लस आइकॉनिक दो Subscription है, अगर आप आइकॉनिक लेते हो तो आइकॉनिक में आपको एक तो फिजिकल नोट्स मिलेंगे, मतलब घर पर आपके बुक्स आ जाएंगी, जीडीपीआई वैट के लिए प्रिपेयर कराएंगे। हाँ सौम्या, पीडीएफ मैं दूंगा इसकी, पीडीएफ अपलोड कर दे वाले टेलीग्राम पे, जी क्षितिज बिल्कुल। वन टू वन मेंटोरशिप आपको देखने को मिलेगी, लाइव डाउट सॉल्विंग सेशन हो गया, टेस्ट एनालिसिस, एक्सपर्ट की गाइडेंस, ये सब देखने को मिलता है। प्लस में आपको डिजिटल नोट्स मिलेंगे, अनलिमिटेड एक्सेस पूरी आपका interactive classes, well structure way में course PDF, open house, Unacademy community, live test quizzes. आज का डाउट मतलब अपना हैंड रेस करो, माइक ऑन करके डाउट पूछ सकते हो, ठीक है। और ये यार फीस स्ट्रक्चर है जो आपके सामने मैंने मेंशन कर रखा है, आ, कितने महीने का क्या कॉस्ट है, और नो कॉस्ट ईएमआई, मतलब ईएमआई पे भी ले सकते हो, एक भी रुपया एक्स्ट्रा नहीं देना आपको, आपकी दो ढाई हजार रुपए की ईएमआई बनती है, वो भी आप कर सकते हो, ठीक है। एंड ये था यार आज का पूरा सेशन। अरे काफी कुछ हो गया लग रहा है दिखने में तो, ठीक है। चलो बाकी कल भी करेंगे यार, कल हम लोग सेंट्रॉइड खत्म करेंगे, ठीक है, और आगे की बातें तब करेंगे। और prepare for the exam in a right way because of such reasons. बाकी यार वीडियो को लाइक वाइक आप लोग करते हुए जाना, ठीक है। अगर किसी ने नहीं करी है तो कृपया वीडियो को लाइक जरूर कर दें, शेयर कर दें, ठीक है, दोस्तों के साथ। कोड तो खैर मैंने आपको बता ही दिया, ये कोड है मेरा। शुक्रिया आप सभी बच्चों का, कमेंट के थ्रू जरूर बताना कैसा लगा आपको वीडियो। और बाकी कल करेंगे यार आगे, कल पार्ट 2 में और अच्छे लेवल पे बातें करेंगे, डिस्कशन करेंगे, पीडीएफ वगैरह मैं शेयर कर दूंगा। सर रिवाइज ही नहीं हो पा रहा, एक टॉपिक करके तो दूसरा भूल जाते हैं 4 दिन में फिर थोड़ा तो देखो पार्थ लास्ट टाइम पे ऐसा होता है, शुक्रिया ईशान। और थोड़ा लास्ट टाइम पे ऐसा होता है पार्थ, बट क्या करें, अब कोई ऑप्शन भी नहीं है ना, ठीक है। बट ये है कि यार थोड़ा रेगुलर बना के रखो, थोड़ा रिवीजन वगैरह, ज्यादा नहीं। आज जितना मैंने कराया ना, आप शाम को आधा घंटा भी रिवाइज कर लोगे ना काफी है, आधा घंटा हाफ एन आवर भी रिवाइज कर लोगे इनफ है, ठीक है। चलो मिलते हैं बाकी नेक्स्ट क्लास में, till then take care, bye bye. कल 12 बजे ही है, 12 बजे ही है, ठीक है। चलो ओके बाय, टेक केयर। हाँ।